हेलो बच्चों, जय श्री कृष्ण, राधे राधे। क्या हाल चाल है आप लोगों के? बढ़िया, पूरा अच्छे से रिवाइज करके आए हैं। कल बच्चों हम लोगों ने जो अपनी कल पाँच बजे शाम को क्लास थी, ठीक है, लगभग पाँच से बारह बजे तक चली थी क्लास, तो बड़ी मेहनत की आप सभी ने। उसमें बच्चों हम लोगों ने electric charges and fields, electric potential and capacitance, current electricity, moving charge and magnetism और मैग्नेटिज्म एंड मैटर, ये चैप्टर्स कंप्लीट किए थे। अब बच्चों आज इन्हीं चैप्टर्स को हम क्वेश्चन प्रैक्टिस के थ्रू और बढ़िया करेंगे और मजबूत करेंगे। और बच्चों यहां पर उन्हीं क्वेश्चंस पर हम बात करेंगे जिनके पूछे जाने के चांसेस सबसे ज्यादा हैं। यानी ये मान करके चलो बच्चों इनमें से बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे होंगे जो आपको सिमिलर टाइप के क्वेश्चन नीट एग्जाम में मिल जाएं। अब आपको क्या करना है सर, नोटबुक पेन लेकर के बैठ जाना है। बात समझ में आ गई? ठीक है, तो नोटबुक पेन लेकर के बैठ जाइए। जैसे ही बच्चों आपके सामने कोई क्वेश्चन आता है, जितना स्पीड में हो सके क्वेश्चन को सबसे पहले हमें रीड करना है, क्वेश्चन को खुद से समझने की कोशिश करनी है। फिर उस क्वेश्चन में बच्चों फॉर्मूला कौन सा यूज हो रहा है उसके बारे में सोचना है कि सर ये फॉर्मूला यूज हो रहा है, ठीक है। और बच्चों अपना हंड्रेड परसेंट इस पूरे सेशन में आपको देना पड़ेगा। बात समझ में आ गई? ठीक है बेटा, पीडीएफ आ चुकी है, पीडीएफ अपलोड हो गई होगी, एक बार आप चेक कर लीजिएगा, ठीक है। पीडीएफ अपलोड हो गई है, सही है बच्चों, है ना? ऐप पर पीडीएफ अपलोड हो गई है, आप एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। और जितने क्वेश्चंस बच्चों हम यहां पर सॉल्व करेंगे, आपकी एक जिम्मेदारी और है, इन्हीं सारे क्वेश्चंस को आप वापस से एक बार तो यहां पर मेरे साथ साथ सॉल्व करना है, तो 90% काम तो यहीं पर हो जाएगा, ठीक है। मेरे साथ साथ सॉल्व करोगे तो कॉन्सेप्ट भी आपके क्लियर होते चले जाएंगे, ठीक है। तो कल जितना पढ़ा था उसको हम लोग इन क्वेश्चंस के थ्रू बिल्कुल अच्छे से एकदम पक्का कर लेंगे, स्ट्रॉन्ग कर लेंगे, सही है। बात समझ में आ गई? क्लियर है बच्चों? तो स्टार्ट किया जाए। चलो भाई, चलो तो स्टार्ट करते हैं सर, है ना। चलो भाई पूरी एनर्जी के साथ स्टार्ट करेंगे, ठीक है। और बच्चों बहुत छोटे छोटे कॉन्सेप्ट ऐसे भी होंगे जो हम यहाँ पर एट अ टाइम देखेंगे, मतलब कि क्वेश्चन के अंदर भी बहुत सारी चीजें होंगी जो हमें सीखनी है। तो वो हम, अगर आपको बच्चों कोई भी ऐसा कॉन्सेप्ट लगता है जो आज के सेशन में आपको लगता है कि हाँ सर ये थोड़ा सा नया है, तो आप उसको अलग से अपने नोट्स में मेंशन कर लीजिएगा, या शॉर्ट नोट्स बना रहे हैं तो वहां पर रख लीजिएगा, ठीक है बच्चों। तो स्टार्ट किया जाए।
ठीक है बच्चों, आज शाम को फिजिक्स नहीं है, ठीक है, आज शाम को फिजिक्स नहीं है, कल फिजिक्स की क्लास थी और आज उसका क्वेश्चन प्रैक्टिस सेशन है, ठीक है, है ना, बाकी सब्जेक्ट भी तो पढ़ने हैं, तो हाँ, तो डेली किसी ना किसी सब्जेक्ट की क्लास रहेगी, आपको यूट्यूब पर दिखता रहेगा और बहुत इंपॉर्टेंट सेशंस होने वाले हैं बच्चों ये। बस आपको लग करके, हम एक ही चीज आपसे मांग रहे हैं कि आपको लग करके मेहनत करनी है। इस समय अगर कोई पीछे हट गया ना बेटा, तो अपने रिजल्ट से बहुत दूर चला जाएगा। और इस एक महीने में जिसने ढंग से मेहनत कर ली, ठीक है, तो आप ये मान के चलो कि वो अपने रिजल्ट को काफी हद तक इंप्रूव कर ले जाएगा। सही है बच्चों, तो स्टार्ट किया जाए, स्टार्ट किया जाए बच्चों। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस से मिलते जुलते क्वेश्चंस बच्चों रखे हैं। देखो होता क्या है, पीवाईक्यू क्वेश्चंस भी हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी हैं और प्रीवियस ईयर से मिलते जुलते क्वेश्चंस भी हैं, ठीक है, मतलब कि कुछ नयापन भी होना चाहिए। एक्चुअल में क्या होता है ना, मैं आपको बताऊं, नीट में ज्यादातर ये होता है बच्चों को कई बार क्वेश्चंस के आंसर रट जाते हैं, है ना। जैसे मान लो कोई प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, तो भले ही हमें वो सॉल्व करना ना आता हो, कॉन्सेप्ट हमें ना आता हो, लेकिन देख देख के उसके आंसर याद हो गए हैं, तो उससे मिलता जुलता कोई क्वेश्चन मैं आपके सामने रखूंगा। इससे क्या होगा, आपको उसका आंसर भी याद नहीं होगा, तो आप उसको सॉल्व करके देखोगे, आपको पता चलेगा कि कॉन्सेप्ट हम सही से अप्लाई कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं। ठीक है बच्चों, स्टार्ट किया जाए। चलो भाई, बहुत बढ़िया। तो बच्चों पहला क्वेश्चन जो आपके सामने है वो ये है। मैं चाहता हूं सभी बच्चे एक बार क्वेश्चन फटाफट रीड कर लें। बच्चों क्वेश्चन रीड कर लीजिए फटाफट, ठीक है। सर क्वेश्चन में यहां पर बोला जा रहा है two identical small conducting sphere A and B, जिन पर चार्ज है बच्चों वन मिली कूलम और माइनस का थ्री मिली कूलम। यानी कि बच्चों यहां पर अगर आप देखो तो एक स्फीयर है जिस पर प्लस वन मिली कूलम का चार्ज है, जिसका नाम ए है, और बच्चों एक स्फीयर है बी जिस पर माइनस थ्री मिली कूलम का चार्ज है, ठीक है। बच्चों यहां पर बोला गया है कि ये दोनों स्फीयर एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं, अट्रैक्ट कर रहे हैं, फोर्स एफ से अट्रैक्ट कर रहे हैं, ठीक है। इसके बाद बच्चों यहां पर ट्विस्ट आया कहानी में, और कहानी में ट्विस्ट ये आया कि हमारे पास आइडेंटिकल स्फीयर है सी और डी, और दोनों पर फाइव मिली कूलम का चार्ज है, और इन दोनों को बच्चों हम ए और बी से अलग अलग टच कराते हैं। मतलब कि एक स्फीयर है बच्चों सी जिस पर प्लस फाइव मिली कूलम का चार्ज है, एक स्फीयर है डी, इस पर भी प्लस फाइव मिली कूलम का चार्ज है। तो हम क्या करते हैं बच्चों, हम सी और ए को आपस में टच कराते हैं, ठीक है, हम डी को बी से टच कराते हैं, तो इसको टच कराया, इसको टच कराया, टच कराने के बाद फिर से ए और बी को हमने उसी सेपरेशन पर रख दिया। तो आपसे पूछा है बच्चों नया फोर्स यहां पर क्या होगा, ठीक है। तो बच्चों स्टार्ट किया जाए।
बिल्कुल बेटा, अगर आप <coughs> जो भी मैं आपको करा रहा हूं, है ना, लाइव क्लास, क्वेश्चन प्रैक्टिस और थ्योरी एंड क्वेश्चन प्रैक्टिस, अगर आप अच्छे से कर ले जाते हो तो जो आप स्कोर बोल रहे हो ना उससे ज्यादा ही आपका आएगा, ठीक है। बस आपको ढंग से फॉलो करना है एक एक बात, ठीक है बच्चों। चलो जरा सामने देखो, पहले तो मैं एक छोटा सा तुम्हें कॉन्सेप्ट भी यहां पर बता देता हूं बच्चों। जब दो आइडेंटिकल स्फीयर आपस में टच कराए जाते हैं तो टोटल चार्ज का आधा आधा दोनों पर आ जाता है, ठीक है। यानी कि बच्चों अगर आप देखो, बताओ जरा, ए को तुमने सी से टच कराया तो ए और सी का टोटल चार्ज कितना हुआ, वन प्लस फाइव यानी कि सिक्स मिलीकूलम। तो बच्चों अगर आप देखो तो फाइनल क्या होगा, ध्यान से देखना कि सर ए पर फाइनल कितना चार्ज आएगा और सर बी पर फाइनल कितना चार्ज आएगा। तो बच्चों मैंने आपको क्या बोला कि जब दो बॉडीज को हम टच कराते हैं तो उनके टोटल चार्ज का आधा आधा डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। तो बच्चों इस पर कितना है वन, इस पर कितना है फाइव, टोटल कितना हो गया सर सिक्स। तो सिक्स का आधा यानी कि थ्री मिली कूलम तो ए पर आ जाएगा। जरा बी पर चेक करते हैं कितना आएगा, बताओ बच्चों। बी पर कितना है माइनस थ्री, डी पर कितना है प्लस फाइव, दोनों को ऐड करो तो माइनस थ्री और प्लस फाइव कितना हो गया प्लस टू, प्लस टू, उसका आधा बी पर आएगा और आधा डी पर आएगा। तो बी पर कितना हो जाएगा टू का आधा, यानी कि बच्चों यहां पर आ जाएगा वन मिली कूलम। क्या आपको क्लियर है? हमसे बच्चों सिर्फ ये पूछा है फोर्स का मैग्नीट्यूड क्या होगा। अब बच्चों कल मैंने आपको कूलम्स लॉ बताया था, फोर्स होता था K Q one Q two by R square. बच्चों याद करिए फोर्स क्या होता था sir, K Q one Q two by R square. तो बच्चों ध्यान से देखो, अगर हम पहले देखें तो एक पर वन मिली कूलम है और दूसरे पर थ्री मिली कूलम है। अभी भी आप देखो तो एक पर थ्री मिली कूलम है, दूसरे पर वन मिली कूलम है। हाँ ये बात अलग है कि अब ये दोनों एक दूसरे को रिपेल करेंगे क्योंकि सेम चार्ज हो गए हैं, मतलब सेम नेचर के चार्ज है। तो बच्चों पहले भी वन और थ्री था, अभी भी वन और थ्री है, यानी कि आप कह सकते हो सर जो फोर्स पहले रहा होगा वही फोर्स बाद में भी होगा, यानी कि सर फोर्थ ऑप्शन इसका सही है। कितने बच्चों का फोर्थ आ रहा है? बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया, है ना, बहुत बढ़िया, शानदार शानदार शानदार। ठीक है बेटा, अगर ये कर लिया तो तुम्हें और कुछ करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। बस ढंग से जो मैं करा रहा हूं उसको समझ लो, अच्छे से सॉल्व कर लो, कॉन्सेप्ट वाइज समझ लो। क्लियर है क्या? सभी का आंसर ये आ रहा है? <coughs> बताओ भाई क्लियर है? आगे बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ, है ना। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है बेटा, लेकिन मजेदार कॉन्सेप्ट है इसके अंदर। देखो कूलम्स लॉ तो लगा है, लेकिन कूलम्स लॉ के साथ एक छोटा सा कॉन्सेप्ट भी लग गया, क्या? कि जब दो बॉडीज को तुम टच कराते हो और आइडेंटिकल बॉडीज हो तो टोटल चार्ज का हाफ हाफ डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, है ना। तो जब इनको टच कराया तो टोटल का हाफ हाफ डिस्ट्रीब्यूट हो गया, इनको टच कराया टोटल का हाफ हाफ डिस्ट्रीब्यूट हो गया, तो फाइनल चार्जेस बेटा थ्री और वन आ गए। पहले भी थ्री और वन थे, बाद में भी थ्री और वन है, तो फोर्स का मैग्नीट्यूड चेंज नहीं होगा।
ठीक है, बहुत बढ़िया बच्चों, बहुत बढ़िया। चलो भाई अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बच्चों कैपेसिटर का बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। देखो यहां पर क्या लिखा है, कह रहे हैं वर्क डन बाय बैटरी कितना होगा, यानी कि बैटरी कितना वर्क करेगी to charge an uncharged parallel plate capacitor, जिसमें प्लेट सेपरेशन डी है, एरिया ए है, और बच्चों इनके बीच में यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है ई। ध्यान से सुनना बच्चों, यहां पर आप देखो, यहां पर एक कैपेसिटर है, एरिया ए है, सेपरेशन डी है, और आपने बच्चों यहां पर क्या किया, इसको एक बैटरी से कनेक्ट कर दिया। ठीक है, आपसे पूछा जा रहा कि ये बैटरी कितना वर्क करेगी, कितना वर्क करेगी। ठीक है, और बच्चों दोनों प्लेट के बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड अगर आप देखो तो कितनी है, ई है। ये क्वेश्चन है बच्चों, और आपसे पूछा है कि बैटरी का वर्क डन कितना होगा। मैं चाहता हूं एक बार आप थोड़ा सा सोचो इस के बारे में। अच्छा क्वेश्चन है बच्चों, बढ़िया क्वेश्चन है। कल मैंने इस तरह का एक कॉन्सेप्ट आपको बताया था, है ना? कितने बच्चों को याद है बताओ, बताओ भाई कितने बच्चों को याद है? कल मैंने बच्चों एक कॉन्सेप्ट बताया था कि बैटरी कितना वर्क करती है और कैपेसिटर में स्टोर्ड कितना होता है और हीट लॉस कितना होता है, आपको याद है? तो कल बेटा एक छोटा सा कॉन्सेप्ट मैंने बताया था। क्या मैंने बताया था कि सर बैटरी का जो वर्क डन होता है वो सीवी स्क्वायर होता है, है ना, और जबकि स्टोर्ड कितना होता है, तो कैपेसिटर में एनर्जी स्टोर्ड होती है हाफ सीवी स्क्वायर। मतलब बच्चों ये हुआ कि जितना बैटरी काम कर रही है उसका सिर्फ आधा एनर्जी कैपेसिटर में स्टोर्ड होती है। इसको जरा उल्टा सोचो, अगर किसी तरह तुम्हें यह पता चल जाए कि कैपेसिटर में कितनी एनर्जी स्टोर्ड है, मेरी बात ध्यान से सुनना, अगर तुम्हें यह पता चल जाए कि कैपेसिटर में स्टोर्ड एनर्जी कितनी है तो तुम वर्क डन बाय बैटरी यहां से निकाल सकते हो, क्योंकि तुम्हें अच्छे से पता है कि sir work done by battery जो है वो डबल है कैपेसिटर में स्टोर्ड एनर्जी का। बताओ है या नहीं बच्चों? यानी कि बैटरी ने जितना काम किया है उसका सिर्फ आधा कैपेसिटर में स्टोर हुआ है, यानी कि वर्क डन बाय बैटरी जो है बच्चों वो कैपेसिटर में स्टोर्ड एनर्जी का डबल है। ठीक है, या फिर तुम कह सकते हो कि अगर तुम्हें वर्क डन बाय बैटरी निकालनी है तो तुम पहले ये निकाल लो कैपेसिटर में एनर्जी कितनी स्टोर्ड है। अब जरा सोचो बच्चों, कैपेसिटर में स्टोर्ड एनर्जी कैसे निकालें? तो हमें पता है सर कैपेसिटर में स्टोर्ड एनर्जी होती है सर हाफ सीवी स्क्वायर। बताइए बच्चों होती कि नहीं होती? हाँ सर। कैपेसिटेंस याद करो क्या होती है बच्चों, हाफ कैपेसिटेंस होती है A epsilon naught by D. हाँ सर ये तो हमें आता है। बेटा पोटेंशियल डिफरेंस को क्या लिख सकते हो, ध्यान से सुनना। कल मैंने आपको बताया था कि अगर इलेक्ट्रिक फील्ड ई है और इसमें तुम डिस्टेंस चल रहे हो डी, तो पोटेंशियल डिफरेंस होगा बेटा ई इंटू डी।
यानी कि फील्ड में तुम डी से मल्टीप्लाई कर दो, पोटेंशियल डिफरेंस मिल जाएगा। तो बच्चों बताओ पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा यहां पर सर, E इंटू डी, तो हाफ सी वी स्क्वायर बेटा, half C V square, half C V square, ध्यान से। तो बच्चों कैपेसिटर में बताओ कितनी एनर्जी स्टोर्ड हो गई, तो ये आ जाएगा आपके पास A epsilon naught E square D divided by two. बेटा इतनी एनर्जी तो ये मान लो कैपेसिटर में स्टोर्ड है, लेकिन हमसे क्या पूछा है कि सर बैटरी कितना काम कर रही है। अब मुझे लगता है आपको समझ में आ गया होगा कि सर बैटरी कितना काम कर रही है। तो बेटा बैटरी का जो वर्क डन है वो डबल होगा कैपेसिटर में स्टोर्ड एनर्जी का। तो क्या करना है सर, इसका डबल कर दो। तो बेटा इसका डबल कर दोगे तो क्या आएगा, A epsilon naught E square D, यानी कि इतना वर्क डन यहां पर बैटरी करेगी, है ना। बहुत प्यारा, बहुत मजेदार क्वेश्चन है बच्चों, बहुत मजेदार क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है बेटा। इसका आंसर आएगा थर्ड, थर्ड आंसर आएगा। जितने बच्चों का आंसर मेरे आंसर से मैच कर जाए, चैट बॉक्स में बेटा आग लगा देना, ताकि मुझे पता चल जाए, बिल्कुल वही अपना तरीका, मुझे पता चल जाए कि कितने बच्चे इसी तरीके से सॉल्व कर रहे थे। बच्चों आप देख रहे हो इस क्वेश्चन में कितने सारे कॉन्सेप्ट एक साथ लग गए। पहली बात कि बैटरी जो काम करती है उसका सिर्फ आधा कैपेसिटर में स्टोर्ड होता है, यानी work done by battery capacitor की एनर्जी का डबल है। तो पहले हमने निकाला कि कैपेसिटर में कितनी एनर्जी स्टोर्ड है, तो वो लगा दिया हाफ सी वी स्क्वायर, और पोटेंशियल डिफरेंस को फील्ड के फॉर्म में लिख दिया ई इंटू डी। फिर जब हमें कैपेसिटर में स्टोर्ड एनर्जी मिल गई तो उसका हमने बच्चों क्या कर दिया डबल, तो हमें वर्क डन बाय बैटरी मिल गया। तो थर्ड ऑप्शन बच्चों यहां पर सही है। अरे बोलो भैया, ठीक है। तो कितने बच्चों का आंसर यही आ रहा था, फटाफट बताओ, चैट बॉक्स में आग लगा दिया करो, मुझे पता चल जाएगा कि हाँ भाई आंसर मेरा यही आ रहा था। कितने बच्चों ने यही अप्रोच लगाई थी, ठीक है। तो बेटा बढ़िया क्वेश्चन है, मैं आपको बोल रहा हूं ये क्वेश्चन पे स्टार मार्क कर लो, ये रिवाइज जरूर करना, ये क्वेश्चन बेटा अलग से आप रिवाइज जरूर करना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलो भाई, अच्छा सर अगले क्वेश्चन पे आते हैं। बेटा कल मैंने डायपोल पे आपसे खूब बात की थी, उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है, फटाफट क्वेश्चन पढ़ो बच्चों, एनर्जी बनी रहनी चाहिए, मोटिवेशन बना रहना चाहिए। क्वेश्चन देखो बच्चों, क्वेश्चन क्या है सर, एक बार मैग्नेट है बेटा, बार मैग्नेट है। तो बच्चों बार मैग्नेट भी क्या होता है, सर डायपोल ही तो होता है। तो बच्चों एक बार मैग्नेट है, बार मैग्नेट का डायपोल मोमेंट आपको दिया है 10 एम्पियर मीटर स्क्वायर, यानी कि एम की वैल्यू है बेटा 10 एम्पियर मीटर स्क्वायर। बिल्कुल ढंग से एक एक क्वेश्चन आपको मैं समझा दूंगा, एक एक कॉन्सेप्ट अच्छे से बता दूंगा, बस आप सुनते रहना एक एक बात। तो एम दे रखा है सर, कह रहे हैं सर वो स्टेबल इक्विलिब्रियम में है। कल मैंने आपको बताया था स्टेबल इक्विलिब्रियम क्या होता है, कि अगर मैग्नेटिक फील्ड और बार मैग्नेट का मैग्नेटिक मोमेंट सेम डायरेक्शन में है तो इसको बोलते हैं बच्चों स्टेबल इक्विलिब्रियम।
तो सर स्टेबल इक्विलिब्रियम कह रहे हैं work done to rotate the magnet through 60 degree in magnetic field of 2.2 tesla. बच्चों इसको हमें 60 डिग्री रोटेट करना है, मतलब क्या करना है कि सर पहले तो ये मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में था, मतलब ऐसे, फिर बच्चों इसको हमें 60 डिग्री तक घुमा देना है और हमें पता करना है कि यहां पर कितना वर्क करना पड़ेगा। सोचो ये किस चीज से रिलेटेड है बेटा। वर्क डन का मतलब है तुम्हें पोटेंशियल एनर्जी निकालनी पड़ेगी पहले कि इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी क्या है, फाइनल पोटेंशियल एनर्जी क्या है, तब हम इसको बच्चों सॉल्व कर पाएंगे। क्या मेरी बात सबको समझ में आ रही है? बिना पोटेंशियल एनर्जी के वर्क डन तक नहीं पहुंच पाओगे। सोचो पोटेंशियल एनर्जी क्या होगी बच्चों, चलो बताओ कितने लोगों को पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला याद है? चैट बॉक्स में फटाफट लिख दो। कितने लोगों को पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला याद है? चैट बॉक्स में फटाफट लिख दीजिए, ठीक है, लिखो भाई फटाफट लिखो। पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला याद है तो फटाफट लिख दो बच्चों, क्योंकि मैंने आपको बताया था आ, चाहे वो इलेक्ट्रिक में पी हो, ठीक है, वहां से सारी चीजें पोटेंशियल एनर्जी टॉर्क सब निकाल सकते हो, है ना। उसके बाद कोई आपको लूप दे रखा हो वहां पर भी सारी चीजें निकाल सकते हैं। फिर बार मैग्नेट का केस हो, यहां पर भी सेम कॉन्सेप्ट रिपीट होते हैं। तो बच्चों याद करिए पोटेंशियल एनर्जी का सर फॉर्मूला होता था माइनस पीई कॉस थीटा, यहां पर लगा सकते हो माइनस एमबी कॉस थीटा, है ना, यही तो लगाएंगे। हाँ सर। चलो बच्चों बताओ इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी क्या होगी? <coughs> तो ये होगा बेटा माइनस एम बी और यहां पर आएगा, पहले तो सेम डायरेक्शन में था तो कॉस जीरो, यानी कि ये हो गया बेटा minus M B. Sir final potential energy होगी माइनस एम बी कॉस सिक्सटी, यानी कि ये हो जाएगा बेटा माइनस एम बी बाय टू। बहुत बढ़िया सर, बहुत ही ज्यादा बढ़िया, मजा आ गया। अब बच्चों एक बात बताओ, क्या तुम पोटेंशियल एनर्जी में चेंज निकाल सकते हो? हाँ सर। कैसे बेटा? चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी क्या होगी? फाइनल माइनस इनिशियल। तो बेटा फाइनल पोटेंशियल एनर्जी है minus M B by two, sir initial potential energy है minus M B, minus minus plus, one में से हाफ गया तो हाफ बचा, यानी कि एम बी बाई टू। ये हो गया बेटा चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी। अब तुम सोचो जितना तुम एक्सटर्नल वर्क कर रहे हो वो पोटेंशियल एनर्जी को ही तो चेंज कर रहा है, यानी कि बच्चों एक्सटर्नल वर्क डन जो होगा हमारा वो डेल्टा यू के बराबर होगा, यानी कि बेटा ये भी एम बी बाई टू हो जाएगा। अब रख दो value M into B divided by two. बताइए बच्चों आंसर कितना आ गया? सर सर ये वन जूल आ गया सर, सर वन जूल आ गया बेटा, थर्ड ऑप्शन। जितने बच्चों का आंसर यही आ रहा है, वही काम पता है, आग लगा दो, आग लगा दो, आग लगा दो, सही है।
बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, सभी का आंसर सही है, minus M B cos theta. बहुत बढ़िया बेटा। मतलब आप बच्चों ये इतनी बार मैं आपको बता चुका हूं, कल भी कई बार आपने यूज किया है ना, टॉर्क का फॉर्मूला, पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला, उसके बाद बच्चों स्टेबल अनस्टेबल इक्विलिब्रियम, ठीक है, उसके बाद बच्चों आपको याद होगा मैंने आपको टाइम पीरियड भी फाइंड करवाया था। ये सारी चीजें हमें अच्छे से आनी चाहिए, इस पर क्वेश्चन पूछा जा सकता है। क्लियर है सभी को? ठीक है बेटा, ठीक है, क्लियर है सभी को बेटा? ये थर्ड नंबर का क्वेश्चन है अभी, ठीक है। चलो भाई, तो तीन क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर चुके हैं, तीनों में कुछ ना कुछ सीखने को मिला। देखना बेटा, हर क्वेश्चन में तुम्हें कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा, हर क्वेश्चन में कुछ ना कुछ नया लग रहा होगा, ठीक है। चलो भाई, बहुत बढ़िया, ठीक है। देखो अब इससे क्या, मुझे देखो इतनी आग बरसा रखी है कि मुझे पता चल रहा है कि हाँ भाई इन इन बच्चों का आंसर सही आ रहा है, ठीक है। चलो भाई, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बिल्कुल बेटा नीट में क्वेश्चन, अब मैं ये नहीं कह रहा हूं कि एग्जैक्ट ये आ जाएगा, मेरी बात ध्यान से सुनना। अब हो सकता है पॉइंट टू टेस्ला की जगह टेन टेस्ला हो जाए, बात समझ में आ रही है, तो ये नंबर चेंज हो सकते हैं, लेकिन क्वेश्चन इसी टाइप का आएगा, सिमिलर क्वेश्चन आपको मिल सकते हैं, ठीक है। चलो भाई आगे बढ़ते हैं सर। वाह भाई वाह, क्वेश्चन दे, देखो बच्चों क्या है क्वेश्चन में। अब यहां पर मेरी बात ध्यान से सुनना, यहां पर मैं कुछ नया सिखाऊंगा आपको, सुनो बच्चों। यहां पर कह रहे हैं कि एक चार्ज क्यू है जिसको बच्चों हमने क्यूब के कॉर्नर पर रख दिया है, ठीक है। आगे हमसे बोला गया है कि इलेक्ट्रिक फ्लक्स किसी एक फेस से बताओ और वो फेस जो चार्ज को टच नहीं कर रही है। बात समझ में आ गई बच्चों? मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना, ठीक है। अगले दो से तीन मिनट बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, इस तरह का क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है। सुनिए जरा, यहां पर होता क्या है बच्चों, जब आप किसी क्यूब, जैसे मान लो बच्चों यहां पर एक क्यूब है, ठीक है, मान लो बच्चों यहां पर कोई एक क्यूब है और हमें बोला गया कि इस क्यूब के कॉर्नर पर आप एक चार्ज रख दो। तो सर मान लीजिए हमने इस कॉर्नर पर एक चार्ज रख दिया, ध्यान से सुनना बच्चों, इस कॉर्नर पर हमने एक चार्ज रख दिया। बच्चों गॉस लॉ क्या कहता था कि जब कोई क्लोज्ड सरफेस से फ्लक्स निकालना हो तो तुम ये देखो उसके अंदर कितना चार्ज एनक्लोज्ड है। बच्चों अभी अगर आप ध्यान से देखो तो ये क्यूब इस चार्ज को कंप्लीटली एनक्लोज नहीं कर पा रहा है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे सर, हम और क्यूब लेके आएंगे और इससे इस पूरे को एनक्लोज करेंगे। तो बच्चों इसके लिए क्या करना होता है, ध्यान से सुनिएगा। जैसे मान लीजिए कि आपने एक क्यूब इसके पड़ोस में ऐसे लगा दिया, ठीक है बच्चों, एक क्यूब आपने इसके पड़ोस में ऐसे लगा दिया, ठीक, फिर एक क्यूब बेटा इसके आगे ऐसे लगा दो, है ना, ऐसे लगा दो, फिर एक क्यूब बेटा इसके साइड में ऐसे लगा दो। तो सर अगर आप देखो तो टोटल चार क्यूब हो गए नीचे, अब ऐसे ही चार क्यूब आपको इसके ऊपर रखने पड़ेंगे, तब जाके ये पूरी तरह से बंद होगा। यानी कि बेटा चार क्यूब ये हो गए और चार क्यूब ऊपर से और रख दो, मैं लिख देता हूं, टाइम वेस्ट नहीं होगा। तो फोर क्यूब्स ऊपर से और रख दिए और चार क्यूब्स ये हैं बेटा, है ना। यानी कि टोटल अगर आप देखो तो नीचे के चार और ऊपर से जो चार रखे, ये आठ क्यूब मिल करके इस चार्ज को एनक्लोज कर रहे हैं। इसका मतलब बच्चों ये हुआ कि आप कह सकते हो कि एक क्यूब से फ्लक्स अगर बेटा ये है, ध्यान से देखना, एक क्यूब से कितना फ्लक्स है, फाइव क्यूब, और ऐसे टोटल कितने क्यूब हैं, एट। तो एट क्यूब से कितना फ्लक्स होगा, एट इंटू फाइव क्यूब, और ये किसके बराबर होगा बेटा, enclosed charge upon epsilon naught. और इन आठ क्यूब ने मिलकर के कितना चार्ज एनक्लोज किया है, कैपिटल क्यू, यानी कि capital Q by epsilon naught. तो बच्चों यहां से अगर आप देखो तो एक सिंगल क्यूब से कितना फ्लक्स आ गया, Q by eight epsilon naught. बच्चों ध्यान दीजिएगा, अभी हमसे जो क्वेश्चन पूछा वो अलग है। पहले ये समझो कि अगर आप <coughs> बच्चों अगर आप कॉर्नर पर किसी चार्ज को रखते हो, क्यूब के कॉर्नर पर अगर आप चार्ज रखते हो, तो बेटा किसी एक क्यूब से जो फ्लक्स आएगा वो आएगा Q by eight epsilon naught. क्या ये बात समझ में आ गई? अच्छा सर, अब बच्चों यहां पर ध्यान से सुनना मेरी बात। होता क्या है कि जब तुमने यहां पर बच्चों एक क्यूब लिया, ठीक है, ध्यान से सुनना, एक क्यूब यहां पर आपने लिया, अगर आप बहुत ध्यान से देखो बच्चों तो यहां पर टोटल छह फेस है, ठीक है। छह में से जैसे मान लो बच्चों यहां रख दिया, मान लो चार्ज आप कहीं भी रख दो, मान लो यहां पर आपने चार्ज रख दिया, ठीक है, मेरी बात ध्यान से सुनना बच्चों, जब आपने चार्ज को कॉर्नर पे रखा तो तीन फेस ऐसी हैं जो चार्ज को टच कर रही हैं। जैसे बेटा एक फेस ये हो गई जो चार्ज को टच कर रही है, एक फेस अगर आप देखो तो बच्चों ये ऊपर वाली हो गई, ये भी चार्ज को टच कर रही है। इसी तरीके से एक फेस बच्चों देखो तो ये वाली हो गई, ये जो सबसे आगे वाली, ये भी चार्ज को टच कर रही। तो बेटा तीन फेस ऐसी हो गई जो चार्ज को टच कर रही हैं और तीन फेस ऐसी हैं जो चार्ज को टच नहीं कर रही हैं, मतलब कि सामने वाली फेस, दूर वाली फेस, है ना। तो तीन फेस ऐसी हैं जो चार्ज को टच कर रही है। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, यानी कि बेटा अगर देखें तो सिक्स फेसेस में तीन फेस ऐसी हैं, ठीक है, तीन फेस बच्चों ऐसी हैं, तीन फेसेस ऐसी हैं जो चार्ज को टच कर रही हैं। बच्चों अगर कोई फेस चार्ज को टच करती है तो उससे फ्लक्स कितना होगा, ध्यान से सुनना। जैसे मान लो आपने कोई भी एक फेस ले ली, ठीक है, और इसी पे चार्ज रख दिया, तो यार खुद सोचो चार्ज से निकलने वाली इलेक्ट्रिक फील्ड तो बेटा सरफेस को क्रॉस करेगी ही नहीं, वो सिर्फ टच करेगी।
बात आप एक काम करो, अपने नोटबुक का एक पेपर लो, पेपर पे ही एक चार्ज रख दो, तो उस चार्ज की जो इलेक्ट्रिक फील्ड है उस पेपर को छूते हुए जाएगी ना बेटा, तो अगर फील्ड केवल छूते हुए जा रही है तो उससे फ्लक्स कितना हो गया, जीरो, है ना। यानी कि आप कहोगे इस फेस से कितना हो गया, जीरो। यानी कि जो फेस चार्ज को टच कर रही है या जिस फेस पर चार्ज लाई कर रहा है उन फेसेस से फ्लक्स जीरो होगा। तो बेटा तीन फेस जो टच कर रही है उनसे फ्लक्स कितना हो गया, जीरो हो गया। अब बची बेटा वो तीन फेस जो उसको टच नहीं कर रही हैं, बची हुई तीन फेस जो टच नहीं कर रही हैं, ठीक है, मतलब कि नॉन टचिंग फेस है। बात समझ में आ रही है? मतलब यहां पर अगर आप बच्चों देखो तो तीन फेस जो टच कर रही है उनसे जीरो हो गया। अब बची जो तीन फेस जो टच नहीं कर रही हैं उनसे क्या होगा, तो ध्यान से देखो बेटा, टोटल फ्लक्स था Q by eight epsilon naught, ठीक है, और इनमें आपने कहा कि ये छह फेस से है, छह में से तीन से तो बेटा जीरो हो गया। अब बची हुई तीन फेस में ये इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर दो, बची हुई तीन फेस जो टच नहीं कर रही हैं उनमें इसको इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर दो, यानी इसका one third one third one third तीन में बराबर बांट दो। तो इसका वन थर्ड कितना होगा बच्चों, अगर आप देखो तो इसका वन थर्ड कितना होगा, तो इसका अगर वन थर्ड देखो तो Q by eight epsilon naught का वन थर्ड करोगे तो बेटा Q by twenty four epsilon naught आ जाएगा। ये जितना भी मैंने डिस्कस किया है बच्चों, आप ढंग से मेरी बात सुन लो, इस पर क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। तो पहली बात, अगर तुम क्यूब के कॉर्नर पर रख दोगे तो क्यूब से कितना होगा, Q by eight epsilon naught. फिर तीन फेस जो टच कर रही हैं उनसे क्या होगा, जीरो, और जो तीन टच नहीं कर रही उनमें हर एक से कितना होगा, Q by twenty four, Q by twenty four, Q by twenty four. क्या सभी को क्लियर हो गया? बताइए भाई, जिनका जिनका आंसर सही आया है फटाफट आग लगा दो। जो लोग मेरी तरह से ही सोच रहे थे कि हाँ सर यही अप्रोच हम लेंगे, है ना बेटा, फर्स्ट ऑप्शन होगा। तो टोटल फ्लक्स है Q by eight epsilon naught, जिनसे टच कर रही है उनसे है। अब याद कर लो बेटा, ये आए तो डायरेक्ट टिक करके आना कि अगर तुम कॉर्नर पर चार्ज को रखोगे तो क्यूब से आएगा बेटा Q by eight epsilon naught, जो टच कर रही है उनसे आएगा जीरो, जो टच नहीं कर रही उनमें हर एक से आएगा Q by twenty four epsilon naught. ठीक है बच्चों, क्लियर हो गया सभी को? आगे बढ़ सकते हैं, बताइए। चलो बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, शुभदीप, लवली, हरिओम, बहुत बढ़िया, काफी बच्चे मतलब जिनका सही आ रहा है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो बेटा इस तरीके से तुम्हें सोचना है, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो अप्रोच इंपॉर्टेंट है। चलो भाई सर अगले क्वेश्चन में चलते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन कैपेसिटर से रिलेटेड है, सभी बच्चे बेटा एक बार क्वेश्चन पढ़ लो, एक मिनट का मैं आपको समय दे रहा हूं, आप क्वेश्चन अच्छे से पढ़ लीजिए फिर उसको सॉल्व करेंगे। एक मिनट का मैं समय दे रहा हूं, फटाफट क्वेश्चन को रीड करो आप लोग, ठीक है। और पूरी ईमानदारी से बेटा क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है, बिल्कुल ऐसे अटेम्प्ट करो कि तुम नीट एग्जाम में बैठे हो, क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हो, जितना सीरियसनेस वहां है, जितना वहां पर तुम परेशान होते हो, उतना ही यहां भी हर एक क्वेश्चन के लिए परेशान होना है, ठीक है। चलो भाई जल्दी से बेटा क्वेश्चन पढ़ो। बिल्कुल बेटा बिल्कुल, जब भी क्यूब होगा और चार्ज कॉर्नर पर होगा तो केवल तीन फेस ही तो होंगी जो टच कर रही होंगी, और बाकी तीन होंगी जो दूर होंगी तो वो टच नहीं करेंगी, है ना। बिल्कुल बेटा। चलो भाई, तो बेटा इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो। क्वेश्चन क्या है सर? सर एक कैपेसिटर है जिसको हमने एक बैटरी से चार्ज किया और उसमें जो एनर्जी स्टोर्ड है वो है यू। तो सबसे पहले तय कर लो काम कि सर एक कैपेसिटर है, इस कैपेसिटर को सर हमने एक बैटरी से चार्ज किया और जब इसको हमने चार्ज किया तो बच्चों इसमें कितनी एनर्जी स्टोर्ड हो गई, यू। बहुत बढ़िया। सबसे पहले बेटा क्वेश्चन पढ़ के उसका डायग्राम बनाया करो जितना हो सके आपसे। फिर आगे कह रहे हैं the battery is now removed. अब बैटरी हटा दो बच्चों, बैटरी हटा दो, चलो बैटरी हटा दी। कह रहे हैं कि सेपरेशन को डबल कर दो, तो बैटरी भी हटा दो और सेपरेशन को डबल कर दो, मतलब इस प्लेट को इससे थोड़ा दूर ले जाओ। <clears throat> तो पहले सेपरेशन क्या थी, डी, अब सेपरेशन कितनी हो गई, टू डी। तो कह रहे बेटा अब कितनी एनर्जी इसमें स्टोर्ड है, यू डैश। समझ आया क्वेश्चन? ये सॉल्व करना है, तो मैं चाहता हूं एक बार फटाफट आप सॉल्व करो, मुझे आंसर बताओ फटाफट बच्चों, सॉल्व करके आंसर बताइए फटाफट बच्चों, सॉल्व करो, करो करो भाई, सॉल्व करो, क्वेश्चन सॉल्व करो। <clears throat> देखते हैं कितने बच्चों का आंसर एकदम सही आता है, ठीक है। फिर मैं आपको बताऊंगा। कल मैंने एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बताया था कि जब तुम बैटरी डिस्कनेक्ट कर देते हो तो कोई ऐसी चीज होती है जो कांस्टेंट रहती है। जब तुम बैटरी को डिस्कनेक्ट कर देते हो तो कोई ऐसी चीज है जो कांस्टेंट रहती है। क्या आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो कि कौन सी चीज कांस्टेंट है? चैट बॉक्स में फटाफट बताओ बच्चों। जब तुम बैटरी को हटा देते हो तो कोई ऐसी चीज है जो कांस्टेंट हो जाती है, फिर वो चेंज नहीं होती है। तो बैटरी हटा देने के बाद कौन सी ऐसी चीज है जो कांस्टेंट हो जाती है? चार्ज कांस्टेंट रहता है या पोटेंशियल डिफरेंस कांस्टेंट रहता है? फटाफट बताओ बच्चों। कल ही ये चीज मैंने आपको बताई थी, चार्ज कांस्टेंट रहता है या पोटेंशियल डिफरेंस कांस्टेंट रहता है? बताइए, चार्ज कांस्टेंट रहता है या पोटेंशियल डिफरेंस? तो बच्चों आपको पता है कि जब मैंने बैटरी यहां से डिस्कनेक्ट कर दी तो जितना चार्ज बेटा यहां रहा होगा क्यू, उतना ही चार्ज यहां पर रहेगा क्यू। जब बैटरी तुमने हटा दी है तो चार्ज कांस्टेंट रहेगा, यानी कि आप कह सकते हो सर चार्ज कांस्टेंट रहेगा।
अच्छा बच्चों एक बात बताओ, कैपेसिटेंस पे क्या फर्क पड़ेगा? तो सर कैपेसिटेंस होती है A epsilon naught by D. अब तुम ध्यान से देखो तो सर हमने सेपरेशन को डबल कर दिया, सेपरेशन को सर डबल कर दिया, बेटा इसको डबल कर दिया तो सोचो सी क्या हो जाएगा, वन बाय टू टाइम्स। बताओ होगा या नहीं होगा? क्योंकि बेटा डी जो है वो डिनोमिनेटर में आ रहा है, अगर तुम सेपरेशन को डबल करोगे तो सी वन बाय टू टाइम्स हो जाएगा, यानी कि जो कैपेसिटेंस है बेटा वो यहां पर आधी हो गई, यानी कि वन बाय टू टाइम्स हो गई। बहुत बढ़िया बेटा, बिल्कुल सही आंसर है, बिल्कुल है ना, आग लगा रखी है आप लोगों ने, बिल्कुल बिल्कुल सही है, सही आंसर है। अब बच्चों एक बात बताओ, अब मुझे एक बात बताओ, चार्ज तो कांस्टेंट है, सही है, और कैपेसिटेंस आधी हो गई, सोचो बेटा कौन सा फॉर्मूला पोटेंशियल एनर्जी का हम लगाए ताकि हम इन दोनों के साथ रिलेट कर पाए। तो सर पोटेंशियल एनर्जी का एक फॉर्मूला था sir Q square by two C. बेटा पोटेंशियल एनर्जी का एक फॉर्मूला था Q square by two C. अब आप क्या बोल रहे हो कि सर चार्ज तो कांस्टेंट बना रहेगा, सर चार्ज तो कांस्टेंट बना रहेगा, और जो C है सर C कितना हो चुका है, sir C one by two times हो गया है। बेटा ध्यान देना C one by two times हो गया है। यार सीधी बात दिखाई दे रही है कि जब चार्ज कांस्टेंट है तो पोटेंशियल एनर्जी C के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। देखो बच्चों एकदम साफ साफ दिखाई दे रहा है, ध्यान से सुनो मेरी बात जो मैं बोल रहा हूं। अगर चार्ज कांस्टेंट है तो पोटेंशियल एनर्जी C के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, तो तुम C को जितना करोगे उसका उल्टा U हो जाएगा। तो बताओ C को कितना किया, सर C को हमने वन बाय टू टाइम्स कर दिया। जब C को सर वन बाय टू टाइम्स किया तो सर सोचो डिनोमिनेटर में वन बाय टू लोगे तो पोटेंशियल एनर्जी टू टाइम्स हो जाएगी, टू टाइम्स हो जाएगी, यानी कि सर थर्ड ऑप्शन यहां पर सही होगा। कितने बच्चों का आंसर थर्ड आ रहा था, अपने लिए एक बार आग लगा दीजिए जिनका जिनका थर्ड आ रहा था, ताकि मुझे भी पता चल जाए कि हाँ हाँ इन बच्चों का आंसर। देखो कुछ का तो मुझे चैट बॉक्स में दिख रहा है कि आंसर थर्ड आ रहा है, कुछ ऐसे होंगे जो बता ही नहीं रहे हैं, उनका थर्ड आ गया लेकिन बता नहीं रहे कि पता नहीं गलत ना हो। ठीक है बेटा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है नीट के लिए, मैं बता रहा हूं very very important question, very very important question. ऐसे ही क्वेश्चंस बेटा पूछे जाते हैं एग्जाम में, ऐसे ही क्वेश्चंस आपको एग्जाम में मिलेंगे, बात समझ में आ रही है? ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। छोटी छोटी बातों का ध्यान रखना है। जल्दबाजी की तो बेटा गलत हो जाएगा आंसर, जल्दबाजी की तो गलत हो जाएगा। क्लियर है क्या बताओ भाई, क्या सभी को क्लियर है? सभी को समझ में आ गया? बेटा ये प्रैक्टिस सेशन में आपको बता रहा हूं कि जितना इंपॉर्टेंट कल वाला था सेशन उतना ही इंपॉर्टेंट ये भी है। मतलब इन दोनों को मिला के कोई अगर ढंग से पढ़ लेगा ना तो वो सोच नहीं सकता कि केवल क्या दो दिन के अंदर अंदर इतने सारे चैप्टर इतना अच्छा किए जा सकते हैं, उस लेवल पे पहुंच जाओगे, है ना। बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, थर्ड आंसर।
चलो बहुत बढ़िया, मतलब काफी लोगों के आंसर एकदम सही आ रहे हैं। चलो बहुत शानदार, बहुत ही शानदार। एक बच्चा कह रहा सर मेरे में तो ऑप्शन ही नहीं है आग लगाने का, तो हम आग कैसे लगाएं। कोई बात नहीं बेटा, आप अपना आंसर बस लिख के हमें दे दीजिए, ठीक है। मतलब आप, ये अच्छी बात है ना, देखो अब बच्चा पूछ रहा है सर कि आग लगाने का ऑप्शन नहीं, मतलब उसका आंसर सही आया है, तो ये भी तो एक तरीके से है ना, बहुत अच्छा लगता है, मतलब आप लोग के आंसर सही आ रहा है। चलो भाई आगे बढ़ते हैं सर, आगे बढ़ते हैं बेटा। एक बहुत बढ़िया क्वेश्चन आपके सामने, देखते हैं कि कितने बच्चों को कल वाली थ्योरी याद है। कल मैंने आपको बताया था, इसमें बच्चों बोला जा रहा है magnetic susceptibility of paramagnetic substance. बच्चों paramagnetic substance, magnetic susceptibility of paramagnetic substance कह रहे हैं टेम्परेचर के साथ प्लॉट करना है। तो पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस के लिए मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी टेम्परेचर के साथ कैसे वेरी करती है, फटाफट बताओ बच्चों इसका आंसर। आग लगा दो, आग लगा दो, आग लगा दो। राहुल कह रहे हैं सर मैंने दोनों की कैपेसिटेंस लेके कंपेयर किया है तो मेरा भी आंसर वही आ रहा है, ठीक है, मतलब टू टाइम्स आ रहा है। बिल्कुल सही है बेटा, अगर आप दोनों की, हम भी तो वही कर रहे हैं, हम कैपेसिटेंस को ही तो कंपेयर कर रहे हैं कि पहले कैपेसिटेंस ये थी, बाद में ये हो गई, तो कैपेसिटेंस से पोटेंशियल एनर्जी पे क्या असर पड़ गया। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है बच्चों। कल मैंने आपको बच्चों ये बताया था, याद करो कल ही मैंने आपको ये बताया था, most important question, paramagnetic substance में क्या होता है सर, याद करिए, बताओ बच्चों, पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस के लिए, पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस के लिए क्या होता है बताओ। तो सर हमने ये पढ़ा है पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस के लिए जो मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी होती है वो टेम्परेचर के रेसिप्रोकल होती है, इनवर्स में चलती है। अरे याद करो भैया, इंपॉर्टेंट है बच्चों, क्वेश्चन पूछा जा सकता है इस पर। तो पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस की ससेप्टिबिलिटी टेम्परेचर के साथ रेसिप्रोकल होती है, इनवर्स में चलती है, ठीक है। तो इसका मतलब सर ये हुआ कि अगर ससेप्टिबिलिटी को टेम्परेचर के साथ प्लॉट करेंगे तो टेम्परेचर बढ़ाने पर ससेप्टिबिलिटी कुछ इस तरीके से बेटा रेक्टेंगुलर हाइपरबोलिक ग्राफ होगा, रेक्टेंगुलर हाइपरबोलिक ग्राफ होगा। तो सर फोर्थ ऑप्शन आएगा। जिनका जिनका फोर्थ ऑप्शन है बेटा समझ गए होगे क्या करना है, सही है।
क्लियर है बच्चों, है ना? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये सब नीट एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट। और चीजें तुम्हारे सामने से इतनी बार चली जाएंगी ना कि तुमसे गलत नहीं होगा वहां पर। तो पैरामैग्नेटिक बच्चों कभी भी दिखाई दे तो पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस के लिए टेम्परेचर बढ़ाने पर ससेप्टेबिलिटी ऐसे डिक्रीज करती है। ये फोर्थ ऑप्शन ग्राफ याद रखना है, ठीक है। बहुत बढ़िया सर, बहुत ही बढ़िया, ठीक है। अब बच्चों अगला जो क्वेश्चन आने वाला है वो थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है, है ना। तो आप लोग थोड़ा सा और ज्यादा एनर्जी के साथ उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना, सही है। बड़ी मेहनत कर रहे हैं देखो यार सभी बच्चे, और बड़ा अच्छा लगता है, मतलब साथ साथ आप क्वेश्चन प्रैक्टिस इतनी कर रहे हो, ये दिखा रहा है कि बच्चे कितना सीरियस हैं इस टाइम पर, आप समझ रहे हैं। ये भी हर किसी के बस की बात नहीं बेटा, कुछ लोग तो इतना डरे हुए होंगे कि उनका डर ही उन्हें कुछ नहीं करने दे रहा है। और आपने वो सुना है ना, डर के आगे जीत है, तो आपने अपने डर को साइड करके क्या रास्ता चुना है कि सर हम पढ़ेंगे, क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे, तो ये बड़ी बात है, है ना। और डर के आगे देखो जीत का रास्ता आपके लिए खुल चुका है, आप क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, आपके आंसर सही आ रहे हैं। चलो भाई अगला क्वेश्चन, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है बच्चों, बहुत ध्यान से पढ़ना है, इसमें बहुत सारे कॉन्सेप्ट लगेंगे एक साथ, ठीक है। मतलब कि अच्छा क्वेश्चन है बच्चों। यहां पर क्वेश्चन को पढ़ो, इसमें क्या बोला जा रहा है कि सर एक यूनिफॉर्म वायर है जिसका रेजिस्टेंस आर है, ठीक है। फिर बच्चों उसको हम स्ट्रेच कर रहे हैं, कल मैंने आपको स्ट्रेच करने वाला कॉन्सेप्ट बताया था। फिर हम बच्चों वायर को स्ट्रेच कर रहे हैं, ठीक है, और बच्चों वायर को स्ट्रेच कर रहे हैं जिससे कि उसकी लेंथ एन टाइम्स हो जाती है, पहले का ओरिजिनल लेंथ का एन टाइम्स लेंथ हो जाती है, यानी कि आर रेजिस्टेंस के एक वायर को हमने खींच दिया, बिल्कुल स्ट्रेच कर दिया, और उसकी लेंथ को हमने एन टाइम्स कर दिया। बहुत बढ़िया बच्चों। आगे बोला गया है कि जब आपने उसको स्ट्रेच कर दिया, ठीक है, तो पहले एक काम इतना ही कर लें, पहले इतना ही कर लेते हैं। तो बच्चों यहां पर देखो, एक मान लो रेजिस्टेंस है जिसकी लेंथ मान लो कुछ होगी एल, फिर आपने इस वायर को स्ट्रेच कर दिया, बच्चों इस वायर को आपने स्ट्रेच कर दिया, तो मान लो वायर को स्ट्रेच करके ऐसा कर दिया। अब सर इसकी लेंथ कितनी हो गई, एन इंटू एल, यानी कि वायर की लेंथ को हमने स्ट्रेच करके एन टाइम्स कर दिया। कितने बच्चों को ये याद है कि जब हम वायर को स्ट्रेच करते थे तो रेजिस्टेंस जो था वो लेंथ के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होता था, क्योंकि यही खेल बेटा यहां पर है। जब भी आप वायर को स्ट्रेच कर रहे हो, ठीक है बच्चों, जब भी आप वायर को स्ट्रेच कर रहे हो, जो रेजिस्टेंस है वो बच्चों लेंथ के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होता है। स्ट्रेच करो, वॉल्यूम कांस्टेंट रखो, मास कांस्टेंट रखो, या फिर आप उसको रिकास्ट कर दो मेल्ट करके, इन सभी प्रोसेस में रेजिस्टेंस लेंथ की स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होता है। कितने बच्चों को ये वाला पॉइंट याद है?
बच्चा कह रहा सर डर के आगे सिलेक्शन है, बिल्कुल है बेटा। जिसने <coughs> देखो डर सबको लगता है, बस कुछ लोग क्या होते हैं ना डर करके बैठ जाते हैं, और कुछ लोग डर को साइड करके खूब मेहनत करते हैं, वही आगे निकल जाते हैं। बच्चों मुझे एक बात बताओ, जिनको ये वाला कॉन्सेप्ट याद है आपको बताना है कि सर हाँ मुझे ये वाला पॉइंट याद है, कैसे बताना है वो तरीका आप जानते हो, ठीक। बच्चों रेजिस्टेंस लेंथ के स्क्वायर के प्रपोज, ये चीज मत भूलना, मैं बार बार कह रहा हूं इस पर क्वेश्चन फंस सकता है, ठीक है। तो बच्चों जब भी किसी वायर को तुम स्ट्रेच करोगे तो उसका रेजिस्टेंस लेंथ के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होता है। अब मुझे एक बात बताओ, लेंथ सर कितने टाइम्स हुई, तो लेंथ को तुमने एन टाइम्स कर दिया। बच्चों अगर लेंथ को एन टाइम्स कर दिया तो रेजिस्टेंस कितने टाइम्स हो जाएगा, उसका स्क्वायर टाइम्स, क्योंकि लेंथ का स्क्वायर करते हैं तब रेजिस्टेंस आता है। तो बेटा अगर लेंथ को तुमने एन टाइम्स कर दिया तो उसका रेजिस्टेंस एन स्क्वायर टाइम्स हो जाएगा। क्या बात है सर, मजा आ गया। यानी कि जो रेजिस्टेंस पहले आर था अब वो कितना हो जाएगा सर, जो रेजिस्टेंस पहले आर था अब वो एन स्क्वायर आर हो जाएगा। क्या बात समझ में आई? जो रेजिस्टेंस पहले आर था सर वो अब एन स्क्वायर आर हो जाएगा। कितने बच्चे यहां तक पहुंच गए हैं फटाफट बताओ। बहुत बढ़िया बेटा, थर्ड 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 देखते हैं बेटा। सर यहां तक तो हमें आ गया, इसके बाद अब बच्चों आगे इन्होंने बोला क्वेश्चन के अंदर, ठीक है, देख रहे हो बेटा इस क्वेश्चन के अंदर बहुत छोटे छोटे कॉन्सेप्ट है। तो एक कॉन्सेप्ट तो ये स्ट्रेचिंग वाला आ गया, आगे क्या बोला सर, इसको पांच इक्वल लेंथ के वायर में कट कर देते हैं तो इसके पांच बराबर टुकड़े कर दो। तो बच्चों एक बात बताओ, इस लंबे से वायर के पांच टुकड़े करेंगे अगर हम, यानी कि one two three four five, one two three four five, पांच टुकड़े कर दिए, तो हर एक टुकड़े का रेजिस्टेंस क्या आएगा भाई, रेजिस्टेंस कितना हो चुका है एन स्क्वायर आर, तो उसके पांच बराबर टुकड़े कर दिए तो हर एक का resistance N square R by पांच, इसका भी एन स्क्वायर आर बाय पांच, मतलब हर एक टुकड़े का एन स्क्वायर आर बाय पांच हो जाएगा। सही है। अच्छा सर बच्चों एक काम करो, थोड़ी देर के लिए इस एन स्क्वायर आर बाय पांच को are not मान लो, ताकि हमें बार बार ज्यादा लिखना ना पड़े। अब हमने क्या किया सर, उसको इस तरह से अरेंज कर दिया। यार तुम अगर ध्यान से देखो बच्चों, ध्यान से देखो, इसका रेजिस्टेंस are not, इसका रेजिस्टेंस are not, इसका रेजिस्टेंस are not, इसका रेजिस्टेंस are not, कुछ याद आ रहा है? कितने बच्चों को ये डायग्राम देख के कुछ याद आ रहा है बताओ भाई? कितने बच्चों को इस डायग्राम को देख के कुछ याद आ रहा है? कुछ ना कुछ तो याद आ रहा है बेटा। पीडीएफ कल के लेक्चर का अपलोड हो चुका है ऐप पर, है ना, आप देख लीजिएगा।
ठीक है, पीडीएफ कल के लेक्चर का अपलोड हो गया, देख लेना बेटा, सही है, और उसको अच्छे से पढ़ लेना। <clears throat> पहले मुझे एक बात बताओ, कितने बच्चों को डायग्राम देख के कुछ याद आ रहा है? सर कोई तो चीज थी, अगर दिस अपॉन दिस बराबर दिस अपॉन दिस हो जाए तो फिर ये होता है, क्या नाम था इसका, नाम क्या था, इसको क्या कहते थे बच्चों? इसको हम लोग बोलते थे Wheatstone bridge circuit, Wheatstone bridge circuit. बच्चों ध्यान से देखो, R naught by R naught one, इधर R naught by R naught one, और अगर रेजिस्टेंस का रेशियो सेम है तो बीच वाले रेजिस्टेंस से कोई करंट पास नहीं होगी, तो उसको हम रिमूव कर देंगे। बात समझ में आई? इसको हटा देंगे। सर जब हम इसको हटा देंगे तो सर्किट ऐसा बन जाएगा कि सर यहां पर रेजिस्टेंस are not, यहां रेजिस्टेंस are not, यहां रेजिस्टेंस are not, यहां रेजिस्टेंस are not, ऐसा। तो बेटा ये are not, ये are not, ये are not, ये are not. अब तो मुझे लगता है कुछ बचा ही नहीं क्वेश्चन में। यार एक बात बताओ, are not और are not किस में है सर? सीरीज में है, तो कितना हो गया सर? Two are not. फिर ये R naught R naught series में है बच्चों, इसका भी कितना हो गया? Two are not. फिर टू are not और टू are not parallel में है, तो आर इक्विवेलेंट बेटा कितना हो जाएगा? टू are not और टू are not parallel में, तो one by two plus one by two one, यानी कि are not आ जाएगा। और are not कितना बेटा? N square R by five, N square R by five, यानी कि बेटा थर्ड ऑप्शन है, थर्ड ऑप्शन। जिनका जिनका आंसर यही आ रहा है, आप समझ गए क्या करना है, मुझे बता दो कि आंसर यही आ रहा है। बिल्कुल बेटा, बिल्कुल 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 बिल्कुल, बहुत ही शानदार। आप देख रहे हो बच्चों, इस क्वेश्चन में सोचो यार कितने बढ़िया बढ़िया कॉन्सेप्ट लगे हैं। स्ट्रेच किया वो वाला कॉन्सेप्ट आ गया, वायर को कट किया तो हर एक का रेजिस्टेंस निकालने वाला कॉन्सेप्ट, फिर तुम्हें व्हीट स्टोन भी दिख रहा है तो फिर ये हटा के फिर इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस का भी इसी में कॉन्सेप्ट आ गया। आपसे चार से पांच कॉन्सेप्ट लग रहे हैं इसके अंदर। तो ये सेक्शन बी लायक क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, रिवीजन बढ़िया हो जाएगा इस तरह के क्वेश्चन से, है कि नहीं बच्चों? इस तरह के क्वेश्चन से आपका रिवीजन अच्छा हो जाएगा। बहुत बढ़िया बेटा, बहुत ही शानदार, हाँ हाँ बहुत बढ़िया। कितने बच्चों को आंसर यही लग रहा था कि थर्ड आएगा? बताओ भाई, कितने बच्चों का आंसर ये थर्ड आ रहा था? कितने लोगों को लग रहा था कि थर्ड आंसर आएगा आएगा आएगा? बहुत बढ़िया, बिल्कुल आग लगा रखी है, बरसात कर दी आग की एकदम। अगला जो क्वेश्चन आने वाला है ये मेटल की एक बहुत प्यारी प्रॉपर्टी है, उसका यूज करके है। मैं चाहता हूं कि जैसे ही तुम्हारे सामने क्वेश्चन आए, क्वेश्चन पढ़ो और मुझे ये जरूर बताओ कि सर मेटल की इसमें कौन सी प्रॉपर्टी लग रही है। कल मैंने आपको आइसोलेटेड मेटल की कुछ प्रॉपर्टीज बताई थी कि ऐसा होता है, ऐसा होता है, तो क्वेश्चन देख करके आपको बताना है कि कौन सी प्रॉपर्टी यहां पर यूज हो रही है। तो बच्चों जरा इस क्वेश्चन को ध्यान से देखो। बहुत बढ़िया बच्चों, एकदम आग बरसा रखी है, इसका मतलब कि आंसर एकदम सही आ रहे हैं, ठीक है।
बेटा जहां पर शॉर्ट ट्रिक लगनी होगी वहां पर जरूर बताएंगे, लेकिन अभी आप फोकस करो कॉन्सेप्ट पर, सही है बच्चों। यहां पर देखो, इस क्वेश्चन को ध्यान से देखो, ठीक है। जहां पर शॉर्ट ट्रिक आएगी वहां मैं जरूर बताऊंगा आपको, लेकिन शॉर्ट ट्रिक के चक्कर में आपके कॉन्सेप्ट मुझे खराब नहीं करने हैं, ठीक है। तो इसलिए पूरा फोकस चीजों को सीखने में लगाइए। बच्चों यहां पर देखो, ये कह रहे हैं एक अनचार्ज्ड सॉलिड कंडक्टिंग स्फीयर है। बच्चों यहां पर हमारे पास क्या है, अनचार्ज्ड सॉलिड कंडक्टिंग स्फीयर है, एक स्फीयर है, सॉलिड कंडक्टिंग स्फीयर है, ठीक है सर। इसकी रेडियस हमें दे रखी है आर है, है ना, आर रेडियस है। और बच्चों ये एक पार्टिकल जिस पर क्यू चार्ज है उससे डी डिस्टेंस पर रखा हुआ है। तो मैं बच्चों अलग से एक बार डायग्राम बना के आपको दिखा दे रहा हूं कि सर यहां पर हमारे पास चार्ज क्यू है, यहां पर बच्चों एक मेटल स्फीयर है, मेटल स्फीयर का जो सेंटर है, ठीक है, वहां से और इस चार्ज तक की डिस्टेंस है बेटा डी, जबकि इस मेटल स्फीयर की खुद की रेडियस है आर, ठीक है। अच्छा सर, आगे बोला गया है बच्चों यहां पर कि electric field at point P just inside the surface due to the induced charge appearing on the sphere. मतलब क्या है, ये कह रहे हैं कि इस स्फीयर पे जो चार्ज इंड्यूस होगा, ध्यान से सुनना, इस स्फीयर पे जो चार्ज इंड्यूस होगा उस चार्ज की वजह से यहां पर जो पॉइंट P है, मतलब ये तो सेंटर हो गया, यहां पर पॉइंट P, जो पॉइंट P वो जस्ट अंदर है, तो कह रहे हैं कि पॉइंट P पर इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी होगी इंड्यूस चार्ज की वजह से। सेक्शन बी का क्वेश्चन है बच्चों, ये क्वेश्चन आएगा तो सेक्शन बी में आएगा, ये क्वेश्चन अगर आएगा तो सेक्शन बी में आएगा। और बहुत एक प्यारी प्रॉपर्टी है, कितने बच्चों को याद है वो प्रॉपर्टी, बताइए बच्चों क्या प्रॉपर्टी थी, बताओ बच्चों क्या प्रॉपर्टी थी। मैंने आपको कल बताया था कि कहीं भी तुम्हें आइसोलेटेड मेटल मिल जाए तो बच्चों आइसोलेटेड मेटल के अंदर जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है वो जीरो होती है। क्या ये बात आपको याद है बेटा? ध्यान दो, इसमें आपसे ये नहीं पूछा है कि नेट इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है, पॉइंट टू बी नोटेड। हमसे ये नहीं पूछा है कि पॉइंट पी पर नेट इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है, हमसे पूछा है पॉइंट पी पर इलेक्ट्रिक फील्ड इंड्यूस चार्ज की वजह से क्या है। क्या बात समझ में आ रही है? कुछ लोग जल्दबाजी में जीरो पे टिक कर देंगे, लेकिन हमसे बच्चों ये नहीं पूछा है कि पॉइंट पी पर नेट इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है, हमसे पूछा है पॉइंट पी पर इलेक्ट्रिक फील्ड इंड्यूस चार्ज की वजह से क्या है, है ना। तो पहली बात बच्चों आपको याद होगा कि अगर आइसोलेटेड मेटल है, आइसोलेटेड मेटल है तो उसके अंदर net electric field sir zero होती है।
यानी कि पॉइंट पी पर नेट इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगी? जीरो। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, एकदम देख के आंसर आएगा यूं। सुनो बच्चों एक बात बताओ, पॉइंट पी पर इलेक्ट्रिक फील्ड दो लोगों की वजह से होगी, पहला इस पॉइंट चार्ज क्यू की वजह से और दूसरा इस सरफेस पर जो चार्ज इंड्यूस होगा उसकी वजह से। अरे होगी या नहीं होगी? और पॉइंट पी पर नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है, ये हमें पता है। जरा एक बात बताओ, पॉइंट चार्ज क्यू की वजह से पी पर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगी, उसके लिए तुम्हें डिस्टेंस चाहिए होगी, तो ये डिस्टेंस क्या होगी? डी माइनस आर. ये डिस्टेंस क्या होगी सर? D minus R. तो चार्ज क्यू की वजह से पॉइंट पी पर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या आएगी? ध्यान से देखो बेटा, तो चार्ज क्यू की वजह से पॉइंट पी पर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगी? तो आपको पता है चार्ज क्यू की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड बेटा इस डायरेक्शन में होगी, सही है। चार्ज क्यू की वजह से पॉइंट पी पर इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में होगी, और कितनी होगी सर? के क्यू बाय डिस्टेंस का स्क्वायर, के क्यू बाय डिस्टेंस का स्क्वायर। बेटा पॉइंट चार्ज की वजह से अगर इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है और नेट फील्ड तुम्हें पता है पॉइंट पी पर जीरो है, इसका मतलब बच्चों इस पर जो इंड्यूस चार्ज होगा उसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड किधर होगी? तो आप कहोगे कि स्फीयर पे जो चार्ज इंड्यूस है उसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड इधर होनी चाहिए। बताओ बच्चों, इंड्यूस की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड इधर होनी चाहिए, और आपको पता है बच्चों इस पॉइंट पर नेट फील्ड कितनी है सर? जीरो है। तो सबसे पहले डायरेक्शन देखो सर, जो इंड्यूस चार्ज की वजह से फील्ड है वो इस तरफ आ रही है। बच्चों इधर आने का मतलब क्या है? सी से पी की तरफ, अलोंग सीपी, पीसी मत कर देना, सीपी भाई इलेक्ट्रिक फील्ड इधर आ रही है, यानी कि बच्चों सी से पी की तरफ आ रही है, है ना। तो अलोंग सीपी, तो बच्चों जहां पर अलोंग पीसी लिखा है गलत है, अलोंग पीसी लिखा है गलत है, अलोंग सीपी लिखा है एक ही ऑप्शन है। और इंड्यूस फील्ड का मैग्नीट्यूड एग्जैक्ट इसके बराबर होना चाहिए, तभी तो कैंसिल होगा। तो हम क्या कहेंगे सर, इंड्यूस फील्ड का जो मैग्नीट्यूड है वो सीधे सीधे K Q upon D minus R का स्क्वायर होगा। अगर तुम मैग्नीट्यूड ना भी निकालो तो भी आंसर बता सकते हो। बात समझ में आ रही कैसे? भाई तुम्हें पता है बच्चों कि ये वाला चार्ज इधर की ओर फील्ड प्रोड्यूस करेगा, तो इंड्यूस चार्ज इधर की ओर फील्ड प्रोड्यूस करेगा, तो इंड्यूस चार्ज की फील्ड की डायरेक्शन है सी से पी की तरफ, तो एक ही ऑप्शन है जिसमें तुम्हें सी से पी की तरफ दिखाई दे रहा है, तो इसका आंसर बच्चों सेकंड आ जाएगा। बताइए कितने बच्चों का आंसर सेकंड आ रहा था? बेटा जो पॉइंट है ना वो अंदर लाई कर रहा है, इसी वजह से नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है। ठीक है, आपको पता है ना इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होती है अंदर, बाहर जीरो नहीं होती। तो पॉइंट जो है वो मेटल के अंदर लाई कर रहा है, इसीलिए वहां पर नेट इलेक्ट्रिक फील्ड हमें जीरो करनी है। क्या सभी को बात क्लियर है इस क्वेश्चन की? बताओ भाई कितने बच्चों को ये समझ में आ गया?
क्लियर है ये वाला क्वेश्चन? बता दीजिए फटाफट तो हम आगे बढ़ेंगे। जितने बच्चों को समझ में आ गया है चैट बॉक्स में बता दो कि भाई हाँ सर अब समझ में आ गया ये क्वेश्चन। तुम सिर्फ डायरेक्शन देख के आंसर बता सकते थे, फिर भी मैंने पूरा सॉल्व कराया कि अगर मैग्नीट्यूड भी आ जाए तो कैसे करोगे। सीधी सी बात है, पॉइंट चार्ज की वजह से यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है तो इंड्यूस चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड इधर होगी और नेट इसका जीरो होगा। तो तुमसे अगर नेट फील्ड पूछता तो आंसर जीरो था, लेकिन उसने पूछा इंड्यूस चार्ज की वजह से फील्ड क्या है, तो उसको हम बच्चों ऐसे बताएंगे, ठीक है, ताकि पॉइंट चार्ज की फील्ड को इंड्यूस चार्ज की फील्ड कैंसिल कर दे और नेट फील्ड यहां पर जीरो हो जाए। चलो भाई बहुत बढ़िया, कोई बात नहीं बेटा, कोई बात नहीं, अगर किसी का आंसर गलत भी आ रहा है तो परेशान नहीं होना है, ठीक है। आपको अब समझ में आ गया कि नहीं बताओ, क्या सभी बच्चों को ये वाला क्वेश्चन समझ में आ गया है? बताओ भाई, क्या सभी को ये क्वेश्चन समझ में आ गया है? बताओ। कह रहे सर डराओ मत हमें, समझ में आ गया हमें। <clears throat> ये सेक्शन बी वाला क्वेश्चन है बेटा, सेक्शन बी में आएगा, ए में नहीं आएगा ये, ये सेक्शन बी में आएगा, आएगा तो सेक्शन बी में आएगा। क्या बात सबको समझ में? देखो मेटल की मैंने कहा था ना बहुत बढ़िया प्रॉपर्टी का यूज कराएंगे, वो ये वाला क्वेश्चन है, ठीक है। चलो भाई अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, पढ़ो जल्दी से क्वेश्चन, पढ़ लो बेटा, पूरा क्वेश्चन पढ़ लो, देखो क्या पूछा है इसमें, पढ़ लो बेटा, पढ़ लो, कोई बात नहीं बेटा, किसी का अगर गलत भी हो गया, अब समझ में आ गया कि नहीं, चैट बॉक्स में फटाफट बता दो, क्या सबको वो वाला क्वेश्चन अब समझ में आ गया? बच्चों इस क्वेश्चन में कहा गया है कि एक इलेक्ट्रिक डाइपोल है, इसको हमने इलेक्ट्रिक फील्ड में रख दिया है, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है ई, कह रहे कि डाइपोल मोमेंट है पी, मोमेंट ऑफ इनर्शिया है आई, कह रहे डाइपोल को थोड़ा सा डिस्टर्ब कर देते हैं इक्विलिब्रियम से, तो एंगुलर फ्रीक्वेंसी क्या होगी? बच्चों हमसे एंगुलर फ्रीक्वेंसी पूछा है, एंगुलर फ्रीक्वेंसी तुम्हें याद है ओमेगा से रिप्रेजेंट करते थे, हमसे पूछा है सर एंगुलर फ्रीक्वेंसी क्या है, यानी कि हमसे बेटा ओमेगा की वैल्यू पूछी जा रही है, ओमेगा बताना है क्या होगा, ठीक है, ओमेगा बताना है। बहुत बढ़िया बच्चों, ओमेगा बताना, बताओ ओमेगा कैसे आएगा। मुझे लगता है ये तो सभी लोग सॉल्व कर ले जाएंगे। कल मैंने कई बार आपको बताया, कई जगह पर बताया कि बेटा कभी भी तुम्हें डाइपोल दिया हो इलेक्ट्रिक फील्ड में, जब वो ऑसिलेट करता है तो उसका टाइम पीरियड क्या होता है, ठीक है। जितने बच्चों को लगता है कि टाइम पीरियड यही है वो चैट बॉक्स में आग लगा दो। Two pi root I upon P, कितने लोगों को ये फॉर्मूला याद था? सबसे बड़ी बात तो ये है, कितने लोगों को फॉर्मूला ये याद है, T बराबर two pi root I upon P.
ठीक है। और अगर तुम्हें टाइम पीरियड पता है तो भाई ओमेगा निकालना कोई बड़ी बात थोड़ी ना है। भाई टाइम पीरियड होता है वन अपॉन फ्रीक्वेंसी और यही टाइम पीरियड होता है टू पाई बाय ओमेगा। ये चीज याद रखो, टाइम पीरियड होता है बेटा वन अपॉन फ्रीक्वेंसी और यही टाइम पीरियड होता है टू पाई बाय ओमेगा। ठीक है, बात समझ में आ गई। तो टाइम पीरियड होता है वन अपॉन फ्रीक्वेंसी या टाइम पीरियड को लिख सकते हो टू पाई बाय ओमेगा। तो बच्चों अगर यहां से ओमेगा निकालना हो तो ओमेगा क्या आ जाएगा, टू पाई बाय टी। क्या आ जाएगा sir, two pi by T. तो ऊपर हो गया टू पाई, टी की जगह क्या लिखोगे, two pi square root of I upon PE. तो बेटा टू पाई से टू पाई गया, क्या आ गया बताओ, ये आ गया सर पीई अपॉन आई और इसका स्क्वायर रूट है। तो सर ये ऑप्शन तो हमें दिख रहा है PE upon I, PE upon I और उसकी पावर वन बाई टू। कितने बच्चों का आंसर यही आ रहा है फर्स्ट, फटाफट बताओ बच्चों। अच्छा इसमें जल्दबाजी मत करना, कई बार होता है फ्रीक्वेंसी पूछी है टाइम पीरियड बताया है, टाइम पीरियड पूछा है ओमेगा निकाला है, तो यहां केयरफुली पढ़ लेना क्वेश्चन। आपसे पूछा था एंगुलर फ्रीक्वेंसी क्या होगी, यानी कि ओमेगा की वैल्यू पूछी गई थी। कितने बच्चों का आंसर यही आ रहा है बताओ फटाफट, फटाफट बताओ बच्चों। कितने लोग ये क्वेश्चन सॉल्व खुद से कर लेते, कितने लोग ये क्वेश्चन ढंग से सॉल्व कर लेते बताओ भाई। कितने लोग ये क्वेश्चन खुद से भी सॉल्व कर सकते थे, कर सकते थे ना बताओ भाई, है ना। बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया। चलो भाई आगे बढ़ते हैं सर। बच्चों अगला जो क्वेश्चन आपके सामने आने वाला है वो है कैपेसिटर के लिए इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस फाइंड करने का, ठीक है। चलो भाई शुरू हो जाते हैं। सर यहां पर हमें क्या दे रखा है बच्चों, इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस हमें फाइंड करनी है, वो भी ए और बी के बीच में। ए और बी के बीच में बच्चों हमें इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस फाइंड करनी है। आपको याद होगा सर कि जब कैपेसिटर बच्चों सीरीज में होते हैं तो हम लगाते हैं one upon C one plus one upon C two, है ना, ये होता है बेटा वन अपॉन सी इक्विवेलेंट। जब कैपेसिटर बच्चों आपको पैरेलल में दिए जाते हैं, याद करो याद करो याद करो, तो सी इक्विवेलेंट क्या होता था बेटा, C one plus C two, है ना, ये याद रहेगा, छोटी छोटी बातें हैं। अच्छा सर, तो सर एक बात बताइए बच्चों, यहां पर ध्यान से देखो, बताओ टेन और टेन ये किसमें है सर, सीरीज में है। बच्चों बताओ टेन और टेन। अच्छा तुम्हें एक शॉर्टकट भी बता दें, अगर कभी तुम्हें सी और सी सीरीज में दिए जाए तो इनका इक्विवेलेंट होगा बच्चों सी बाय टू। अगर सी और सी सीरीज में दिए जाए तो इनका इक्विवेलेंट क्या होगा बेटा, सी बाय टू। इसी तरीके से बच्चों अगर सी और सी आपको इस तरीके से पैरेलल में दिए जाए तो इनका इक्विवेलेंट होगा टू सी, क्योंकि डायरेक्ट जुड़ जाएगा तो टू सी हो जाएगा।
अगर सी और सी सीरीज में तो आधा कर दिया सी बाय टू, अगर सी और सी पैरेलल में तो जोड़ दिया टू सी। अब यहां पर देखो बेटा, ये क्वेश्चन फटाफट सॉल्व करेंगे सर, फटाफट क्वेश्चन सॉल्व बेटा खुद से जरूर करो, ऐसे देखते मत रहना स्क्रीन, खुद से भी सॉल्व करना है। तो जरा मुझे एक बात बताओ सर, टेन और टेन सीरीज में है और सीरीज में हो जाता है सी बाई टू, यानी कि सर टेन और टेन का यहां पर कितना हो गया सर, फाइव माइक्रोकुलम, है ना, ये पॉइंट ए है, इसका हो गया बेटा फाइव माइक्रोकुलम। अगर आप नीचे देखो यहां पर तो ये भी कितना हो गया फाइव माइक्रो, सॉरी फाइव माइक्रोफेरेड, तो फाइव माइक्रोफेरेड ऊपर फाइव माइक्रोफेरेड नीचे। सर अगर बीच में देखें तो क्या है सर, फिफ्टीन माइक्रोफेरेड। बच्चों एक बात बताओ, इधर कितना है थ्री माइक्रोफेरेड। अच्छा अब इधर आ जाओ सर, ये जो सिक्स और सिक्स है ये सर सीरीज में है, सिक्स और सिक्स सीरीज में, बताओ सी और सी सीरीज में तो कितना आएगा सी बाय टू, तो छह और छह का छह बाय टू यानी थ्री आ जाएगा। तो यहां पर अगर आप देखो तो बच्चों यहां पर ये कितना हो जाएगा सर थ्री माइक्रोफेरेड, और बच्चों ये हो गया। कितने बच्चों को फिर से कुछ याद आ रहा है? याद आ रहा है, कुछ याद आ रहा है बच्चों बताओ, इसको देख के तुम्हें कुछ याद आ रहा है? कुछ याद आ रहा है बताओ इसको देख करके, दिस अपॉन दिस बराबर दिस अपॉन दिस, कुछ याद आ रहा है बताओ? कौन सा <coughs> कौन सा कैपेसिटर होगा जिसपे कोई चार्ज नहीं होगा, कौन सा कैपेसिटर होगा जिसको हम यहां से हटा सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं, फटाफट बताओ बच्चों, ठीक है बताओ बच्चों फटाफट, कौन सा कैपेसिटर होगा जिसको हम यहां से हटा सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं? सर बिल्कुल, ये तो बहुत छोटी सी बात है सर, फाइव डिवाइडेड बाय फाइव बराबर थ्री डिवाइडेड बाय थ्री, यानी कि आप कह सकते हो C one by C two बराबर C three by C four. अगर कैपेसिटेंस का रेशियो दोनों तरफ बराबर है तो बेटा इस वाले को तुम हटा सकते हो, इस पर कोई चार्ज नहीं जाएगा, ठीक है। अब इसको हटा दिया तो सर ऊपर क्या आ गया बेटा फाइव और थ्री, फिर नीचे भी क्या आ गया सर सेम फाइव और थ्री। अब बच्चों इसको सॉल्व करना है तो बहुत आसान है सर, फाइव और थ्री का कैसे निकालेंगे, तो बेटा फाइव और थ्री का कर लो, तो ऐसे कर लो one by five plus one by three, तो बेटा नीचे आपने फिफ्टीन ले लिया, ठीक है, तो यहां पर आ गया थ्री और यहां पर आ गया फाइव, तो बच्चों ये कितना हो गया एट बाय फिफ्टीन, लेकिन ये वन बाय सी इक्विवेलेंट है तो सी इक्विवेलेंट इसका उल्टा यानी कि फिफ्टीन बाय एट हो जाएगा। अरे भाई यही तो होगा, तो फिफ्टीन बाय एट आ रहा है इसका रिजल्टेंट, तो मतलब क्या है सर कि ऊपर भी फिफ्टीन बाय एट है और नीचे भी फिफ्टीन बाय एट है, तो बच्चों फिफ्टीन बाय एट और फिफ्टीन बाय एट, तो अगर पैरेलल में तो डायरेक्ट जुड़ जाएंगे, तो सर यहां पर कितना हो जाएगा fifteen by eight plus fifteen by eight, यानी ये आ जाएगा फिफ्टीन बाय फोर, ठीक है। बताओ भाई क्या आंसर आएगा, फटाफट बताइए, Fifteen by four, fifteen by four, fifteen by four. बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया, सभी के आंसर सही हैं। जिनके जिनके आंसर सही है चैट बॉक्स में आग लगा दो, मुझे पता चल जाए कि हाँ भाई इतने बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर खुद से फाइंड कर सकते थे, एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन आता तो आपसे गलत ना होता। ठीक है, देख लो बच्चों एक बार अच्छे से पूरा, जिनका जिनका आंसर सही है मुझे बता दो फटाफट, जिनका जिनका आंसर सही है फटाफट बता दो, फटाफट बता दो, जिनका आंसर सही है बता दो अच्छे से कि सर हाँ हमारा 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 आंसर सही है। ठीक है, क्लियर है, सभी का यही आंसर आ रहा है। बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। तो बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ चला जाए, अगले क्वेश्चन की तरफ चला जाए। बहुत बढ़िया सर, सर मजा आ गया। तो बेटा इस तरह से छोटी छोटी चीजें अगर पकड़ के चलेंगे तो हम बहुत अच्छा कर ले जाएंगे। ठीक है, अब बच्चों अगला क्वेश्चन देखो, आ जाओ बेटा अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन बच्चों यहां पर आपके सामने है, ध्यान से देखिएगा। एक ये बैटरी है, एक ये बैटरी है और एक यहां पर रेजिस्टेंस है आर। मैं आपको क्वेश्चन समझा देता हूं क्या है बच्चों। मेन बात यहां पर यह है कि potential difference of cell A is zero. यहां पर बोला गया है बच्चों, मैं आपको बताऊं, एक सेल तो आपको ये दिख रहा होगा, एक सेल तो बच्चों आपको ये दिखाई दे रहा है और एक सेल आपको ये दिखाई दे रहा है, है ना। तो हमसे बोला है कि जो बेटा सेल ए है उसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस जीरो है। सेल ए के अक्रॉस बच्चों पोटेंशियल डिफरेंस कितना है, जीरो है। तो हमसे ये पूछा गया है कि रेजिस्टेंस आर की वैल्यू क्या होगी, ये वाले रेजिस्टेंस आर की वैल्यू क्या होगी। बहुत मजेदार क्वेश्चन है, चलो याद करो बेटा। कल मैंने आपको दो चीजें बताई थी, उसमें से एक कॉन्सेप्ट लगेगा। क्या बच्चों, अगर किसी बैटरी, ध्यान से सुनना, अगर किसी बैटरी का जो ईएमएफ है अगर उसी डायरेक्शन में उसमें करंट फ्लो कराते हो तो बेटा पोटेंशियल डिफरेंस आता था E माइनस I R. जितने बच्चों को याद है मुझे बता दो, कितने बच्चों को ये वाला तरीका याद है जो मैंने कल बताया था कि अगर ईएमएफ और करंट सेम डायरेक्शन में है तो पोटेंशियल डिफरेंस बच्चों होता था E माइनस I R. कितने लोगों को याद है कल वाला, कल ये वाला कॉन्सेप्ट बताया था बेटा, कितने लोगों को याद है बताओ फटाफट। तो पोटेंशियल डिफरेंस होता है बेटा E माइनस I R, कब, जब ईएमएफ और करंट दोनों सेम डायरेक्शन में होते हैं। अब सर ये क्यों बता रहे हो बच्चों, सोचो, अगर इन्होंने बोला है कि जो पहला सेल है उसका पोटेंशियल डिफरेंस जीरो है, तो जीरो तभी हो सकता है जब E माइनस I R हो। E प्लस I R तो कभी जीरो हो नहीं सकता क्योंकि जुड़ रहे हैं दोनों, E माइनस I R he zero हो सकता है। तो अब ध्यान से सुनना, इसका मतलब बच्चों ये हो गया कि इसमें जो करंट है वो ऐसे चल रही होगी, ऐसे चल रही होगी, ऐसे चल रही होगी, ऐसे चल रही होगी, करंट बच्चों ऐसे चल रही होगी, ईएमएफ की डायरेक्शन में चल रही होगी। अब इन्होंने क्या बोला सर, पहली बैटरी के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस जीरो है। तो बच्चों एक बात बताओ, पहली बैटरी के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना आएगा सर? तो पहली बैटरी के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस जीरो है, तो बच्चों क्या लिखेंगे, E one minus I R one बराबर जीरो। तो बेटा E1 कितना है, 1.5 रख दो यहां पर, माइनस आई, और R1 कितना है बेटा 3। तो यहां से अगर आप देखो तो I की वैल्यू बच्चों आ गई वन बाय टू एम्पियर। भाई 1.5 बाई थ्री करोगे तो वन बाय टू एम्पियर आएगी, मतलब वन बाय टू एम्पियर की करंट बच्चों इस सर्किट में फ्लो हो रही है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से सुनना। तो बेटा हाफ एम्पियर की करंट इस सर्किट में फ्लो हो रही है। अब बच्चों एक बात बताओ, इस सर्किट को ध्यान से देखो, वापस से मैं ड्रॉ कर रहा हूं। एक तो ये बैटरी है, फिर एक ये बैटरी है, और बच्चों यहां पर आपको एक रेजिस्टेंस मिल रहा है आर। अच्छा, इस बैटरी के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना है सर? जीरो है। इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस जीरो है। इसकी बात करें तो ये टू वोल्ट है, वन ओम ये है, आर ये है, और करंट बच्चों इस सर्किट में कितनी फ्लो हो रही है, तो करंट अभी हम निकाल चुके हैं हाफ एम्पियर, ये निकल चुकी है। बहुत ध्यान से सुनना बच्चों, अगर आप ध्यान से देखो तो इस बैटरी के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस जीरो है, तो इसको तो गायब कर दो, जब पोटेंशियल डिफरेंस ही जीरो है तो इस बैटरी को ऐसे छिपा दो, कोई मतलब नहीं इसका, क्योंकि पोटेंशियल डिफरेंस जीरो है। अब मुझे एक बात बताओ, इस सर्किट में बच्चों जो करंट यहां पर चल रही है वो करंट ध्यान से देखो तो सर करंट क्या होती है, करंट होती है बच्चों net EMF upon equivalent resistance. बहुत ध्यान से देखना बच्चों, इस सर्किट में अगर आप देखो तो ये तो वैसे ही पोटेंशियल डिफरेंस जीरो हो गया, इसको तो हटा दो। इस पूरे सर्किट में घूम जाओ तो ईएमएफ के नाम पे हमारे पास टू वोल्ट का सेल है, तो दो वोल्ट तो यहां पर हो गया बेटा। अच्छा, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस क्या होगा, तो बेटा एक रेजिस्टेंस यहां आर है और इसी के साथ सीरीज में वन ओम है, तो यहां पर लिख देंगे बेटा आर प्लस वन ओम, क्योंकि इसका पोटेंशियल डिफरेंस तो जीरो है तो इसको तो हमें लिखना ही नहीं है। जो करंट है उसमें two divided by R plus ये। बच्चों करंट कितनी है, वन बाई टू, तो एक काम करो करंट की जगह बेटा लिख दो वन बाई टू और यहां आ जाएगा two upon R plus one. फटाफट मुझे सॉल्व करके आर की वैल्यू बताओ बच्चों, सॉल्व करो फटाफट, आर की वैल्यू बताओ। तो सर आर प्लस वन बराबर फोर, सर आर बराबर थ्री, यानी कि हमारा आंसर जाएगा सर थ्री ओम। कितने बच्चों का फर्स्ट आंसर आ रहा है बताओ भाई, कितने बच्चों का फर्स्ट ऑप्शन एकदम सही है, मतलब यही आ रहा है, फर्स्ट ऑप्शन आ रहा है।
आ गया? ए ऑप्शन आ रहा है सभी का? जिनका जिनका ये ऑप्शन आ रहा है आपको पता है क्या करना है भाई, मुझे भी पता चलना चाहिए ना कि हमारे बच्चे कितना मेहनत कर रहे हैं, लगे पड़े एकदम, एक एक आंसर सही आ रहा है। बेटा ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, अगेन सेक्शन बी का क्वेश्चन, ठीक है, सेक्शन बी का क्वेश्चन, बढ़िया क्वेश्चन है बेटा ये। और नीट में पहले भी इस तरह के क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं जिसमें वो बोलते थे कि किसी एक बैटरी के क्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस वो जीरो कर देते थे। तो अगर एक बैटरी के क्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस जीरो है तो E माइनस I R को जीरो के बराबर कर देना, वहां से तुम्हें करंट मिल जाएगी। सभी को क्लियर हो गया? बताओ भाई, आगे बढ़ सकते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बोलो भाई, आगे बढ़े? सही चल रहा है सब? एनर्जी बनी हुई है? बताओ भाई। बेटा ढंग से अगर फॉलो कर लिया ना, और तुम कर भी रहे हो, सबसे अच्छी बात है, देखो साथ साथ तो तुम कर ले जाओगे मेरे, मतलब सेशन में साथ साथ मेहनत करते रहे तो अच्छा कर ले जाओगे, बढ़िया रिजल्ट निकालोगे। सही है, बहुत बढ़िया। तो सर आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं सर अगले क्वेश्चन की तरफ। बच्चों बहुत ही important, very very important question, very very important question. Question बच्चों एक बार रीड कर लीजिए सभी लोग। क्वेश्चन में कह रहा है कि एक लॉन्ग सिलेंड्रिकल वायर है जिस पर पॉजिटिव चार्ज है, और बच्चों चार्ज डेंसिटी यहां पर आपको दे रखी है लैम्डा। तो यहां पर अगर आप देखो तो एक लाइन चार्ज आपको दे रखा है और इस पर बच्चों पॉजिटिव चार्ज यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो पॉजिटिव चार्ज यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है लैम्डा। क्या ये सबको समझ में आ गया? Infinitely long line charge. आगे बोला है बेटा एक इलेक्ट्रॉन है जो सर्कुलर पाथ में रिवॉल्व कर रहा है जिसकी रेडियस है आर। ध्यान से सुनना बच्चों, यहां पर अगर आप देखो तो एक इलेक्ट्रॉन है जो सर्कुलर पाथ में रिवॉल्व कर रहा है। चलो भाई ऐसे रिवॉल्व करा दिया। तो इलेक्ट्रॉन जो है बच्चों आपको पता है उस पर नेगेटिव चार्ज होता है, उसका कुछ मास होता है, और ये बच्चों लगातार ऐसे रिवॉल्व कर रहा है। कह रहे हैं कि जिस स्पीड से ये रिवॉल्व कर रहा है, ठीक है, और जो रेडियस है सर्कल की, उनमें क्या रिलेशन होगा, मतलब स्पीड जो होगी वो आर के साथ कैसे कैसे वेरी कर रही होगी। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है बच्चों, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। मैं क्वेश्चन आपसे पूछता हूं, पहले उसका आंसर मुझे दो। क्वेश्चन क्या है बच्चों, अगर आपके पास लैम्डा का एक लाइन चार्ज है तो उसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होती थी? फटाफट बच्चों मुझे आंसर बताओ, चैट बॉक्स पूरा भर जाना चाहिए इस फॉर्मूले से। अगर आपको लैम्डा का लाइन चार्ज दिया है तो उसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होती थी? अगर इनफाइनाइट लेंथ का, अगर बच्चों इनफाइनाइट लेंथ का एक लैम्डा का लाइन चार्ज आपको दिया है तो आर डिस्टेंस पर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होती थी? सबसे पहले तो मुझे उसका आंसर बताओ।
आर डिस्टेंस पर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होती थी बताओ भाई, क्योंकि बिना उसके हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे। तो अगर आपको एक लाइन चार्ज दे रखा है इनफाइनाइट लेंथ का, तो उसकी वजह से बेटा आर डिस्टेंस पर एक इलेक्ट्रिक फील्ड होती थी, है ना। तो सर क्या होती थी बेटा, इलेक्ट्रिक फील्ड होती थी, याद करो टू के लैम्डा बाय आर। जितने बच्चों को यही फॉर्मूला याद है, एग्जैक्ट यही अगर आपको याद आ रहा है तो चैट बॉक्स एकदम भर देना अच्छे से। कितने लोगों को लग रहा है कि सर यही फॉर्मूला हम बताने वाले थे? कितने लोगों को लग रहा है ये फॉर्मूला हमें याद था कि अगर लैम्डा का लाइन चार्ज आपको इनफाइनाइट लेंथ का दे रखा है तो उसकी वजह से आर डिस्टेंस पर बच्चों इलेक्ट्रिक फील्ड होगी टू के लैम्डा बाय आर. ठीक है भाई, अरे बोलो भाई, याद आ गया ये, है ना, टू के लैम्डा बाय आर। कल बताया था आपको कि अगर इनफाइनाइट लेंथ का लाइन चार्ज आपको दिया है तो electric field two K lambda by R होगी। अब सर इलेक्ट्रिक फील्ड का यूज क्या है? देखो बच्चों, आपको पता है कि ये वाला जो लाइन चार्ज है वो इसको अट्रैक्ट कर रहा होगा किसी फोर्स एफ से, ठीक है। और बच्चों आपको पता है कि अगर कोई पार्टिकल सर्कल पे घूम रहा है तो उसको एक एक्सेलरेशन चाहिए होता है टुवर्ड द सेंटर, जिसको बोलते हैं सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। तो कोई भी चार्ज बच्चों अगर सर्कुलर मोशन कर रहा है तो उसका एक एक्सेलरेशन होता है टुवर्ड द सेंटर एसी, ठीक है, एसी। तो बच्चों यहां पर हम क्या बोलेंगे, फोर्स बराबर mass into acceleration. Sir force क्या होगा? फोर्स होता है बेटा चार्ज इनटू इलेक्ट्रिक फील्ड, है ना। और एक्सेलरेशन क्या होता है sir, V square by R. Centripetal acceleration होता है बेटा वी स्क्वायर बाय आर. अब तुम लोग एक काम करो, इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू तुम्हें पता है, इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू यहां रख दो, तुम्हें अपने आप वी और आर में रिलेशन मिल जाएगा। चलो बेटा रख करके बताओ क्या आएगा। बहुत बढ़िया बेटा, two K lambda by R, two K lambda by R, बहुत बढ़िया। करो बेटा सॉल्व इसको, ठीक है, इसको सॉल्व करो भाई अच्छे से, मुझे आंसर चाहिए बेटा, फटाफट फटाफट आंसर बताओ क्या आएगा। तो सर इलेक्ट्रिक फील्ड जैसे ही हम रखेंगे तो चार्ज तो जो भी हो, इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है, two K lambda by R, ठीक है, और यहां पर क्या है sir, M V square by R. तो बच्चों एक चीज आपको दिखाई दे रही है, बच्चों यहां पर एक चीज दिखाई दे रही है, आर से आर कैंसिल हो गया, अह आर तो सर गया, अब क्या करें सर? बेटा इलेक्ट्रिक फील्ड में भी वन बाय आर है, इधर भी वन बाय आर है, आर से आर तो निपट गया। अब जब आर बचा ही नहीं तो बेटा जो स्पीड है वो तो इंडिपेंडेंट हो गई ना आर से। बताओ भाई, जो स्पीड है वो तो आर से, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, आर से आर कैंसिल हो गया तो स्पीड अब आर पर डिपेंड नहीं करेगी। तो सर आर की पावर जीरो, आर की पावर जीरो, ठीक है, बात समझ में आ गई क्या सभी को? बोलो भाई, क्लियर है? तो सर यहां पर अगर आप देखो तो v जो है वो r से इंडिपेंडेंट है, यानी कि इसका फर्स्ट ऑप्शन बेटा जाएगा। क्या जाएगा सर? First option. कितने बच्चों का आंसर फर्स्ट ऑप्शन आ गया है, फटाफट बताओ। कितने बच्चों का आंसर फर्स्ट ऑप्शन आ गया है, समझ में आ गया है, फटाफट बताइए। बेटा ऐप पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी, है ना, जिनको भी पीडीएफ अभी नहीं मिली है ऐप डाउनलोड कर लो, वहां पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। ठीक है, लेक्चर की भी पीडीएफ मिल जाएगी और जो ये आज अभी पढ़ाएंगे इसकी भी पीडीएफ आपको मिल जाएगी। ठीक है, क्लियर है क्या सभी को आ गया आंसर? बताओ भाई, क्या सभी को ये क्लियर हो गया ढंग से? अब इसमें कोई डाउट तो नहीं रह गया है, है ना? बहुत बढ़िया, जितने लोगों को समझ में आ गया फटाफट बेटा आग लगा दो, फटाफट आग लगा दो, पता चल जाएगी हाँ सर अब कोई दिक्कत नहीं है, आ गया ये समझ में। फिर अगले क्वेश्चन पर चलना है बेटा, अगला क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है अगला क्वेश्चन। चलो भाई, सभी को समझ में आ गया? अच्छा क्वेश्चन था, है ना? हाँ सर, तो बेटा ऐसे ही खूब मेहनत करते चलो। नहीं बेटा याद याद कुछ नहीं रखना है, बस तुम्हें तरीका समझना है, ठीक है। इसका तरीका समझ लो क्या है कि भाई इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड में भी वन बाई are आ रहा है और एक्सेलरेशन में भी वी स्क्वायर बाई are आ रहा है, आर से आर कैंसिल हो गया, यानी कि बेटा जो वी है वो आर पर डिपेंड नहीं कर रहा है, ठीक है, ठीक है भाई, बात समझ में आ गई? हाँ, तो ये बेटा ये सेक्शन बी लेवल के क्वेश्चन है, ठीक है। अब बेटा अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, पढ़ लो बेटा क्वेश्चन, पूरा क्वेश्चन पढ़ लो बच्चों। यहां पर हमें बोला गया है कि डायामैग्नेटिक मटेरियल की बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं? डायामैग्नेटिक मटेरियल की बात कर रहे हैं। तो उसके लिए बेटा जो मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी होती है वो टेम्परेचर के साथ कैसे वेरी करेगी, बताओ इनमें से कौन सा आंसर सही है? फटाफट आंसर दो बच्चों, फटाफट आंसर दीजिए। चलो भाई बहुत बढ़िया, नहीं ये तो बहुत अच्छी बात है कि आपको कल वाला लेक्चर इतना पसंद आया, ठीक है। आप बस अच्छे से बेटा पढ़ाई करो, खूब बढ़िया से रिवीजन करो, ठीक है, बिल्कुल आखिरी दिन तक आपका साथ दिया जाएगा, ठीक है, सभी लोग पूरी ताकत से लगेंगे।
बताओ भाई इसका आंसर बताओ, फटाफट बताओ बच्चों। बिल्कुल सर, यार एक बात बताओ, कल मैंने आपको बताया था कि जो डायामैग्नेटिक सब्सटेंस होते हैं बच्चों, जो डायामैग्नेटिक सब्सटेंस होते हैं, ठीक है, जो डायामैग्नेटिक सब्सटेंस होते हैं उनके लिए बेटा जो मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी होती है वो नेगेटिव होती है। कितने लोगों को ये याद है बेटा? डायमैग्नेटिक सब्सटेंस की जो ससेप्टिबिलिटी होती है वो नेगेटिव होती है, है ना, नेगेटिव होती है। और मैं आपको बताऊं, जब वो नेगेटिव है तो सर नेगेटिव का मतलब ये हो नहीं सकता, ये हो नहीं सकता, ये हो नहीं सकता, क्योंकि इन सब में तुमने पॉजिटिव दिखा रखा है, तो नेगेटिव ससेप्टिबिलिटी होती है। और बेटा ग्राफ कैसा आता है? ऐसा आता है, टेम्परेचर चेंज करने पर ये चेंज नहीं होती है और नेगेटिव में रहती है, यानी कि बेटा फर्स्ट ऑप्शन इसका सही है। इंपॉर्टेंट है बच्चों, क्वेश्चन पूछा जा सकता है ये, मतलब मुझे ऐसा लगता है पैरामैग्नेटिक, डायमैग्नेटिक, फेरोमैग्नेटिक, इनमें से कोई ना कोई आपको मिल सकता है क्वेश्चन, ठीक है ना। हाँ बेटा बिल्कुल, बच्चा कह रहा है सर थर्ड वाला फेरो के लिए, बिल्कुल सही है बेटा, बिल्कुल सही है, फेरो के लिए थर्ड वाला। लेकिन आपसे बच्चों यहां पर पूछा था डायमैग्नेटिक सब्सटेंस के लिए क्या होगा, तो सर डायमैग्नेटिक सब्सटेंस के लिए जो ससेप्टिबिलिटी होती है वो नेगेटिव होती है और टेम्परेचर के साथ चेंज नहीं होती है, मतलब कि जो काई है वो नेगेटिव के साथ साथ कांस्टेंट है, मतलब कि वो टेम्परेचर के साथ चेंज नहीं होता है। क्या बात समझ में आ गई यहां तक? यार कितनी मेहनत कर रहे हो आप लोग, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत ही शानदार, सही है, क्लियर हो गया? हाँ सर क्लियर हो गया, समझ में आ गया। अब अगला क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना बेटा, थ्योरेटिकल क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़िएगा। सर बोला गया है यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है, तो बच्चों यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड कैसी होती है? ऐसी होती है सर, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है, तो बेटा यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड दे रखी है। अब एक एक ऑप्शन बच्चों रीड करेंगे और उसको समझेंगे कि वो सही है कि गलत है। बच्चों पहला पॉइंट लिखा है ऑल पॉइंट्स, पहला ऑप्शन है all points are at same potential. कितने बच्चों को लगता है ये सही है, कितने को लगता है गलत है? फटाफट बेटा चैट बॉक्स में भर दो। अगर आपको लग रहा है सही तो आप करेक्ट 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 लिख दो, अगर आपको लग रहा है गलत है तो रॉन्ग लिख दो। कह रहे हैं कि all points are at same potential, मतलब यहां जितने भी पॉइंट्स होंगे वो सब सेम पोटेंशियल पर होंगे। कितने लोगों को लग रहा है ये सही है, कितने लोगों को लग रहा है गलत है? फटाफट बताओ बच्चों। इसमें बोला है ऑल पॉइंट्स, पहला ऑप्शन है all points are at same potential. मैं देखना चाहता हूं कि बच्चे किस तरह से सोच रहे हैं, इसमें क्या बता रहे हैं, बताओ भाई। पहला है बेटा all points are at same potential, फटाफट बताओ कितने लोगों को लग रहा है सही है। All points are at same potential, कितने लोगों को लग रहा है ये बिल्कुल सही है और कितने लोगों को लग रहा है ये गलत है? All points are at same potential, सही है गलत है? पहले का आंसर बताओ बेटा। पहला मैंने पूछा कि all points are at same potential, यार हो ही नहीं सकता। कल मैंने आपको बताया था कि जब तुम फील्ड की डायरेक्शन में चलते हो तो पोटेंशियल डिक्रीज होता है। तो बच्चों जरा सोचो, मान लो अगर मैं यहीं पर एक पॉइंट ले लूं ए, यहां पर एक पॉइंट ले लूं बी, तो अगर मैं फील्ड की डायरेक्शन में चलूंगा तो पोटेंशियल डिक्रीज होगा, यानी कि बेटा जो वीबी होगा वो वीए से कम होगा, तो सेम पोटेंशियल पे तो नहीं है सारे पॉइंट्स, यानी कि पहला तो बेटा गलत हो गया, पहला तो गलत है। अच्छा दूसरा क्या है बेटा? दूसरा है no two points can have the same potential. कह रहे हैं कि कोई भी दो पॉइंट ऐसे नहीं हो सकते जिन पर पोटेंशियल सेम हो। यार ये भी गलत है। तुम्हें पता है कि अगर बच्चों हम फील्ड के परपेंडिकुलर चलें, ध्यान से सुनना सर, अगर हम फील्ड के परपेंडिकुलर चलें बच्चों, अगर हम फील्ड के परपेंडिकुलर चलें तो पोटेंशियल चेंज नहीं होता है, याद करो। तो बच्चों यहां पर हम क्या बोलेंगे, जैसे मान लो यहां पर एक पॉइंट ले लो सी, यहां पर एक पॉइंट ले लो डी, तो मैंने आपसे कहा था फील्ड से 90 डिग्री पर चलने पर पोटेंशियल चेंज नहीं होता, यानी कि जो पोटेंशियल आप यहां पर क्या कह सकते हो, जो पोटेंशियल सी पर होगा वही पोटेंशियल डी पर होगा। जबकि सेकंड ऑप्शन कह रहे हैं कि कोई भी दो पॉइंट ऐसे नहीं हो सकते जिन पर पोटेंशियल सेम होता है। यार तो झूठ बोल रहा है, ऐसे दो क्या, मैं बहुत सारे पॉइंट्स बता सकता हूं जहां पर पोटेंशियल सेम है, ठीक है। तो कह रहे हैं कि no two points can have same potential, बिल्कुल गलत है, ऐसे दो पॉइंट्स मिल सकते हैं जिन पर पोटेंशियल सेम हो। बच्चों आगे एक बहुत बढ़िया बात बोली है, ध्यान से सुनिएगा, points separated by the same distance, बहुत ध्यान से, point separated by the same distance must have, बेटा बहुत इंपॉर्टेंट है, मे हैव नहीं है, must have, must have the same difference in potential. कह रहे हैं कि जिन पॉइंट्स के बीच की सेपरेशन सेम है उनके बीच का पोटेंशियल डिफरेंस भी सेम होना चाहिए ही चाहिए। क्या ये मस्ट है बच्चों बताओ? क्या ऐसा मस्ट होना मतलब ये क्या जरूरी है कि ऐसा ही होगा? अरे सर बिल्कुल नहीं यार। तुम एक बात बताओ, <clears throat> अगर मैं दो पॉइंट बच्चों यहां पर लूं, ध्यान से सुनना यार, यही तुम देख लो, ए और बी के बीच की डिस्टेंस डी कर दो और सी और डी के बीच की भी डिस्टेंस डी कर दो, तो यहां भी सेपरेशन डी है, यहां भी सेपरेशन डी है, लेकिन यहां पर पोटेंशियल डिफरेंस आएगा और यहां पर पोटेंशियल डिफरेंस जीरो आएगा। यार इससे भी तो फर्क पड़ता है ना कि तुम फील्ड की डायरेक्शन में चल रहे हो कि फील्ड के परपेंडिकुलर चल रहे हो कि किस एंगल पे चल रहे हो। तो सेम डिस्टेंस होने पर पोटेंशियल सेम हो ऐसा जरूरी नहीं है, यानी कि बेटा थर्ड वाला भी गलत हो गया, तो बेटा इसका आंसर जाएगा फोर्थ, यानी कि ऊपर के तीन में से कोई भी सही नहीं है। क्या सभी को क्लियर हो गया? बताओ भाई, कितने बच्चों को लग रहा था कि इसका आंसर लास्ट वाला होगा, वो एक बार अपने लिए आग लगा दो।
कितने बच्चों को लग रहा था कि लास्ट वाला आंसर सही है, बाकी के तीन इनकरेक्ट है? ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है बच्चों, मतलब थ्योरेटिकली तुम्हें इस तरीके से सोचना आना चाहिए कि अगर यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड दे रखी है तो तुम कैसे अप्रोच करोगे। ठीक है, सभी को क्लियर हो गया? बताओ भाई, बताइए बच्चों, क्लियर हो गया तो आगे बढ़े। क्लियर है? हाँ बेटा डी आएगा, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, है ना। मतलब पहला दूसरा तीसरा तो गलत है। लैंग्वेज बहुत ढंग से पढ़ना, अगर यहां पर मे हैव होता तो सही हो जाता, लेकिन मस्ट हैव लिखा है इसलिए गलत है। अगर मे हैव होता ना तो सही होता। ठीक है, तो जिनका आंसर, जिन बच्चों का आंसर डी आ रहा है, लास्ट ऑप्शन आ रहा है, एक बार मुझे बता दो कि हाँ सर मेरा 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 ये आ रहा है। ठीक है, चलो भाई, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही मेहनत कर रहे हैं सभी लोग। क्या हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ चल सकते हैं? बिल्कुल सर चल सकते हैं। ये लीजिए बेटा अगला क्वेश्चन आपके सामने ही रहा। क्वेश्चन पढ़ो बच्चों, क्या लिखा है। कह रहा है कि two identical capacitors have same capacitance C। मतलब बच्चों यहां पर क्या है कि एक कैपेसिटर है और दूसरा कैपेसिटर है और दोनों की जो कैपेसिटेंस है वो सेम है, सी और सी। कह रहे हैं one of them is charge to potential difference V1 and other to V2। तो बेटा पहले वाले को तुमने क्या किया, पोटेंशियल डिफरेंस V1 तक चार्ज कर दिया। ध्यान से समझना, पहले वाले को V1 potential तक चार्ज कर दिया और दूसरे वाले को V2 potential तक चार्ज कर दिया। ठीक है, आगे बोला गया बच्चों ध्यान देना, कह रहे हैं negative end is joined with positive end of other. मतलब एक का नेगेटिव दूसरे के पॉजिटिव के साथ जोड़ रहे हैं। मतलब बच्चों यहां पर कहानी कुछ ऐसी है कि जैसे ये पॉजिटिव नेगेटिव हो गया और इसका तुम ले लो नेगेटिव पॉजिटिव, यानी कि हम क्या कर रहे हैं, पॉजिटिव वाले को नेगेटिव से जोड़ रहे हैं, नेगेटिव वाले को पॉजिटिव से जोड़ रहे हैं। अरे बोलो भैया ऐसा कर पाओगे क्या? याद करो बेटा कल मैंने एक फॉर्मूला बताया था, बताओ बच्चों कल मैंने एक फॉर्मूला बताया था, आपको याद होगा। अगर पॉजिटिव वाले को नेगेटिव से जोड़ दो, नेगेटिव वाले को पॉजिटिव से, जब हम अपोजिट पोलैरिटी जोड़ते हैं तो यहां पर बच्चों हमसे पूछा है कि लॉस इन एनर्जी क्या होगा। मतलब कि यहां पर हमसे पूछा है चेंज इन एनर्जी क्या होगा। तो आपको बच्चों याद होगा कल मैंने आपको एनर्जी लॉस या हीट लॉस बताया था, याद है क्या? एनर्जी लॉस और हीट लॉस बताया था कि कितना एनर्जी लॉस होती है जब हम ऑपोजिट पोलैरिटी जोड़ते हैं। तो कल इसका फॉर्मूला एक मैंने बताया था, half C one C two by C one plus C two, और मैंने कहा था जब प्लस को माइनस से और माइनस को प्लस से जोड़ते हैं तो यहां पर V one plus V two का स्क्वायर होता है। कितने लोगों को ये याद है? जिनको याद है अपने लिए आग लगा दो। बिल्कुल बेटा बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज, अपने को पता होनी चाहिए। अगर सेम पोलैरिटी होती थी तो V1 minus we to का स्क्वायर होता था, अगर ऑपोजिट पोलैरिटी में जोड़ोगे तो V1 plus we to का स्क्वायर होगा। अब तुम C की वैल्यू यहां पर रख दो और आंसर आ जाएगा।
ठीक है बेटा, अगर आप ढंग से इस सीरीज को, इस पूरे कोर्स को फॉलो करते हो, ठीक है, तो डेफिनेटली ये मान के चलो कि जो भी आपका स्कोर चल रहा है ना, उसमें कम से कम आप 40 से 50 नंबर बढ़ा दोगे अपने, ठीक है, कम से कम बता रहे हैं। आप ढंग से बस चीजों को समझिए और फॉलो करिए, ठीक है। और जहां पर बच्चों आपको लगता है ना कि ये मेरा वीक एरिया है, यहां पर मुझे काम करना है, हर बच्चे को पता होता है, हर बच्चे को उस पर हमें काम करना है। किसी बच्चे को पता होता है कि भाई मेरी कैलकुलेशन वाले पार्ट बहुत स्ट्रांग है, ठीक है, तो उसको कंसेप्ट पे मेहनत करनी चाहिए। किसी को पता है कि भाई मेरा कॉन्सेप्ट तो ठीक ठाक है लेकिन कैलकुलेशन में मुझसे मिस्टेक हो जाती है, तो उसको कैलकुलेशन वाले पार्ट में मेहनत करनी चाहिए। बात समझ में आ रही है? मतलब कि हर बच्चे को पता है कि वो कहां पर स्ट्रांग है, कहां पर वीक है। हमें अपने हिसाब से भी थोड़ा सा चीजों को समझना पड़ेगा, ठीक है। तो बच्चों मुझे एक बात बताओ, क्या ये आपको याद है? हाँ सर। अब बच्चों एक बात बताओ, C1 की जगह C लिख दो, C2 की जगह C लिख दो, है ना, और यहां पर आ जाएगा V1 plus V2 का स्क्वायर। ये बच्चों हो जाएगा C by two, यानी कि ये हो जाएगा पूरा C by four V1 plus V two का स्क्वायर। क्या आपको बच्चों कोई आंसर दिखाई दे रहा है? तो सर सेकंड ऑप्शन हमें दिखाई दे रहा है one by four C V one plus V two का होल स्क्वायर। कितने बच्चों का सेकंड आंसर आ रहा है फटाफट बता दो। जिनका आंसर मेरे आंसर से मैच कर रहा है बिल्कुल आग लगा दो बेटा, आग लगा देंगे, आग लगा देंगे, आग लगा देंगे, लगा दो लो। आग ही आग है, हर तरफ आग है। आंसर सही आया है। ये आग नहीं बेटा, आपके अंदर की खुशी है, ठीक है। क्या सभी का आंसर ये आ रहा है? यार देख लो, बड़ी छोटी छोटी चीजें हैं जो आपको याद रखनी है। आप लोग कई बार अपने को लगता है यार बहुत बड़ी कोई चीज है उसको पढ़ेंगे तब इस तरह के क्वेश्चन सॉल्व होंगे, कुछ नहीं है। कल एक छोटा सा फॉर्मूला आपको बताया था कि भाई कभी भी तुम्हें एनर्जी लॉस निकालना हो, half C one C two by C one plus C two V one plus V two का होल स्क्वायर लगा देना अगर ऑपोजिट पोलैरिटी हो, हो गया सॉल्व, कुछ नहीं है इसके अंदर, है कि नहीं बच्चों? चलो भाई अगले क्वेश्चन पर आते हैं। यार एकदम एकदम बिल्कुल बेटा सेक्शन ए वाला क्वेश्चन, एकदम लल्लू सा क्वेश्चन है, गलत मत करना, ठीक है बेटा, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है बेटा, गलत मत करना। शुरू हो जाओ, गलत नहीं होना चाहिए। ये क्वेश्चन बेटा गलत हो गया ना तो खोपड़ी फोड़ दी जाएगी, समझ गए? क्वेश्चन ये गलत नहीं होना चाहिए। पढ़ो जरा क्वेश्चन क्या है। कह रहे हैं there are two charges plus one and plus five, the ratio of the forces acting on one charge due to the other. बेटा ये कह रहे हैं कि एक है प्लस वन माइक्रोकुलम, दूसरा आपको दिया है प्लस फाइव माइक्रोकुलम। बच्चों ये दोनों चार्ज एक दूसरे पर जो फोर्स एग्जर्ट कर रहे हैं, ठीक है, जो फोर्स एग्जर्ट कर रहे हैं उसका रेशियो आपसे पूछा है कि ये इस पर जो फोर्स एग्जर्ट कर रहा है और ये इस पर जो फोर्स एग्जर्ट कर रहा है वो उसका रेशियो क्या होगा। ये आंसर तो बेटा देख करके आप बता सकते हो फटाफट, ठीक है।
करो भाई, करो करो करो, सॉल्व करो, ठीक है, सॉल्व करो बच्चों। बताओ बच्चों, अगर वन माइक्रोकूलाम और फाइव माइक्रोकूलाम के दो चार्जेस आपको दे रखे हैं तो दोनों एक दूसरे पर जो फोर्स एग्जर्ट करेंगे उसका रेशियो हमसे पूछा है। तो यार एक तो बड़ी बेसिक सी बात है, न्यूटन थर्ड लॉ क्या कहता है कि बेटा ये अगर इस पर फोर्स एग्जर्ट कर रहा है F, तो ये इस पर फोर्स एग्जर्ट करेगा F, मतलब कि दोनों एक दूसरे पर बेटा सेम मैग्नीट्यूड का फोर्स एग्जर्ट करेंगे ऑपोजिट डायरेक्शन में। तो यार अगर इस फोर्स का रेशियो लिया जाए तो इस पर भी F है, इस पर भी F है, यानी कि बेटा आंसर क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा बेटा सेकंड। सीधी सी बात है यार, दोनों एक दूसरे पर सेम मैग्नीट्यूड का फोर्स एग्जर्ट करेंगे तो बेटा रेशियो कितना हो जाएगा, वन रेशियो वन, यानी कि सेकंड आंसर सही है। बहुत बढ़िया बेटा, राहुल, लक्ष्य, अनीशा, शीतल, स्वास्थ्य, महेश, राहुल, बिल्कुल बेटा बिल्कुल सभी के आंसर सही आ रहे हैं यार, कितने बच्चों के नाम लिए जाएं सभी के आंसर सही हैं, ठीक है। तो बेटा इसका सेकंड आंसर आएगा, है ना, एकदम सीधा सीधा दिखाई दे रहा है। चलो भाई सर अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बेटा गॉस लॉ आपका इंतजार कर रहा है, मुझे लगता है ये बेटा क्वेश्चन सेक्शन ए में आपसे पूछा जा सकता है, सेक्शन ए लायक क्वेश्चन है। क्वेश्चन में क्या है बेटा, एक पॉइंट चार्ज है क्यू, उसको आपने एक हेमीस्फेरिकल बाउल के सेंटर पे रख दिया। तो बेटा यहां पर अगर आप देखो तो ये हेमीस्फेरिकल बाउल है और हेमीस्फेरिकल बाउल के सेंटर पर बच्चों आपने एक चार्ज रख दिया क्यू। अब आपसे बच्चों यहां पर यह पूछा गया है कि इस हेमीस्फेरिकल बाउल के सेंटर पे अगर चार्ज क्यू रख दें तो इससे फ्लक्स कितना होगा, बता सकते हैं बच्चों कितना फ्लक्स होगा? तो यार इसके लिए कुछ नहीं करना है, तुम बस ये सोचो कि अगर हम ऐसा ही एक और नीचे हेमीस्फेरिकल बाउल लगा दें तो दोनों से भाई इस वाले से मान लो फ्लक्स कितना है फाई, तो इस वाले से फ्लक्स कितना होगा फाई, और बेटा टोटल फ्लक्स क्या होगा Q enclose upon epsilon naught. तो आप यहां पर क्या बोलोगे, ऊपर वाले से फ्लक्स है फाई, नीचे वाले से फ्लक्स है फाई, टोटल फ्लक्स होगा बेटा Q enclose upon epsilon naught. तो बेटा टू फाई बराबर क्या हो गया क्यू बाय एप्सिलॉन नॉट, तो फ्लक्स क्या आ गया बेटा Q by two epsilon naught. यानी कि अगर आंसर देखें बच्चों यहां पर तो सर फोर्थ ऑप्शन होगा। मुझे लगता है ये तो यार सभी बच्चे कर लेंगे, बताओ कर पाओगे कि नहीं, बताओ भाई कर लेंगे कि नहीं कर लेंगे? <laughs> बताइए बच्चों, हो जाएगा ना ये वाला क्वेश्चन? सिंपल क्वेश्चन था, सिंपल क्वेश्चन था, चलो तो यार कुछ नहीं था बच्चों, ऊपर एक बाउल रखा था, हमने इसको पूरी तरह से एनक्लोज करने के लिए नीचे भी एक बाउल रख दिया। अगर ऊपर वाले हेमिस्फेरिकल बाउल से फाई का फ्लक्स है तो नीचे वाले से भी फाई होगा, और टोटल मिला के बेटा क्या हो गया, क्यू बाय एप्सिलॉन नॉट, तो टू फाई बराबर क्यू बाय एप्सिलॉन नॉट, तो फाई हो गया Q by two epsilon naught, यानी कि बेटा फोर्थ ऑप्शन इसका सही है। ठीक है बच्चों, अरे भाई बोलो भाई। बेटा अगला क्वेश्चन अगेन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। बच्चों इस क्वेश्चन को चलो पढ़ते हैं। यहां क्या लिखा है कि बेटा एक इलेक्ट्रिक बल्ब है और ये इलेक्ट्रिक बल्ब हमने डिजाइन किया है इस तरह से कि अगर इसको 100 वोल्ट का आप वोल्टेज दोगे तो ये 500 वॉट की पावर कंज्यूम करेगा। 100 वोल्ट अगर इस पर अप्लाई करोगे तो 500 वॉट की पावर कंज्यूम करेगा। बेटा ये बल्ब के लिए तुम्हें दे रखा है, है ना, मतलब बल्ब के लिए यहां पर क्या कहानी दी गई है कि 100 वोल्ट पर ये 500 वॉट की पावर कंज्यूम करता है, ये आपको दे रखा है। ठीक है सर। बच्चों आगे हमसे बोला है कि इसको हमने एक रजिस्टर के साथ कनेक्ट कर दिया और बच्चों यहां पर हमने 200 वोल्ट लगाया है। अच्छा इसमें इंपॉर्टेंट बात क्या है, कह रहे हैं आर की वैल्यू बताइए जिससे कि बल्ब 500 वॉट डिलीवर करे। बच्चों यार एक बात बताओ, ये क्या बोल रहे हैं कि 500 वॉट पावर के लिए वोल्टेज कितना होना चाहिए, 100। और क्वेश्चन में हमसे पूछ रहे हैं कि इस आर की वो वैल्यू बताओ जिससे कि जो बल्ब है वो उसके लिए पावर 500 वॉट हो। इसका मतलब ये है कि हम ये चाहते हैं कि यहां पर जो बल्ब है वो बेटा 500 वॉट सप्लाई करे, 500 वॉट यहां पर ये यूज करे। बच्चों 500 वॉट अगर तुम चाह रहे हो कि ये बल्ब यूज करे तो उसके लिए इसको कितना पोटेंशियल डिफरेंस देना पड़ेगा सर, 100 वोल्ट। तो यार जरा सोचो, इस 200 वोल्ट में 100 वोल्ट तो ये बल्ब लेके चला गया, तो कोई बता सकता है आर के अक्रॉस कितना पोटेंशियल डिफरेंस होगा? तो सर इसमें से इसको माइनस कर दो तो ये आ जाएगा 100 वोल्ट। भाई 200 वोल्ट में 100 वोल्ट तो बल्ब पे चला गया, बचा कितना 100 वोल्ट, ये आर के क्रॉस आ गया। बच्चों एक बात और याद करिए, कल मैंने एक फॉर्मूला बताया था कि पावर जो होता है वो वोल्टेज इंटू करंट होता है। तो बच्चों बल्ब के लिए पावर कितनी है 500, वोल्टेज कितना है 100। तो बच्चों यहां से अगर आप चेक करो तो करंट कितनी आ जाएगी 5 एम्पियर, यानी कि बच्चों बल्ब से 5 एम्पियर की करंट फ्लो हो रही होगी। ठीक है, बल्ब से 5 एम्पियर की करंट फ्लो हो रही होगी। तो बेटा यहां पर आप दिखा सकते हो 5 एम्पियर की करंट इस बल्ब से पास हो रही होगी।
अब बच्चों एक बात बताओ, इस रेजिस्टेंस आर के लिए, फॉर रेजिस्टेंस आर, ध्यान से देखना, फॉर रेजिस्टेंस आर, बेटा ये जो रेजिस्टेंस आर है इसके लिए लगा दो वी बराबर I R. चलो बताओ बच्चों, इस आर के लिए वोल्टेज कितना है सर? 100। इस आर से करंट कितनी पास हो रही है? 5। तो बेटा आर की वैल्यू यहां से कितनी आ गई? 100 बाय 5 यानी कि 20 ओम। तो यहां पर सर आंसर आ जाएगा हमारा फर्स्ट ऑप्शन, यानी कि 20 ओम बेटा आंसर आएगा। जिन बच्चों को ये क्वेश्चन बढ़िया लगा, जिन बच्चों को ये क्वेश्चन समझ में आ गया, वो मुझे रिप्लाई कर दो। कैसे रिप्लाई करना है तुम्हें पता है, ठीक है। बताओ कितने लोगों को लग रहा है कि सर हाँ बढ़िया क्वेश्चन था, मजा आ गया। ऐसे क्वेश्चन बेटा आ सकते हैं ना, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, अच्छे क्वेश्चन हैं। ऐसे क्वेश्चंस बच्चों एग्जाम में आपसे पूछे जा सकते हैं। जिन जिन को ये क्वेश्चन ढंग से समझ में आ गया फटाफट मुझे बता दो चैट बॉक्स में, ताकि हम अगले क्वेश्चन पर जंप करें। ठीक है, क्लियर है सभी को? बताओ बच्चों सभी को क्लियर है? सबको समझ में आ गया कैसे सॉल्व करना है? तो अच्छा क्वेश्चन है बेटा, है ना, थोड़ा सा मेहनत करेंगे आ जाएगा ये, ठीक है। चलो भाई बहुत बढ़िया। अब बच्चों आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ आ जाइए। बच्चों इस क्वेश्चन में अगर आप देखो तो यहां पर बोला गया है कि एक शॉर्ट डाइपोल है, ठीक है, उस पर हमें फोर्स फाइंड करना है। किसकी वजह से? एक पॉइंट चार्ज की वजह से जो यहां पर रखा हुआ है। तो ध्यान से सुनना बच्चों, सबसे पहले यहां पर देखो, यहां जो चार्ज है वो माइनस क्यू है, यहां जो चार्ज है बेटा वो प्लस क्यू है, ठीक है, और इनके बीच की जो सेपरेशन है वो टू ए है। तो आपको यहां पर एक डाइपोल दिखाई दे रहा है। हाँ सर, बेटा याद करो कल मैंने बताया था डाइपोल मोमेंट होता है माइनस से प्लस की ओर, तो बेटा माइनस से प्लस की ओर एक डाइपोल मोमेंट आएगा पी, माइनस से प्लस की ओर एक डाइपोल मोमेंट आएगा सर पी। अच्छा ये पी कितना होगा? तो बेटा अगर पी लिखना चाहो तो लिख सकते हो पी बराबर चार्ज इंटू सेपरेशन। पी बराबर क्या होगा बेटा? Charge into separation. अब मुझे एक बात बताओ, क्या आप इस डाइपोल की वजह से यहां पर डिस्टेंस डी पर इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल सकते हो? हाँ सर, लेकिन उसके लिए देखना होगा सर ये इक्वेटोरियल है कि एक्सियल है। कल मैंने आपको बताया था ये, बच्चों जरा ध्यान से देखो, अगर हम डाइपोल से 90 डिग्री पर चलेंगे तब जाके हमें यहां पर पहुंचना होगा। डाइपोल की डायरेक्शन से 90 डिग्री पर चल रहे हो तब आप इस पॉइंट पर पहुंच रहे हो, तो ये इक्वेटोरियल पोजीशन है। और बच्चों याद करो इक्वेटोरियल पोजीशन पर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होती थी? डाइपोल मोमेंट के ऑपोजिट डायरेक्शन में। तो डाइपोल मोमेंट ऊपर की तरफ है तो बच्चों यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड जो होगी वो नीचे की तरफ होगी, और कितनी होगी इक्वेटोरियल पर? केपी बाय आर क्यूब, यही फॉर्मूला लगाएंगे। हाँ सर, जरा इन सब की वैल्यू रख दो। तो बेटा ये कितना हो गया यहाँ पर के, पी की जगह रखोगे क्यू इंटू टू ए, और बेटा आर की जगह रखोगे डी, तो ये आ गया।
तो बेटा डाइपोल की वजह से यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड हमने निकाल ली, ये आ गई। सर अगर इलेक्ट्रिक फील्ड आ गई है तो फोर्स कैसे निकालेंगे? तो बेटा बहुत आसान है, यहां पर चार्ज क्या रखा है, क्यू। तो बेटा फोर्स क्या होता है, चार्ज इनटू फील्ड। तो यहां पर हम लिखेंगे फोर्स बराबर क्या है बेटा, चार्ज इनटू फील्ड। तो चार्ज कितना है क्यू और फील्ड कितनी है K Q two A divided by D cube. तो बच्चों यहां पर आंसर क्या आ रहा है, तुम चाहो तो के की जगह one by four pi epsilon naught रख दो आपकी मर्जी से। तो यहां पर हम रख देंगे one by four pi epsilon naught, ठीक है, क्यू क्यू और two A divided by D cube. तो टू से कैंसिल कर देना बच्चों, बताओ कौन सा आंसर आ रहा है, टू से कैंसिल कर दो, नीचे टू आ जाएगा, तो ये आ जाएगा Q Q A divided by two A epsilon, मतलब ये आ जाएगा बच्चों। Third option is correct, third option is correct, third option is correct, ठीक है। अरे बात समझ में आ गई? अच्छा क्वेश्चन है बच्चों ये। अब कुछ लोग कह रहे होंगे सर हमसे तो पूछा था डाइपोल पे फोर्स, आप निकाल रहे हो पॉइंट चार्ज पे फोर्स। तो बेटा न्यूटन का तीसरा नियम क्या है याद करो कि डाइपोल चार्ज पे जितना फोर्स लगाएगा, चार्ज भी डाइपोल पर ऑपोजिट डायरेक्शन में उतना ही मैग्नीट्यूड का फोर्स लगाएगा। तो जो बेटा यहां से आएगा वही दोनों के लिए सेम होगा, दोनों एक दूसरे पर इक्वल मैग्नीट्यूड का फोर्स एग्जर्ट करते हैं। क्या सभी को समझ में आ गया? चैट बॉक्स बेटा बिल्कुल भर जाना चाहिए, जितने बच्चों को समझ में आ गया फटाफट मुझे बताओ, फिर हम आगे बढ़ेंगे, अच्छे क्वेश्चन और भी हैं। बच्चों बताओ ये जो क्वेश्चंस तुम सॉल्व कर रहे हो इससे तुम्हारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, है ना? आपको पता चल रहा होगा कि हाँ सर बेनिफिट हो रहा है या नहीं हो रहा है, ये सबसे बड़ी बात है, ठीक है, कि हम सेशन के शुरुआत में जहां पर थे और अभी हम जहां पर हैं उसमें डिफरेंस दिखना चाहिए, है कि नहीं बच्चों? ठीक है, हाँ भाई क्लियर हो गया, सभी को क्लियर हो गया ये क्वेश्चन? तो बेटा अच्छे लेवल का क्वेश्चन है ये, ठीक है, बात समझ में आ रही है? इसी तरह के क्वेश्चंस आपको एग्जाम में मिलेंगे, सही है। चलो भाई आगे बढ़ते हैं बेटा अगले क्वेश्चन की तरफ। अब यहां पर आ जाइए बच्चों, यहां पर ध्यान से देखो इस डायग्राम को, ठीक है, इस डायग्राम को ध्यान से देखिए। यहां कल मैंने आपको बच्चों हिस्टेरेसिस कर्व बताया था, ठीक है, फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस के लिए, ठीक है। मैं दोनों कर्व को एक बार और हाईलाइट कर देता हूं, ध्यान से देखो बच्चों। यहां वाला कर्व ऐसा कुछ आपको दिखाई दे रहा है, बी और एच के बीच में एक कर्व बच्चों यहां पर ऐसा दिखाई दे रहा है, जबकि यहां वाला कर्व अगर आप देखोगे तो बच्चों वो ऐसा दिखाई दे रहा है, ऐसा दिखाई दे रहा है, ये कर्व आपको दिखाई दे रहा है। इन दोनों कर्व को बच्चों ध्यान से देखो, ठीक। फिर हमसे यहां पर पूछा गया है कि कहां पर कोर्सिविटी ज्यादा है, कहां पर रिटेंटिविटी ज्यादा है, कौन सा परमानेंट मैग्नेट बनाने के लिए सूटेबल है, कौन सा इलेक्ट्रोमैग्नेट बनाने के लिए सूटेबल है। कल मैंने ये सारी चीजें आपको बताई थी, बच्चों याद करिए क्या होती थी रिटेंटिविटी और क्या होती थी कोर्सिविटी, ठीक है, याद करो बच्चों, इसमें मैंने आपको बताया था ये थ्योरेटिकल ऐसा क्वेश्चन आ सकता है बच्चों। यहां पर अगर आप देखो तो ये ऐसा कुछ ग्राफ, ऐसा कुछ ग्राफ आ रहा है। हाँ सर, मैंने आपको बताया था कि ये चीज जो होती है वो होती है बेटा रिटेंटिविटी। ये चीज जो आप देख रहे हो ना बच्चों, यही होती है रिटेंटिविटी, और ये जो आप देख रहे हो इसको बोलते हैं कोर्सिविटी। याद आया क्या? ये है रिटेंटिविटी, ये है कोर्सिविटी। बताओ बच्चों ए और बी में किसकी रिटेंटिविटी ज्यादा लग रही है और किसकी कोर्सिविटी ज्यादा लग रही है? इसको बोलते हैं रिटेंटिविटी, ये है बेटा कोर्सिविटी। फटाफट देख करके बताओ ए और बी में कौन सा ऐसा है जिसकी रिटेंटिविटी और कोर्सिविटी ज्यादा आपको दिखाई दे रही है, ए या फिर बी? फटाफट बताओ बच्चों, ए या फिर बी, बताओ भाई, फटाफट बताओ बच्चों, किसकी रिटेंटिविटी आपको ज्यादा दिखाई दे रही है, किसकी कोर्सिविटी ज्यादा दिखाई दे रही है, बताइए बच्चों। कहां पर आपको दिखाई दे रहा है कि रिटेंटिविटी ज्यादा है, कहां पर आपको दिखाई दे रहा है कोर्सिविटी ज्यादा है? तो सर सीधा सीधा ए वाला ग्राफ देख रहे हो कितना पतला सा है, है ना, एकदम चिपका सा हुआ है, तो इसकी रिटेंटिविटी भी कम है, कोर्सिविटी भी कम है। जबकि बी वाले में देखो रिटेंटिविटी भी ज्यादा है, कोर्सिविटी भी ज्यादा है। तो आप कह सकते हो बेटा कि जो बी वाला है उसकी रिटेंटिविटी भी ज्यादा है और कोर्सिविटी भी ज्यादा है। तो coercivity and retentivity of B is greater than A. तो बेटा सेकंड वाला तो सही है, बी की रिटेंटिविटी भी ज्यादा है और कोर्सिविटी भी ज्यादा है। अच्छा बच्चों, आपको मैंने बताया था जिसकी रिटेंटिविटी ज्यादा है, जिसकी कोर्सिविटी ज्यादा, उसका यूज हम करते हैं परमानेंट मैग्नेट बनाने के लिए। थर्ड ऑप्शन अगर आप पढ़ोगे तो कह रहे हैं A is suitable for making permanent magnet. यार बिल्कुल गलत है, ए की तो रिटेंटिविटी भी कम है, कोर्सिविटी भी कम है, तो ए से हम परमानेंट मैग्नेट नहीं बना सकते। यानी कि बेटा इसका केवल सेकंड ऑप्शन सही होगा। जितने बच्चों को लग रहा था कि सेकंड ऑप्शन ही सही है वो अपने लिए एक बार बेटा चैट बॉक्स में आग लगा सकते हैं, ठीक है, बिल्कुल बेटा बिल्कुल सेकंड ऑप्शन सही है। हाँ, अगर तुम्हें परमानेंट मैग्नेट बनाना है तो सेकंड का बनाओ, क्योंकि सेकंड की रिटेंटिविटी भी अच्छी है, कोर्सिविटी भी अच्छी है, तो परमानेंट मैग्नेट बनाना है तो सेकंड का बनाओ, फर्स्ट का नहीं बना सकते। फर्स्ट का बनाना है इलेक्ट्रोमैग्नेट बना दो। बताओ भाई, बताओ भाई, क्या क्लियर है सभी को? चलो भाई बहुत ही बढ़िया है ना, सभी को क्लियर हो रहा है सर? बिल्कुल सर, मजा आ रहा है, बिल्कुल क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है, आगे बढ़िए। तो चलो भाई अगले क्वेश्चन पर आ चुके हैं हम लोग। बेटा अगला क्वेश्चन पढ़िए। कह रहे हैं कि magnitude of the electric field due to short electric dipole is R from its centre at equatorial position is E। बच्चों ध्यान देना, गड़बड़ मत करना, बहुत ध्यान से। कह रहे हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड इक्वेटोरियल पोजीशन पर E है, मतलब कि क्या है, जैसे मान लो बच्चों कि यहां पर कोई डाइपोल है ऐसा, और इस डायपोल से अगर आप 90 डिग्री पर चलोगे तो आपको इक्वेटोरियल पोजीशन मिल जाएगी। बच्चों डायपोल से 90 डिग्री पर चलोगे तो इक्वेटोरियल पोजीशन मिल जाएगी, और इक्वेटोरियल पोजीशन पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो आपको यहां पर दी गई है बेटा, कितनी है, ई है, है ना, ये दिया गया है। आगे बोल रहे हैं if the dipole is rotated through an angle of 90 degree, ठीक है, मतलब अगर हम बच्चों डायपोल को 90 डिग्री रोटेट कर दें, अच्छा बताओ जब तुम इस डायपोल को 90 डिग्री रोटेट कर दोगे तो क्या ये डायपोल ऐसा बन जाएगा? भाई यहां से 90 डिग्री रोटेट करके ऐसा कर दिया। फिर बच्चों उसी पॉइंट पर अगर आप इलेक्ट्रिक फील्ड निकालोगे तो पूछ रहे हैं क्या होगी। मैं देखना चाहता हूं कितने बच्चे इसका आंसर सही फाइंड कर सकते हैं, तो फटाफट बच्चों मुझे इसका आंसर बताओ क्या होगा, फटाफट मुझे इसका आंसर बताओ क्या होगा, ठीक है, फटाफट बताओ बेटा। अभी एक घंटे क्लास और चलेगी, ठीक है, बच्चे बड़ा कह रहे हैं सर और कितनी देर चलेगी, बेटा क्वेश्चन प्रैक्टिस चल रही है तो पूरा मेहनत कर लो थोड़ी सी, है ना, बात समझ में आ रही है? पता लगा यही क्वेश्चन एग्जाम में सीधे सीधे आ गया, फिर वहां गलत कराओगे, है ना, तो थोड़ी सी मेहनत कर लो बेटा। बच्चों बताओ जरा क्या आएगा। तो आपको मैंने कल बताया था कि एक्सियल पोजीशन पर, अच्छा बच्चों एक बात बताओ, इस डाइपोल के लिए 90 डिग्री पर तो इक्वेटोरियल पोजीशन है, और इक्वेटोरियल पोजीशन पे इलेक्ट्रिक फील्ड होती है बेटा केपी बाय आर क्यूब, है ना, इक्वेटोरियल पोजीशन पे इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होती है, केपी बाय आर क्यूब. अच्छा मुझे एक बात बताओ, जब तुम डाइपोल को ऐसा रख दोगे तो इसके लिए ये पोजीशन बेटा एक्सियल बन जाएगी, और एक्सियल पोजीशन जो होती है वहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड डाइपोल की डायरेक्शन में होती है और होती है two KP by R cube. बताओ होती कि नहीं होती है? डाइपोल के लिए एक्सियल है two KP by R cube. अब सोचो केपी बाय आर क्यूब की वैल्यू अगर ई है तो two KP by R cube two E के बराबर हो जाएगा, यानी कि बेटा फोर्थ ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। तो जिनका जिनका आंसर फोर्थ है बिल्कुल सही है। क्या बात समझ में आ रही है? <laughs> बताओ बच्चों समझ में आ रहा है क्या सभी को? क्लियर है? क्लियर है सर? बताओ कितने लोगों को ये समझ में आ गया कि सर ये होगा? बेटा ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है नीट के लिए, मान के चलो, ठीक है, मतलब कि आप मान के चलो कि ये सेक्शन ए में तुम्हें क्वेश्चन मिल सकता है, ठीक है। तो जब भी तुम्हें कभी ऐसा बोला जाए कि डायपोल को 90 डिग्री से घुमा दिया है या ऐसा कर दिया वैसा, तो समझ लेना कि यहां पर इक्वेटोरियल से एक्सियल पे या एक्सियल से इक्वेटोरियल पे तुम जा रहे हो। तो इक्वेटोरियल पे फील्ड होती है KP by R cube, axial position पे फील्ड होती है बेटा two KP by R cube. तो इस तरीके से आपको बच्चों क्वेश्चन सोचना है, सही है।
ठीक है, बात समझ में आ गई। चलो भाई, चलो सर अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। बेटा अगला क्वेश्चन फटाफट आंसर बता दो, फटाफट आंसर बता दो बेटा। ठीक है बच्चों, यहां पर अगर आप ध्यान से देखो क्या लिखा है, हमसे बोला जा रहा है कि इलेक्ट्रिक फील्ड, वो भी किसकी वजह से, चार्ज्ड स्फेरिकल कंडक्टर। बच्चों चार्ज्ड स्फेरिकल कंडक्टर, यार मुझे एक बात बताओ, जो स्फेरिकल कंडक्टर होगा अगर तुम उसको चार्ज दे दो तो वो चार्ज बच्चों कहां पर रहता है, वो केवल उसकी सरफेस पर रहता है, क्योंकि मेटल को तुम जो भी चार्ज दोगे वो बेटा सरफेस पर यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तुम जो भी चार्ज बच्चों मेटल को दोगे वो सरफेस पर यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। ठीक है, हाँ सर। अब जब चार्ज बच्चों सरफेस पर डिस्ट्रीब्यूट हो गया तो यार मुझे एक बात बताओ, क्या मैंने आपको ये बता रखा है कि इसकी फील्ड कैसे वेरी करती? बिल्कुल, मैंने आपसे कहा था बेटा अंदर सभी जगह फील्ड कितनी होगी सर, जीरो होगी। तो अंदर सब जगह फील्ड क्या होगी बच्चों, जीरो होगी। तो बेटा अगर आप देखो तो इसमें कौन सा ग्राफ होना चाहिए सर, तो बेटा ये वाला हो नहीं सकता, ये वाला हो नहीं सकता, ये वाला बच्चों सही है। अंदर अगर आप ध्यान से देखो तो फील्ड जीरो है और बाहर बेटा वन अपॉन are square जैसी फील्ड है। तो थर्ड वाला ऑप्शन बच्चों यहां पर सही है कि सेंटर से सरफेस तक बच्चों सभी जगह फील्ड क्या है, जीरो है, और बाहर देखोगे तो वन अपॉन are square के हिसाब से वेरी करेगी। क्या सभी को समझ में आ गया, क्लियर है? <laughs> अरे बोलो भैया, सही है? कुछ बच्चे कह रहे हैं सर आज क्लास क्या बारह बजे तक चलेगी, मतलब शाम वाली। बेटा हर क्लास बारह बजे तक नहीं जाती है, सही है, इतना टेंशन मत लिया करो, अच्छे से बस पढ़ना है और क्या करना है। एक एक चीज में हम आपको आपके सामने ही तो करके दिखा रहे हैं, ठीक है, यहीं का यहीं प्रैक्टिस कर लो, ठीक है। अरे बोलो भैया, सभी का आंसर आ गया ये, आगे बढ़े? हाँ सर आगे बढ़ते हैं अब सर, बिल्कुल सर आगे बढ़ते हैं। तो बच्चों यहां पर जरा देखिएगा, एक बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, ठीक है, ये देखो बच्चों इस क्वेश्चन में आ जाइए, करंट इलेक्ट्रिसिटी का क्वेश्चन है। यहां पर बच्चों हमें क्या बोला जा रहा है कि एक वायर है जिसका नॉन यूनिफॉर्म क्रॉस सेक्शन है, नॉन यूनिफॉर्म क्रॉस सेक्शन मतलब यहां पर पतला है, जैसे जैसे आगे जा रहे हैं एरिया बढ़ता जा रहा है। आगे बच्चों बोला गया स्टेडी करंट इसमें से फ्लो हो रही है, कह रहे हैं ड्रिफ्ट स्पीड की वैल्यू P और Q पर VP और VQ है, ठीक है। तो बच्चों यहां पर आपको VP और VQ में रिलेशन बताना है। बच्चों याद करिए कल मैंने आपको क्या बताया था कि एरिया चाहे जितना भी वेरी कर जाए, करंट हमेशा सेम होती है हर एक क्रॉस सेक्शन पर। तो यार मुझे एक बात बताओ, क्या जितनी करंट बच्चों यहां पर होगी उतनी ही करंट यहां पर होगी? यानी कि बच्चों P पर अगर करंट IP है और Q पर करंट बेटा IQ है, तो IP और IQ जो होगा वो दोनों सेम होगा। हाँ सर, तो हम कह सकते हैं सर P पर जो करंट है वही करंट Q पर है। अब बच्चों याद करो करंट का एक फॉर्मूला मैंने कल आपको बताया था, N E A into drift velocity. अब आप कह रहे हो सर हर एक क्रॉस सेक्शन पर करंट सेम है, तो बेटा करंट की वैल्यू हर एक क्रॉस सेक्शन पर सेम है, बताओ है या नहीं है? बच्चों करंट की वैल्यू हर एक क्रॉस सेक्शन पर सेम है। अच्छा, इसका मतलब सर A into V D भी हर एक क्रॉस सेक्शन पर सेम होगा, मतलब हम ये कह सकते हैं A into we जो होगा वो सेम होगा, यानी कि बच्चों यार A one we one बराबर ए टू we to होगा। हाँ सर, यानी कि जहां पर एरिया ज्यादा होगा बच्चों वहां पर ड्रिफ्ट स्पीड कम हो जाएगी। बिल्कुल सर, तो बेटा कहां पर एरिया ज्यादा दिख रहा है? Q पर, तो यानी कि Q पर ड्रिफ्ट स्पीड कम हो जाएगी, तो थर्ड ऑप्शन इसका आएगा। यार देखो कितनी बढ़िया बात है कि मेरे आंसर आने से पहले ही आप लोग के आंसर आने लगे हैं, कई बच्चों के आंसर थर्ड आ रहा है, बहुत बढ़िया बेटा, है ना, थर्ड आंसर आ रहा है, बहुत सही, ठीक है। <laughs> सही है। अरे बोलो भैया, जिनका जिनका आंसर थर्ड है, क्या सबको समझ में आ गया बेटा? ये कॉन्सेप्ट मैं कल से कई बार रिपीट कर चुका हूं, मतलब थ्योरी सेशन में भी और या आज वाले में भी कई बार ये मैं आपको बोल चुका हूं कि बेटा ये ध्यान रखना, हर एक क्रॉस सेक्शन पर, हर एक क्रॉस सेक्शन पर करंट की वैल्यू बेटा सेम होगी। पहली बात, जब करंट हर एक क्रॉस सेक्शन पर सेम है, ठीक है, तो जहां पर एरिया ज्यादा होगा वहां पर ड्रिफ्ट स्पीड कम हो जाएगी, ठीक है। अच्छा बच्चों एक बात और मैं आपको बता दूं, मैं जो आपको क्वेश्चंस यहां पर सॉल्व करवा रहा हूं, ठीक है, ये दोबारा आपको सॉल्व करने पड़ेंगे अपने इस लेवल पर भी, ठीक है, बात समझ में आ गई। और जिन क्वेश्चंस का आंसर मान लो आपसे पहली बार में नहीं आ रहा है या कोई ना कोई गलती हो जा रही है, उनको तो स्टार मार्क कर लेना, मतलब बाद में उनको जरूर सॉल्व करना। जिनका आंसर मान लो पहली बार में आपसे आ गया कोई दिक्कत नहीं, उनको मत करना दोबारा, लेकिन अगर पहली बार में किसी का नहीं आया आंसर तो वो चीज दोबारा बेटा जरूर देख लीजिएगा, सही है। चलो आगे बढ़ते हैं सर, एक और बढ़िया क्वेश्चन आपके सामने, ये लीजिए बच्चों। यहां पर अगर आप देखो तो हमें बोला गया है कि एक थिन रॉड है जिसको हमने सेमी सर्कुलर आर्क जिसकी रेडियस are है उसके फॉर्म में बेंड कर दिया है। लैम्डा बच्चों यहां पर चार्ज डेंसिटी दे रखी है, पूछा गया सेंटर पर पोटेंशियल कितना होगा। क्या पूछा गया बच्चों? सेंटर पर पोटेंशियल कितना होगा। तो बच्चों यहां पर मान लो चार्ज इस तरीके से पूरा आपने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया है, अब आपको पोटेंशियल फाइंड करना है सेंटर पर, ठीक है, सेंटर पर। बच्चों अगर आप ध्यान से देखो तो सेंटर एक ऐसा पॉइंट है जिसकी चार्ज से डिस्टेंस सेम है हर एक पॉइंट पर, पूरा का पूरा चार्ज आप कह सकते हो सेंटर से आर डिस्टेंस पर है, तो बेटा सेंटर पर पोटेंशियल कितना हो जाएगा, K Q divided by R. अरे यही तो होगा। अच्छा सर, के को क्या लिखेंगे बेटा, one by four pi epsilon naught, divide में आर आ रहा है उसको भी लिख दिया। अच्छा सर चार्ज को क्या लिखेंगे, तो बेटा चार्ज देखो क्या है, तुम्हें लैम्डा क्या दिया है, यूनिट लेंथ में चार्ज। बेटा अगर यूनिट लेंथ में लैम्डा चार्ज है, ऐसे देखो सर, अगर यूनिट लेंथ में लैम्डा चार्ज है तो इसकी लेंथ कितनी होगी बेटा, पाई आर. तो पाई आर लेंथ में कितना होगा, लैम्डा इंटू पाई आर. तो बेटा लैम्डा इंटू पाई आर यहां पर रख दोगे, ठीक है। अब आर से आर उड़ा दो, लैम्डा और पाई से पाई उड़ा दो, तो लैम्डा बाय फोर ऐसा। भाई हमने क्या लगाया, K Q by R, potential का formula K Q by R वो लगा दिया, ठीक है। उसके बाद के की value one by four pi epsilon naught रख दी। बेटा चार्ज क्या होगा, तो यूनिट लेंथ में लैम्डा है तो पाई आर लेंथ में कितना होगा, ऐसा। पाई से पाई कैंसिल कर दिया, आर से आर कैंसिल कर दिया, ये आ गया। <clears throat> तो बेटा आंसर इसका क्या जाएगा, सेकंड ऑप्शन। कितने बच्चों का सेकंड आ रहा है बेटा? बिल्कुल परेशान ना हो, पीडीएफ लेक्चर के बाद ही अपलोड हो जाएगी, ठीक है। कल एक्चुअल में क्या था ना, लेक्चर काफी लेट नाइट तक चला गया था, तो इसलिए पीडीएफ हो सकता है उस टाइम पर अपलोड ना हुई हो, तो आज मॉर्निंग में हो गई थी, लेकिन आज वाली पीडीएफ तो आपको तुरंत मिल जाएगी, ठीक है। बात समझ में आ गई? तो बिल्कुल उसके लिए परेशान मत होना। क्या सभी को क्लियर है? चलो भाई आगे बढ़ते हैं बेटा, बढ़िया सा एक क्वेश्चन आपके सामने और आने वाला है, ठीक है। ये देखो बच्चों, बच्चों यहां पर जो क्वेश्चन आपके सामने इसमें क्या बोला जा रहा है, कह रहे हैं कि टू आइडेंटिकल कैपेसिटर्स हैं, ठीक है सर। कह रहे हैं फर्स्ट वन जो है वो अनचार्ज्ड है और उसको आपने डाइलेक्ट्रिक से भर दिया है। तो बच्चों अगर आप देखो तो पहला कैपेसिटर, ठीक है, पहले तो बच्चों बोला गया दो आइडेंटिकल कैपेसिटर हैं, तो मान लो कि ये इसकी कैपेसिटेंस भी पहले सी थी और इस वाले की कैपेसिटेंस भी सी थी। फिर कह रहे हैं पहला कैपेसिटर जो है उसको आपने डाइलेक्ट्रिक से फिल कर दिया है, तो बच्चों इसको अगर आप डाइलेक्ट्रिक से फिल कर दोगे तो अब इसकी कैपेसिटेंस हो जाएगी के इंटू सी, और ये अनचार्ज्ड है, मतलब इस पर कोई चार्ज नहीं है। जबकि दूसरा वाला जो है बच्चों उसको आपने पोटेंशियल डिफरेंस V तक चार्ज कर दिया है। तो बच्चों इसको अगर आप देखो तो इसको आपने पोटेंशियल डिफरेंस V तक चार्ज कर दिया, प्लस माइनस V, तो इस पर चार्ज आ जाएगा CV और इस पर आ जाएगा माइनस CV। तो एक की कैपेसिटेंस हो गई के सीवी डाइलेक्ट्रिक बनने से, और दूसरे को तुमने V तक चार्ज कर दिया तो चार्ज इन पर ये आ गया। कह रहे हैं अगर इन दोनों कैपेसिटर्स को हम बच्चों एंड टू एंड ज्वाइन कर दें तो कॉमन पोटेंशियल क्या होगा। बच्चों याद करो कल मैंने तुम्हें बताया था कॉमन पोटेंशियल कैसे निकालते हैं, ठीक है। कॉमन पोटेंशियल पूछा है क्या होगा, बच्चों याद करिए कॉमन पोटेंशियल का कल मैंने आपको मेथड बताया था।
यार एक बात बताओ, इसको जोड़ने से पहले अगर आप ध्यान से देखो तो यहां पर आप स्विच लगा सकते हो एक, ठीक है। इनको जोड़ने से पहले यार मुझे एक बात बताओ, इसकी कैपेसिटेंस है K इंटू सी, इसकी कैपेसिटेंस है C, इस पर बेटा चार्ज है plus C V minus C V, जबकि इस पर चार्ज है बच्चों जीरो जीरो। अब यार मुझे एक बात बताओ, जब कॉमन पोटेंशियल निकालना होता है तो हम क्या करते थे बेटा, याद करो, हम कहते थे कॉमन पोटेंशियल क्या होगा बेटा, total charge divided by total charge divided by C one plus C two, यही तो करते थे बच्चों। जिन दो प्लेट को तुम आपस में जोड़ रहे हो उनका total charge divided by C one plus C two. तो बेटा इस पर कितना है जीरो, इस पर कितना है सीवी, तो जब तुमने इनको जोड़ दिया तो टोटल चार्ज हो गया बेटा जीरो प्लस सीवी, यानी कि आप यहां पर क्या कह सकते हो बच्चों, ध्यान से सुनना, टोटल चार्ज हो गया सर जीरो प्लस सीवी, और रही बात C one plus C two तो ये हो जाएगा सी प्लस सी, है ना। तो बच्चों यहां पर अगर आप देखो तो ये, अच्छा सी प्लस सी नहीं, क्या होगा यहां पर बेटा सी प्लस के सी, बेटा इसकी कैपेसिटेंस सी है, इसकी के सी है, तो आप देखो सी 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 कैंसिल कर दो, तो ये बेटा तुम्हारे पास यहां पर क्या आ जाएगा V upon K plus one, V upon K plus one. जो बच्चों कॉमन पोटेंशियल आपका मिल रहा है वो क्या मिल रहा है V upon K plus one, ठीक है। क्योंकि बच्चों यहां पर देखो पहला कैपेसिटर जो है वो अनचार्ज्ड है और उसको डाइलेक्ट्रिक से फिल किया, जबकि दूसरा वाला जो है उसको तुमने V से चार्ज किया है, ठीक है। तो बेटा आंसर हमारा क्या आ जाएगा V upon K plus one. कितने बच्चों का आंसर यही आ रहा था, कितने बच्चों का आंसर बेटा यही वाला आ रहा था, फटाफट बताओ कितने बच्चों का आंसर एग्जैक्ट यही था, ठीक है, कितने बच्चों का आंसर यही आ रहा था। चलो बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। तो V upon K plus one बहुत ही अच्छा है, ठीक है। अब बच्चों यहां पर एक और बढ़िया क्वेश्चन देखते हैं, ये थोड़ा सा कॉन्सेप्ट भी है, हल्की सी थ्योरी भी है, ठीक है, ध्यान से देखो। सर यहां पर हमसे बोला गया है, पढ़ लो जल्दी से क्वेश्चन बेटा। यहां पर बोला गया एक पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है, जो यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में मूव कर रहा है। एक पॉजिटिव चार्ज है बच्चों जो यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में मूव कर रहा है। कह रहे हैं कि वो V1 potential से V2 potential में जाता है। तो मान लो बच्चों इस पूरे पर पोटेंशियल कितना है V1, और बच्चों यहां पर सब जगह पोटेंशियल कितना है V2। मान लो बच्चों यहां पर पोटेंशियल है V1 और यहां पर पोटेंशियल कितना है V2, ठीक। अब हमें क्या बोला बच्चों, यहां पर हमें बोला गया है कि V2 जो है वो छोटा है V1 से, मतलब आप कह सकते हो V1 बड़ा है, तो ये बेटा हायर पोटेंशियल है, ये हायर पोटेंशियल है, और ये वाला बेटा अगर हम देखें तो लोअर पोटेंशियल है, सही है। अच्छा, अब बच्चों हमें बोला गया कि जो पॉजिटिव चार्ज है वो पॉजिटिव चार्ज यहां से यहां पर जा रहा है, तो आपको बताना है कि बच्चों पार्टिकल की स्पीड बढ़ेगी कि कम होगी। तो सबसे पहले एक बात समझो बच्चों, आपको याद है पोटेंशियल एनर्जी को आप कैसे लिख सकते हो? पोटेंशियल एनर्जी को लिख सकते हो charge into potential. Potential energy को क्या लिख सकते हो? Charge into potential. अब चार्ज तो आपको पता है सर पॉजिटिव है, इसका क्या मतलब है? इधर से इधर जाने पर बच्चों पोटेंशियल डिक्रीज कर रहा है, हायर से लोअर, यानी कि पोटेंशियल बेटा डिक्रीज कर रहा है, इधर से इधर जाने पर पोटेंशियल डिक्रीज कर रहा है। बच्चों अगर पोटेंशियल डिक्रीज करेगा, सोचो अगर पोटेंशियल डिक्रीज कर रहा है तो पोटेंशियल एनर्जी भी तो डिक्रीज करेगी। अगर पोटेंशियल डिक्रीज कर रहा है तो बच्चों पोटेंशियल एनर्जी भी तो डिक्रीज होगी। हाँ सर। तो यार मुझे एक बात बताओ, और टोटल एनर्जी आप जानते हो कंजर्व होती है, यानी कि बच्चों काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी का सम हमेशा कांस्टेंट होता है। हो गया आंसर, सॉल्व हो गया भाई। इधर से इधर गए, पोटेंशियल कम हुआ, पोटेंशियल कम हुआ तो पोटेंशियल एनर्जी कम हुई। बच्चों पोटेंशियल एनर्जी कम हुई तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी, और सर काइनेटिक एनर्जी अगर बढ़ गई तो स्पीड बढ़ जाएगी, तो स्पीड बढ़ जाएगी तो पहला आंसर आ जाएगा। बताओ कितने बच्चों का पहला आंसर आ रहा है? पहला आंसर आ रहा है, फटाफट बताओ भाई, पहला आंसर आ रहा है क्या? पहला पहला आंसर है। कितना आसान है बच्चों, सोचो, है ना। ऐसे क्वेश्चन नीट में आ जाते हैं, थ्योरेटिकल थोड़ा सा कॉन्सेप्ट, ज्यादा कोई कैलकुलेशन नहीं, सीधा सीधा क्वेश्चन। क्या बोला? इधर से इधर गए, पोटेंशियल डिक्रीज हुआ, चार्ज पॉजिटिव था तो पोटेंशियल डिक्रीज होने से पोटेंशियल एनर्जी भी डिक्रीज हो गई। बेटा पोटेंशियल एनर्जी डिक्रीज हुई तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी ना, ताकि दोनों का सम कांस्टेंट रहे, और काइनेटिक एनर्जी बढ़ने का मतलब है पार्टिकल की स्पीड बेटा इंक्रीज होगी। क्या सभी को क्लियर है? बोलो भैया, है ना, क्लियर है? हाँ जी सर क्लियर है। अब बच्चों यहां पर एक बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बहुत मजेदार क्वेश्चन है आपके सामने ये, ठीक है। इसमें मैं आपको बता दूं क्या दे रखा है बच्चों। ये जो आपको दिया है ना, ये इक्विपोटेंशियल सरफेस है। ये सब जो आपको दे रखी क्या है, इक्विपोटेंशियल सरफेस है। ये वाली जो सरफेस है वो 50 वोल्ट पर है, फिर 40 वोल्ट, 30 वोल्ट, 20 वोल्ट, 10 वोल्ट, ठीक है। मैं कोई भी दो सरफेस लेकर के आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करके दिखा सकता हूं, कोई भी दो सरफेस। अच्छा एक चीज और बच्चों, कोई भी दो सरफेस में अगर आप देखोगे तो जैसे ये वाला गैप अगर आप देखोगे तो कितना है, 10 है, यानी कि 10 मीटर का गैप है, है ना। कोई भी कहीं भी आप देख लो, दो सरफेस के बीच में इस तरीके से जो गैप है वो 10 मीटर का है एक्स एक्सिस के अलोंग। तो जरा बच्चों समझिएगा, हम मान लो यहां पर दो सरफेस ड्रॉ करते हैं, तो बेटा एक सरफेस तो ये हो गई, इसी के पैरेलल बच्चों यहां पर अगर आप देखो तो एक सरफेस ये है, ठीक है। हाँ अच्छा बच्चों एक बात बताओ, अगर ये 50 वोल्ट है तो ये 40 वोल्ट है, यानी कि यहां पर पोटेंशियल पूरा बेटा 50 वोल्ट है तो यहां का पोटेंशियल 40 वोल्ट है। आपको याद है कल मैंने आपको बताया था कि बेटा फील्ड की डायरेक्शन में चलने पर पोटेंशियल डिक्रीज होता है। तो जरा यहां पर, और दूसरी बात आपने क्या सीखी थी कि इक्विपोटेंशियल सरफेस इलेक्ट्रिक फील्ड के परपेंडिकुलर होती है। तो बच्चों अगर ये इक्विपोटेंशियल सरफेस है तो इलेक्ट्रिक फील्ड इसके परपेंडिकुलर होगी। हाँ सर, तो यहां पर अगर हम देखें तो बच्चों इलेक्ट्रिक फील्ड जो होगी वो इसके परपेंडिकुलर होगी। तो यहां पर देखो सर हम क्या करेंगे, ऐसे ड्रॉ करेंगे। तो यहां पर क्या हुआ कि सर इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे होगी, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड बच्चों इक्विपोटेंशियल सरफेस के परपेंडिकुलर होगी और फील्ड उस डायरेक्शन में होगी जिस डायरेक्शन में पोटेंशियल डिक्रीज हो रहा होगा। तो बेटा पोटेंशियल 50 वोल्ट से 40 वोल्ट हो गया, तो पोटेंशियल जिस डायरेक्शन में डिक्रीज हो रहा है फील्ड उसी डायरेक्शन में होगी। अब कुछ नहीं बचा, सिंपल चीज है, ध्यान से सुनना बच्चों। मुझे एक बात बताओ, <clears throat> ये जो डिस्टेंस है वो 10 दे रखी है, मतलब कौन सी, ये वाली जो डिस्टेंस आपको दी गई है वो बेटा कितनी दे रखी है, 10। जबकि एंगल अगर हम देखें तो बेटा ये वाला एंगल कितना है सर, 30 डिग्री है। क्या आप मुझे बता सकते हो ये डिस्टेंस क्या होगी? तो बेटा 30 के सामने क्या होगा, 10 साइन 30, यानी कि ये 10 है ये 30, तो ये जो डिस्टेंस आ गई वो आ गई 10 साइन 30, यानी कि बच्चों ये आ गया तुम्हारे पास 5 मीटर। अब तुम पता है क्या बोलोगे कि सर फील्ड कितनी है ई, और फील्ड की डायरेक्शन में कितना चल रहा है 5 मीटर, तो पोटेंशियल कितने से डिक्रीज हो रहा है 10 वोल्ट से। तो आप क्या बोलोगे कि सर पोटेंशियल जो यहां पर डिक्रीज हो रहा है <clears throat> वो 10 वोल्ट से डिक्रीज हो रहा है। जब यहां से आ जा रहा हो तो पोटेंशियल 10 वोल्ट से डिक्रीज हो रहा है, कितना चलने पर, 5 मीटर चलने पर, किसमें, ई में चलने पर। तो आप बोलोगे ई फील्ड में 5 मीटर चले तो पोटेंशियल 10 वोल्ट से कम हो गया। तो बच्चों ई यहां से कितना आ जाएगा <clears throat> 10 बाय 5, यानी कि 2 वोल्ट पर मीटर आ जाएगा। तो बेटा ऐसा तुम्हें कोई ऑप्शन अगर दिख रहा है तो वही सही है। ये बेटा बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है और सेक्शन बी में आएगा, आएगा तो बेटा ये सेक्शन बी में आएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन बेटा सेक्शन बी लेवल का क्वेश्चन है, आप एक बार पूरा क्वेश्चन देख लो, अगर समझ में आ गया है तो फटाफट आग लगा दो ताकि हम आगे बढ़े हैं, ठीक है। चलो भाई फटाफट बताओ बच्चों।
फटाफट बताओ बच्चों, फिर आगे बढ़ते हैं। क्या सभी को समझ में आ गया ये वाला क्वेश्चन? सिंपल सी बात है बच्चों कि फील्ड तुम्हें दे रखी है, तुम्हें यह देखना है कि फील्ड की डायरेक्शन में, फील्ड की डायरेक्शन में कितना चल रहे हैं, फील्ड की डायरेक्शन में कितना चल रहे हैं। सर फील्ड की डायरेक्शन में पांच मीटर चल रहे हैं, सर फील्ड की डायरेक्शन में पांच मीटर चल रहे हैं, तब जाके टेन वोल्ट से पोटेंशियल डिक्रीज हो रहा है। क्या सभी को बात क्लियर हो गई है? चैट बॉक्स में बेटा बता दो अगर क्लियर हो गई है तो, फिर हम आगे बात करेंगे। सही है? तो सर पहली बात, इक्विपोटेंशियल सरफेस और इलेक्ट्रिक फील्ड एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं। फील्ड की डायरेक्शन में चलने पर पोटेंशियल डिक्रीज होता है। दूसरी बात, फील्ड की डायरेक्शन में अगर हम x डिस्टेंस चल रहे हैं तो E इंटू एक्स बराबर क्या होगा? पोटेंशियल डिक्रीमेंट। तो ये सारी बातें बच्चों हमें समझनी है। क्या सभी को क्लियर है? मैं एक बार वापस से रिपीट कर दे रहा हूं, ठीक है? चलो बेटा कर देते हैं वापस से रिपीट, ध्यान से देखो बेटा। एक इक्विपोटेंशियल सरफेस ये है 50 वोल्ट की, एक इक्विपोटेंशियल सरफेस है ये है 40 वोल्ट की, ठीक। इस इक्विपोटेंशियल सरफेस से इस इक्विपोटेंशियल सरफेस तक जाओगे तो पोटेंशियल 10 वोल्ट से डिक्रीज हो जाएगा। क्या बात समझ में आ गई? यहां से यहां पर जाओगे तो पोटेंशियल 10 वोल्ट से डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है सर। अच्छा, हम ये जानते हैं कि इक्विपोटेंशियल सरफेस और इलेक्ट्रिक फील्ड जो होती है वो परपेंडिकुलर होती है। तो सर ये इक्विपोटेंशियल सरफेस, ये इलेक्ट्रिक फील्ड एक दूसरे के परपेंडिकुलर है, दिखा दिया। अब सर यहां से यहां पर जा रहे हैं तो पोटेंशियल डिक्रीज हो रहा है, तो बेटा फील्ड कितनी है ई, और फील्ड की डायरेक्शन में चल कितना रहे हो 5 मीटर, है ना, क्योंकि ये बेटा 10 दिया है, ये 30 है, तो ये 10 साइन 30 यानी कि 5 हो जाएगा। तो आप क्या बोलोगे सर फील्ड यहां पर कितनी है ई, फील्ड की डायरेक्शन में चले कितना 5, तो पोटेंशियल कितना डिक्रीज हुआ बेटा 10, तो E इंटू पांच बराबर 10, तो वहां से E की वैल्यू आपको 2 वोल्ट पर मीटर मिल गई। सही है ना बच्चों? तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको आना चाहिए। अब बेटा अगला क्वेश्चन जरा देखिएगा, यहां पर काफी अच्छा क्वेश्चन है ये भी। क्या ये बोल रहे हैं, सभी बच्चे इसको जरा अटेम्प्ट करें। कह रहे हैं कि जो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल है, ठीक है, किसी यूनिफॉर्मली चार्ज्ड स्फीयर की सरफेस पर इस चार्ज की वजह से वो बेटा 500 वोल्ट है। यानी कि आप कह सकते हो सर सरफेस पर जो पोटेंशियल है, जो के क्यू बाय are होता है, वो हमें कितना दिया है सर 500 वोल्ट, यानी कि 500 वोल्ट। तो हमसे ये कह रहे हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड उसकी सरफेस पर क्या होगी। बच्चों इलेक्ट्रिक फील्ड सरफेस पर क्या होती है, के क्यू बाय are square होती है। इसकी वैल्यू हमसे पूछी गई है।
सर ये कैसे सॉल्व करेंगे? तो बेटा ध्यान से देखो, तो चार्ज तुम्हें गिवन है three into ten power minus six, charge given है, ठीक है। तो देखो बेटा ऐसे क्वेश्चन कैसे सॉल्व करने हैं, क्योंकि इस क्वेश्चन में बच्चे पता फंस जाते हैं, वो कहते हैं कि सर आर तो गिवन नहीं है, आर गिवन नहीं है सर, कैसे सॉल्व करें? तो बेटा एक काम करो, तुम जरा ध्यान से देखो, अगर मैं we square find करूंगा तो क्या आएगा sir, K square Q square upon R square. लेकिन सर ऐसा क्यों करवा रहे हो, अभी बताते हैं। बेटा ई कितना है, तो ई तुम्हें दिया है K Q by R square. बच्चों एक बात बताओ, अगर मैं इनको डिवाइड कर दूं तो we square upon ई की वैल्यू क्या आएगी? तो we square upon ई क्या आएगा? तो यार देखो के क्यू का स्क्वायर से के क्यू कैंसिल हो जाएगा, तो एक के क्यू यहां पर बचेगा, और बेटा आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल तो कुछ नहीं बचेगा, आर अपने आप एलिमिनेट हो जाएगा। हम आर ही तो एलिमिनेट करना चाहते थे, क्योंकि क्वेश्चन में बेटा आर गिवन नहीं है, तो आर को हमने यहां से हटा दिया। तो बेटा यहां से अगर आप देखो तो इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू आ रही है sir K Q upon V square. क्या आ रही है sir, K Q by V square. अब जरा वैल्यू रखो, तो बेटा इलेक्ट्रिक फील्ड के की वैल्यू होती है nine into ten power nine. बेटा चार्ज तुम्हें कितना दिया है, three into ten power minus six, और बेटा पोटेंशियल दिया है पांच सौ, तो पांच सौ का स्क्वायर करना है, फाइव हंड्रेड का स्क्वायर करना है। बच्चों जब आप इसको सॉल्व करोगे, है ना, मैं चाहता हूं फटाफट इसको सॉल्व करके बताओ कि ये टेन से कम आ रहा है या टू हंड्रेड से ज्यादा आ रहा है, टेन ट्वेंटी के बीच में आ रहा है या पांच से कम आ रहा है। फटाफट बच्चों इसको सॉल्व करके बताओ कहां आ रहा है, फटाफट आंसर बताइए बच्चों, इसको सॉल्व करके बताओ ये किसके किसके बीच में आ रहा है, और गलत मत करना बेटा, फटाफट मुझे बताओ इसको सॉल्व करके कि आंसर किसके बीच में आ रहा है। ठीक है, थोड़ा टाइम ले लो, सॉल्व करो, फटाफट बताओ, ज्यादा टाइम नहीं, थोड़ा सा टाइम ले सकते हो आप। फटाफट बच्चों सॉल्व करो। कर लिया भैया, हो गया सॉल्व? यार बच्चों एक बात बताओ, ये सीधा सीधा नाइन इंटू थ्री कितना हो गया सर, ट्वेंटी सेवन, ठीक है। नीचे बच्चों अगर आप देखो तो ये कितना हो जाएगा सर, ट्वेंटी फाइव, है ना, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव। ऊपर अगर आप देखो तो टेन पावर नाइन और बेटा नीचे आएगा टेन पावर फोर, तो इससे कैंसिल करोगे टेन पावर फाइव और टेन पावर फाइव, और ये बच्चों कितना है टेन पावर माइनस सिक्स, तो यहां पर आपको मिल जाएगा टेन पावर माइनस वन, ऐसा आ जाएगा। अब सभी को आंसर दिख रहा होगा, बिल्कुल कर सकते हैं बेटा, पहले आप आर फाइंड कर सकते हो, ठीक है। देखो मैंने आपको तरीका बता दिया, ठीक है, सॉल्व तो आप कर ही लोगे। मेरी बात ध्यान से सुनो, कुछ बच्चे कह रहे हैं कि सर इसमें क्या हम ऐसा कर सकते हैं कि जैसे we square ये है, ई ये है, तो पहले हम यहाँ से आर फाइंड कर लेते, वो यहाँ रख देते। बिल्कुल कर सकते हो बेटा, उससे भी यही आएगा। आप यहाँ से आर फाइंड कर लो, यहाँ पुट कर दो, तो आप जैसे भी करना चाहो कर सकते हो। मेरा बस कहना यह है कि तुम, तुम्हें यहां पर आर को एलिमिनेट करना पड़ेगा, चाहे तुम आर फाइंड करके यहां रख दो, चाहे इसका स्क्वायर करके डिवाइड कर दो, जैसे भी आप करना चाहो बेटा कर सकते हो सॉल्व, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। बताइए बच्चों। हाँ बिल्कुल बेटा, बिल्कुल कर सकते हैं, ठीक है। तो मुझे लगता है क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब आप इसको आराम से कर लीजिएगा, परेशान ना होइए अभी, ठीक है। बच्चों ये वाला क्वेश्चन जरा देखो, ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, ठीक है। तो टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, इस क्वेश्चन पे आते हैं। हमें बच्चों यहां पर बोला गया है कि एक चार्ज क्यू है, ठीक है, जो कि यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है throughout the volume of a solid hemisphere. मतलब बच्चों यहां पर अगर आप देखो तो हमारे पास जो हेमिस्फीयर है वो सॉलिड है और चार्ज बच्चों अंदर पूरा यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट है। इस तरीके से बच्चों अगर आप देखो तो चार्ज क्यू पूरा यूनिफॉर्मली अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट कर दिया है। तो बेटा क्यू चार्ज यहां पर यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट कर दिया है हेमिस्फीयर में। बच्चों हमसे पूछा है कि सेंटर पर पोटेंशियल कितना होगा, मतलब सेंटर पे पोटेंशियल निकालना है। बच्चों एक बात बताओ, जैसा ये है, ध्यान से सुनना, जैसा ये है अगर वैसा ही मैं नीचे और लगा दूं, समझो जैसा ऊपर है वैसा ही नीचे और लगा दें और इसमें वही चार्ज फिर से भर दें, ठीक है, तो जितना चार्ज बेटा ऊपर था क्यू उतना ही चार्ज तुमने नीचे भी भर दिया क्यू, तो टोटल कितना हो गया सर, टू क्यू हो गया। कल मैंने बेटा आपको एक कॉन्सेप्ट बताया था, कल मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट बताया था कि सेंटर पर जो पोटेंशियल होता है वो थ्री बाय टू होता है सरफेस के पोटेंशियल का। अच्छा ये बताओ पूरे की वजह से सेंटर पे पोटेंशियल कितना आएगा, तो वो आएगा बेटा थ्री बाय टू। अच्छा पूरे की वजह से सरफेस पर कितना होगा, K into total charge divided by radius, K Q by R. Total charge है बेटा टू क्यू। तो यहां पर अगर आप देखो तो टू से टू कैंसिल हो गया, ये आ गया थ्री के क्यू बाय are. बच्चों ये जो थ्री के क्यू बाय are आ रहा है ये पूरे की वजह से आ रहा है, तो आधे की वजह से कितना होगा, तो इसका हाफ कर दो बेटा। अगर कंप्लीट, अगर दोनों की वजह से मिला के इतना आ रहा है तो आधे की वजह से क्या होगा, इसका हाफ कर दो। तो बेटा अगर हेमिस्फीयर की वजह से पूछा जाए, अगर हेमिस्फीयर की वजह से पूछा जाए तो बेटा ये आ जाएगा three by two K Q by R, ठीक है। तो बच्चों यहां पर देखो three by two K Q by R आना चाहिए, तो बताओ थ्री बाय टू कहीं आपको दिखाई दे रहा है, ये आ रहा है बेटा three by two K Q by R. तो फर्स्ट ऑप्शन बच्चों यहां पर सीधा सीधा सही है। तो ये मैं आपको बार बार बोल रहा हूं, ये चीज आपको आनी चाहिए कि अगर आपको सेंटर पर पोटेंशियल पूछा जाए तो वो सरफेस के पोटेंशियल का थ्री बाय टू टाइम्स होगा, ठीक है बच्चों। अगर आपसे पूछा जाए तो आप इस तरह से कर सकते हो।
ठीक है, क्लियर है? बताओ भाई सभी को क्लियर है? सही है ना? अरे बोलो भैया, ठीक है, सभी को क्लियर है? क्या कह रहे हैं बेटा? बिल्कुल बेटा बिल्कुल, ये कैलकुलेशन नहीं, इसमें ऐसे कर लेना, यहां से बेटा ई निकालोगे तो वो आ जाएगा v square by K Q. बिल्कुल बेटा बिल्कुल, है ना, वो ऊपर नीचे हो गया, इस ई को इधर ले जाओगे ना तो के क्यू नीचे आ जाएगा, तो v square by K Q आ जाएगा। ठीक है, अब आप इसको सॉल्व कर लेना, v की जगह यहां पर रख देना 500, के की जगह nine into ten power nine और क्यू की जगह बेटा कितना है three into ten power minus six. ठीक है, कर लेंगे सॉल्व बच्चों। ठीक है, ये वाला क्वेश्चन बताओ, ये वाला क्वेश्चन क्या सभी को समझ में आ गया बच्चों? ये वाला क्वेश्चन, ठीक है, three by two K Q by R, मतलब अगर तुम्हें सरफेस पर पोटेंशियल पता है, सेंटर पर पोटेंशियल निकालना है तो सीधा सीधा three by two K Q by R आप कर सकते हो। आ जाओ बेटा अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन बच्चों यहां पर आपको बोला जा रहा है कि टू चार्ज, ध्यान देना बच्चों, यहां पर बोला जा रहा है कि टू चार्ज कंडक्टिंग स्फीयर है जिनकी रेडियस है बच्चों R1 और R2 और उनकी जो सरफेस चार्ज डेंसिटी है वो सेम है। इंपॉर्टेंट बात बच्चों, यहां पर बोलना है सिग्मा की वैल्यू सेम है, सिग्मा की वैल्यू बेटा सेम है, ध्यान देना, दो स्फीयर है, दोनों के लिए सिग्मा की वैल्यू सेम है, लेकिन रेडियस अलग अलग है। तो मान लो बच्चों एक यहां पर है जिसका रेडियस R1 है, एक यहां पर मान लो जिसका रेडियस R2 है। कह रहे हैं कि दोनों पर सिग्मा सेम है, मतलब जितना सिग्मा इस पर है उतना ही सिग्मा इस पर है। कह रहे हैं कि जो पोटेंशियल है बेटा उसका रेशियो क्या आएगा, पोटेंशियल का रेशियो। तो बच्चों एक बात बताओ मुझे, पोटेंशियल क्या होता है सर? के क्यू बाय are. अब एक बड़ी बात बताएंगे, ध्यान से सुनना। सर पोटेंशियल होता है के क्यू बाय are, ठीक है बेटा। तुम्हें याद है सिग्मा क्या होता था? सिग्मा होता था चार्ज अपॉन एरिया। सिग्मा क्या होता है बेटा? Charge upon area. तो बेटा यहां से चार्ज निकालोगे तो क्या आएगा? Sigma into area. तो बेटा अगर आप चार्ज निकालोगे तो वो आएगा सिग्मा इंटू एरिया। अरे बोलो आएगा कि नहीं? और नीचे क्या है बच्चों? आर है। अब बताओ स्पीयर का एरिया कितना होता है बेटा? स्पीयर का एरिया होता है फोर पाई आर स्क्वायर. बच्चों स्पीयर का एरिया होता है फोर पाई आर स्क्वायर और नीचे क्या लिखा है सर? आर. अब एक आर से एक आर यहां पर कैंसिल हो जाएगा। तो बच्चों यहां पर अगर आप देखो तो सीधा सीधा आपको एक चीज दिखाई दे रही है कि जो पोटेंशियल आ रहा है, ठीक है बच्चों एक काम करो, के की जगह one by four pi epsilon naught रख दो, तो ये कितना आ जाएगा जब यहां रखोगे ना तो बच्चों फोर पाई से फोर पाई कैंसिल हो जाएगा, ये आ जाएगा sigma R by epsilon naught. जो पोटेंशियल आएगा बेटा वो आएगा sigma R by epsilon naught. आप चाहो तो ये फॉर्मूला भी बच्चों डायरेक्ट याद रख सकते हो। किसी भी स्फीयर की सरफेस पर पोटेंशियल बेटा के क्यू बाय are भी लिख सकते हो, सिग्मा के टर्म्स में बात करें तो sigma into radius upon epsilon naught भी लिख सकते हो। अब हमसे बच्चों यहां पर क्वेश्चन में कह रहा है कि सिग्मा दोनों के लिए सेम है, तो यार मुझे एक बात बताओ, पोटेंशियल हम क्या लिख रहे हैं, sigma R by epsilon naught, क्योंकि एक आर तो कैंसिल हो जाएगा, एक आर ऊपर बचेगा। तो बच्चों एक बात बताओ, अगर सिग्मा सेम है दोनों के लिए तो आप कहोगे potential is directly proportional to R, यानी कि बच्चों पोटेंशियल का रेशियो वही होगा जो आर का रेशियो होगा। यानी कि अगर आपसे पूछा जा रहा है बच्चों कि V1 by V2 की वैल्यू बताओ तो वो R1 by R2 के इक्वल होगी, यानी कि बेटा इसका फर्स्ट ऑप्शन यहां पर करेक्ट होगा। बताओ भाई कितने लोगों का आंसर ये आया है, बताओ भाई कितने बच्चों का आंसर एग्जैक्टली यही आ रहा है, फटाफट बताओ, है ना बेटा। सीधी सीधी बात है, अगर सिग्मा की वैल्यू सेम है तो V proportional to R आप लगा सकते हो, है ना, V proportional to R आप यहां पर बच्चों यूज कर सकते हो, ठीक है। लेकिन कब ऐसा लगाओगे बच्चों, ऐसा कब करोगे, जब आपको सिग्मा की वैल्यू सेम दे रखी हो, ठीक है। एक और क्वेश्चन है बच्चों बहुत बढ़िया, इसको जरा देखिए बच्चों। यहां पर अगर आप देखो क्या बोला गया है कि एक अनचार्ज्ड स्फीयर है मेटल का, जिसको आपने बच्चों यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में रख दिया है दो ऑपोजिट प्लेट्स के बीच में। तो पूछा है इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स कैसा होगा। यार बहुत ध्यान से डायग्राम देखो बच्चों। एक बात बताओ, कल मैंने आपको एक चीज बताई थी कि मेटल के अंदर जो फील्ड होती है वो जीरो होती है, बताया था कि नहीं कि सर मेटल के अंदर जो फील्ड होती है वो जीरो होती है, और मेटल की सरफेस पर जो फील्ड होती है बच्चों वो परपेंडिकुलर होती है। चलिए बताइए, ऐसा बताया था कि नहीं कि मेटल की सरफेस पर जो फील्ड होती है वो सरफेस के परपेंडिकुलर होती है। अब जरा यहां पर आ जाओ बच्चों, बच्चों यहां पर देखोगे तो इस तरह की फील्ड तो हो नहीं सकती, मेटल की सरफेस पर तो परपेंडिकुलर होनी चाहिए, तो ये तो बेटा गलत है। यहां देखोगे तो इन्होंने इलेक्ट्रिक फील्ड को मेटल के अंदर से निकाल दिया है, तो ये भी नहीं हो सकता क्योंकि अंदर फील्ड जीरो होती है। यहां बेटा देखो कहीं से भी तुम्हें हर जगह परपेंडिकुलर नहीं दिख रहा, तो ये भी नहीं हो सकती, और नेगेटिव से तुम दूर जाते हुए दिखाई दे रहे हो, वो भी नहीं हो सकता। यहां बच्चों अगर आप देखो तो फील्ड पॉजिटिव से नेगेटिव की ओर जा रही है, पहला पॉइंट। अंदर एक भी फील्ड लाइन नहीं है, मतलब अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू जीरो है। और सरफेस पर बच्चों अगर आप देखोगे तो फील्ड कैसी है सर, परपेंडिकुलर है। ध्यान से देखो, फील्ड सरफेस पर कैसी है सर, परपेंडिकुलर दिखाई दे रही है। फील्ड सरफेस पर बच्चों कैसी दिखाई दे रही है, 90 डिग्री पर दिखाई दे रही है, परपेंडिकुलर दिखाई दे रही है। यानी कि बच्चों इसका थर्ड ऑप्शन सही होगा।
जितने बच्चों का आंसर थर्ड आ रहा है बेटा फटाफट आग लगा दीजिए, पता चल जाए मुझे कि हाँ सभी बच्चे थर्ड ऑप्शन तक पहुंच गए हैं। मैंने दो बातें कल आपको बताई थी, मेटल के अंदर फील्ड जीरो होती है और दूसरा मैंने आपसे कहा था बच्चों कि सरफेस पर जो फील्ड होती है वो सरफेस के परपेंडिकुलर होती है। तो जिनका जिनका थर्ड ऑप्शन आ रहा है वो एक बार फटाफट मुझे बता दो, ठीक है। अब बच्चों यहां पर देखो क्वेश्चन, अब बिल्कुल एक्टिव हो जाइए। अब मैग्नेटिक फील्ड के भी क्वेश्चन बीच बीच में आपको मिलने वाले हैं, तो बिल्कुल एक्टिव हो जाइए बच्चों। यहां पर देखो बेटा क्वेश्चन क्या है, ठीक है, क्वेश्चन बहुत ध्यान से देखो यहां पर क्या है बच्चों। यहां पर हमें बोला गया है कि एक स्क्वायर लूप है, ठीक है, एक स्क्वायर लूप है, यहां पर आपको दिख रहा है बच्चों, एक स्क्वायर लूप आपको दिखाई दे रहा है जिसकी लेंथ है एल, ठीक है। और बच्चों लूप इस तरीके से रखा हुआ है, मतलब अगर आप ध्यान से देखो तो बेटा लूप यहां पर इस तरीके से रखा हुआ है, करंट इसमें ऐसे चल रही है, ऐसे चल रही है करंट I इसमें, और इसका जो साइड लेंथ है वो बेटा एल है, ठीक। अच्छा बच्चों मैग्नेटिक फील्ड तुम्हें किस तरीके से दे रखी है, तो सर मैग्नेटिक फील्ड हमें बी नॉट ऐसी दे रखी है। बच्चों हमसे पूछा गया है यहां पर कि जो टॉर्क होगा, ठीक है, टॉर्क होगा वो कितना होगा। बच्चों याद करो मैंने कल आपको टॉर्क का एक फॉर्मूला बताया था, फटाफट बच्चों बताओ कितने लोगों को टॉर्क का फॉर्मूला याद है, बताइए बच्चों टॉर्क का फॉर्मूला क्या होता था? सर टॉर्क होता था सर म्यू क्रॉस बी। बच्चों याद करो टॉर्क का फॉर्मूला क्या होता था सर, म्यू क्रॉस बी, या फिर तुम लिख सकते हो mu B sine theta, mu B sine theta, या फिर बच्चों म्यू क्रॉस बी, तुम इनमें से कोई भी फॉर्मूला लगा सकते हो। अब बच्चों मुझे एक बात बताओ, म्यू की डायरेक्शन कैसे निकालते थे? तो ध्यान से देखो बेटा, करंट कैसी है क्लॉकवाइज, अपने राइट हैंड की फिंगर्स को करंट के सेंस में घुमाओ, तो बेटा राइट हैंड की फिंगर्स को करंट के सेंस में घुमाओगे तो थंब अंदर की ओर आ रहा है, यानी कि बेटा जो म्यू है वो तो तुम्हारा अंदर की ओर हो गया, तो म्यू जो आ रहा है वो तो अंदर की ओर है, जबकि मैग्नेटिक फील्ड बेटा ऐसी है, तो म्यू अंदर की ओर है, मैग्नेटिक फील्ड ऐसी है, तो इनके बीच में एंगल कितना हो गया सर 90 डिग्री, क्योंकि म्यू अंदर की ओर है, मैग्नेटिक फील्ड प्लेन पर है, तो एंगल बच्चों कितना हो गया 90 डिग्री। तो यहां पर हम क्या लिख देंगे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है, ये हो गया बेटा म्यू बी साइन 90। अच्छा म्यू क्या होता है बेटा, करंट इनटू एरिया। क्या होता है सर, करंट इनटू एरिया। अच्छा सर करंट तो ठीक है, एरिया क्या होगा बेटा, एल स्क्वायर होगा, तो I L square B. बताइए क्या आपको यहां पर आंसर दिखाई दे रहा है? हमसे पूछा था सर टॉर्क कितना होगा मैग्नेटिक फील्ड का, तो ये तो बहुत आसान है, ठीक है, बहुत आसान है बच्चों, सीधा सीधा आंसर दिखाई दे रहा है।
बताओ कितने लोगों को लग रहा है कि सर इसका आंसर सेकंड आएगा, I L square B naught, बिल्कुल डायरेक्ट। तो क्या करना है बच्चों, म्यू क्रॉस बी यानी कि म्यू बी साइन 90 करके तुम यहां पर आंसर निकाल सकते हो। ठीक है बच्चों, बहुत बढ़िया। अब बच्चों यहां पर जरा इस क्वेश्चन को देखिएगा, ये वाला क्वेश्चन बच्चों, ये जो क्वेश्चन आपके सामने है अगेन काफी इंपॉर्टेंट है, बढ़िया क्वेश्चन है। ठीक है, ये बेटा आपको सेक्शन ए में भी मिल सकता है और सेक्शन बी में भी ये क्वेश्चन जा सकता है, क्योंकि दोनों के तरीके का है। ठीक है, इस क्वेश्चन को बेटा पढ़ते हैं। यहां पर हमसे बोला जा रहा है कि ग्रेविटी फ्री स्पेस है, यानी कि बच्चों आप कह सकते हो जी की वैल्यू यहां पर कितनी है, जीरो, यानी कि पूरे क्वेश्चन में कहीं भी तुम्हें ग्रेविटी कंसीडर नहीं करनी है। आगे बोला है कि यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड है, और हम ये चाहते हैं कि जो पार्टिकल है बच्चों वो विदाउट चेंज इन वेलोसिटी, मतलब पार्टिकल बच्चों जब पास हो इस फील्ड से तो उसकी वेलोसिटी में चेंज नहीं होना चाहिए। बच्चों क्या बोला है यहां पर, पार्टिकल की जो वेलोसिटी है उसे कांस्टेंट रखना है, पार्टिकल की वेलोसिटी को बच्चों कांस्टेंट रखना है। अब यार मुझे एक बात बताओ, अगर तुम्हें पार्टिकल की वेलोसिटी को कांस्टेंट रखना है तो इनमें से क्या-क्या यूज कर सकते हो, पॉसिबिलिटीज क्या हैं, है ना, मे हैव पॉसिबिलिटीज क्या हैं। तो बच्चों सबसे पहली पॉसिबिलिटी लेते हैं, कह रहे हैं इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो हो और मैग्नेटिक फील्ड नॉन जीरो हो, क्या इसमें पार्टिकल की वेलोसिटी कांस्टेंट रह सकती है? बिल्कुल रह सकती है। पता है कैसे? देखो बच्चों, वेलोसिटी कांस्टेंट होने का मतलब होता है नेट फोर्स का जीरो होना। नेट फोर्स का क्या होना? जीरो होना। अब ध्यान से सुनना सर, अगर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है तो यानी कि सिर्फ मैग्नेटिक फील्ड है। अब मान लो बच्चों की मैग्नेटिक फील्ड इधर है और जिस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड है उसी डायरेक्शन में अगर हम चार्ज को थ्रो कर दें, बताओ बच्चों एनर्जी पूरी है या नहीं है, कि एनर्जी खत्म हो गई है? बिल्कुल पढ़ते पढ़ते एनर्जी कुछ बची है या खत्म हो गई है, बताओ जल्दी। कि सर इतने क्वेश्चन तो हम नहीं करते ऐसे, पढ़ते पढ़ते एनर्जी बची है या एनर्जी पूरी खत्म हो गई है? कि सर अब जाएंगे थोड़ा आराम करेंगे, बहुत सारे क्वेश्चन कर लिए, थोड़ी देर बेटा और लगे रहो, मेहनत करनी है, सही है। अच्छे अच्छे क्वेश्चंस बता रहे हैं, देख लो, क्योंकि इनसे अगर कोई भी क्वेश्चन आ गया बेटा और फिर तुम्हारा गलत हो गया तो मुझे बहुत दिक्कत होगी, तुम्हें तो दुख होगा ही होगा, है ना। बात समझ में आई? तो बच्चों यहां पर देखो, मैग्नेटिक फील्ड बेटा इस डायरेक्शन में है, अगर मैं मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में पार्टिकल को थ्रो कर दूं तो यार मुझे एक बात बताओ, क्या फोर्स जीरो नहीं होगा?
क्योंकि कल ही मैंने आपको बताया था कि जब चार्ज को तुम फील्ड की डायरेक्शन में थ्रो करते हो तो उस पर कोई फोर्स नहीं होता है। जब चार्ज को तुम फील्ड की डायरेक्शन में थ्रो करते हो तो मैग्नेटिक फोर्स जीरो होता है। तो बेटा अगर तुम चार्ज को फील्ड की डायरेक्शन में फेंक दो तो मैग्नेटिक फील्ड इस पर कोई फोर्स नहीं लगाएगी। इलेक्ट्रिक फोर्स तो वैसे ही जीरो है, मैग्नेटिक भी नहीं लगा रहा है फोर्स, यानी कि फोर्स जीरो है। अगर फोर्स जीरो है तो वेलोसिटी कांस्टेंट रह सकती है। तो पहले वाली पॉसिबिलिटी तो सही है। अब जरा देखते हैं बेटा सेकंड पॉसिबल है कि नहीं है। सेकंड में कह रहे हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड भी है, मैग्नेटिक फील्ड भी है, फिर भी फोर्स जीरो हो जाए। अब ध्यान से सुनना बेटा, यार एक बात बताओ, इलेक्ट्रिक फोर्स क्या होता है? Q into E, और मैग्नेटिक फोर्स क्या होता है बेटा? Q V cross B। अरे होता है कि नहीं होता है? हाँ सर। और मैं कह रहा हूं नेट फोर्स जीरो हो जाए तो सर जीरो के बराबर कर दो। अरे बोलो भैया, क्लियर है ना बच्चों? बताइए। तो यार मुझे एक बात बताओ, ठीक है, कि चार्ज चार्ज ये तो हट जाएगा, तो बेटा यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी आ जाएगी? ये आ जाएगी बेटा minus V cross B. Electric field कितनी आ जाएगी sir? Minus V cross B. ध्यान से सुनो, अगर इलेक्ट्रिक फील्ड भी है और मैग्नेटिक फील्ड भी है, और जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो we cross B का उल्टा है, यानी कि नेगेटिव है, तो आप बच्चों ये बोल सकते हो यहां पर, यहां पर ये बोल सकते हो बच्चों कि अगर इलेक्ट्रिक फील्ड भी है मैग्नेटिक फील्ड भी है, लेकिन electric field minus of V cross B अगर ऐसा है तो बच्चों ये वाली कंडीशन भी पॉसिबल है, मतलब कि यहां पर भी पार्टिकल पर नेट फोर्स जीरो हो सकता है। <clears throat> तो बच्चों आंसर क्या जाएगा हमारा? फोर्थ आंसर जाएगा, बोथ वन एंड टू। क्या सभी को क्लियर है? बताओ बच्चों, सभी को क्लियर हो गया ये वाला, है ना? बेटा परेशान ना हो, ज्यादा टाइम आपका नहीं लेंगे, बस इंपॉर्टेंट चीजें बताएंगे, ध्यान से देखते चलो, ठीक है। <clears throat> देखो अब बच्चों यहां पर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और देखो, ये क्वेश्चन देखो बच्चों, यहां पर आपको क्या बोला गया है कि सर एक सोलेनॉइड है, इस सोलेनॉइड की लेंथ है 50 सेंटीमीटर, लेकिन इसमें मजेदार बात क्या है, <clears throat> इसमें वाइंडिंग्स की चार लेयर है बेटा, चार लेयर, मतलब जैसे एक लेयर पूरी बांध दी, फिर उसी के ऊपर एक और लेयर हो गई, फिर उसी के ऊपर एक और लेयर हो गई, एक और लेयर हो गई, तो चार लेयर की वाइंडिंग यहां पर कर रखी है आपने। और कहना है कि हर एक वाइंडिंग में 350 टन है, हर एक वाइंडिंग में 350 टन है, ठीक है सर। करंट अगर 6 एम्पियर है तो बच्चों ये कह रहे हैं सेंटर ऑफ सोलेनॉइड पर मैग्नेटिक फील्ड क्या होगी। तो बच्चों सबसे पहले तो याद करो मैग्नेटिक फील्ड होती थी mu naught N into I, है ना बट। अच्छा म्यू नॉट क्या होगा बच्चों? म्यू नॉट होगा 4 pi into ten power minus seven.
ये तो म्यू नॉट है। सर करंट कितनी है? तो बेटा करंट भी तुम्हें दे रखी है सिक्स एम्पियर। अब सारा खेल है बेटा एन का। याद करो एन क्या होता था, number of turns, number of turns per unit length. बेटा यूनिट लेंथ में कितने टर्न्स होंगे, वही यहां पर क्या था, एन था। तो यार मुझे एक बात बताओ, सबसे पहले सारी बात दिमाग में होनी चाहिए। पहली बात क्या है सर, 50 सेंटीमीटर लेंथ है। दूसरी बात 350 टन एक वाइंडिंग में है और ऐसी चार लेयर हैं, चार लेयर हैं। मतलब क्या है बेटा, ध्यान से देखो, सबसे पहले 350 टन, 350 टन तो एक लेयर में है, ऐसी टोटल चार लेयर हैं बेटा, तो टोटल कितने टन्स हो गए, 350 इंटू फोर डिवाइडेड बाय कितनी लेंथ है इसकी, क्योंकि पर यूनिट लेंथ देखना है, तो लेंथ कितनी है, हाफ मीटर। यार 50 सेंटीमीटर का मतलब है हाफ मीटर, सही है। बस अब आपका आंसर आ जाएगा। क्या बात समझ में आ गई? तो इंपॉर्टेंट चीज क्या थी बेटा यहां पर, ये वाली चीज लिखना कि एक लेयर में 350 टन्स है, ऐसी चार लेयर हैं, तो 350 into four total number of turns आ गए, डिवाइडेड बाय लेंथ जो कि यहां पर कितनी है, हाफ मीटर। क्या सभी को समझ में आ गया ये वाला पॉइंट? बोलो भैया, बहुत बढ़िया। अच्छा कुछ बच्चे बता भी रहे साथ ही साथ कि सर इसमें फोर से मल्टीप्लाई करो, ठीक है। एक और क्वेश्चन बच्चों देखो यहां पर, बच्चों यहां पर बोला गया है कि स्क्वायर करंट है, ठीक है, पी क्यू आर एस, और बेटा यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में रखी हुई है, और मैग्नेटिक फील्ड बच्चों पी एस के अलोंग है। मतलब ध्यान से देखो बेटा, ये आपको दे रखा है पी क्यू आर एस, और जो मैग्नेटिक फील्ड आपको दे रखी है बच्चों वो ऐसी है, मैग्नेटिक फील्ड ऐसी है, ठीक है। अब करंट भी मान लो यहां पर ऐसी कुछ चल रही होगी, है ना, ऐसे मान लो कुछ करंट चल रही होगी। बच्चों आपसे यहां पर बोला है कि जो साइड पी क्यू दिख रही है ना, पी क्यू, इस साइड पी क्यू पर कितना फोर्स है, तो साइड पी क्यू पर जो फोर्स है वो एफ है। तो हमसे पूछा है बच्चों कि साइड आर एस पर कितना फोर्स होगा। यार मुझे एक बात बताओ, कल मैंने आपको बताया था कि कोई भी लूप अगर यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में रखा होता है तो उस पर नेट फोर्स कितना होता है, जीरो। बच्चों कोई भी लूप अगर यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में रखा होता है तो उस पर नेट फोर्स कितना होता है, जीरो, ठीक है। अब बच्चों ये बताइए कि अगर हम यहां पर बोले कि इस पूरे लूप पर नेट फोर्स कितना होगा तो वो जीरो है। अच्छा फोर्स को ऐसे ब्रेक कर सकते हो, force on P Q plus force on Q R plus force on R S plus force on S P या पी एस जो भी आप बोल दो, और बेटा ये कितना हो गया, जीरो।
बच्चों ध्यान से सुनो, जो करंट मैग्नेटिक फील्ड के पैरेलल है उस पर तो वैसे भी फोर्स जीरो होगा। जैसे ये वाली करंट मैग्नेटिक फील्ड के पैरेलल है तो फोर्स जीरो, ये वाली करंट मैग्नेटिक फील्ड के पैरेलल है एंटी पैरेलल है तो फोर्स जीरो, यानी क्यू आर और पी एस पर तो वैसे ही जीरो होगा। तो बेटा क्यू आर पे जीरो हो गया, पी एस पे जीरो हो गया। इसका मतलब क्या हुआ कि sir force on P Q plus force on R S ये क्या होना चाहिए सर, जीरो। यानी कि बेटा इसका और इसका फोर्स का सम होना चाहिए जीरो। अब अगर इस पर फोर्स एफ वेक्टर है तो इस पर अपने आप माइनस एफ वेक्टर हो जाएगा। क्या बात समझ में आई? बिल्कुल सिंपल है बच्चों। भाई चार साइड हैं, जो दो साइड मैग्नेटिक फील्ड के पैरेलल है उन पर इंडिविजुअल वैसे भी फोर्स जीरो है, और जो दो साइड आपको दी गई हैं उनमें एक पर एफ है तो दूसरे पर माइनस एफ लोगे ना, तभी तो बच्चों नेट फोर्स जीरो आएगा। तो वो चीज आपको यहां पर यूज करनी है, ठीक है। तो बेटा इसका सेकंड ऑप्शन होगा। क्या सभी को बात समझ में आ गई? इसका सेकंड ऑप्शन आएगा बच्चों, ठीक है। तो सेकंड ऑप्शन यहां पर करेक्ट होगा, सही है, सभी को समझ में आ गया, ठीक है। चलो भाई अब बच्चों यहां पर एक और क्वेश्चन देखिए। बच्चों यहां पर हमें बोला गया है कि अगर हमारे पास कोई सोलेनॉइड है, वेरी लॉन्ग सोलेनॉइड है, लेकिन बच्चों हमें मैग्नेटिक फील्ड कहां पर फाइंड करनी है, एंड ऑफ दी सोलेनॉइड, मतलब सोलेनॉइड के एक एंड पर फाइंड करनी है। तो कल मैंने आपको बताया था कि भाई कोई भी आपको सोलेनॉइड ऐसा दिया जाए, इसके एंड पर जब आप मैग्नेटिक फील्ड निकालते हो तो वो आती है बेटा mu naught N I by two. कल मैंने आपको बताया था ये। तो बेटा इसका आंसर सीधे सीधे तुम क्या दे दोगे, mu naught N I by two. यानी कि कोई भी सोलेनॉइड आपको दे रखा है उसके एंड पर अगर आपसे मैग्नेटिक फील्ड पूछी जा रही है तो वो क्या होगी बेटा, mu naught N I by two. अब बच्चों इस क्वेश्चन को देखो, ये क्वेश्चन का आंसर तो आप देखते ही बता दोगे। बच्चों यहां पर बोला है कि पार्टिकल का मास कितना है, एम, चार्ज है क्यू, काइनेटिक एनर्जी है के। जब वो मैग्नेटिक फील्ड में एंटर करता है, कह रहे तीन सेकंड बाद उसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी। तो कल मैंने आपको बताया था कि sir work done by magnetic field हमेशा जीरो होता है, मैग्नेटिक फील्ड का वर्क डन हमेशा जीरो होता है। जब मैग्नेटिक फील्ड वर्क ही नहीं करेगी तो बेटा काइनेटिक एनर्जी में किसी तरह का कोई चेंज नहीं होगा। अब जब काइनेटिक एनर्जी चेंज नहीं होगी तो जो काइनेटिक एनर्जी बेटा तुम्हारी इनिशियल है वही काइनेटिक एनर्जी तुम्हारी फाइनल होगी। तो यानी कि बेटा काइनेटिक एनर्जी इनिशियल बराबर काइनेटिक एनर्जी फाइनल। तो बताओ अगर इनिशियल के थी तो बेटा फाइनल भी कितनी होगी, के होगी, यानी काइनेटिक एनर्जी में कोई चेंज नहीं होगा।
बताओ भैया क्लियर हो गया ये वाला पॉइंट? बच्चों बताओ, अगर मैग्नेटिक फील्ड में कोई भी चार्ज मूव कर रहा है तो हमेशा याद रखना उसकी काइनेटिक एनर्जी कभी चेंज नहीं होगी। तो काइनेटिक एनर्जी हमेशा के रहेगी, स्पीड कभी चेंज नहीं होगी, स्पीड हमेशा वी रहेगी। तो ना तो स्पीड चेंज होगी ना काइनेटिक एनर्जी चेंज होगी, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड का जो वर्क डन होता है बच्चों वो हमेशा कितना होता है, zero. Work done by magnetic field हमेशा क्या होता है, जीरो। अब बच्चों एक क्वेश्चन और देखो, और बढ़िया क्वेश्चन देखो क्या है, कह रहे हैं कि एक हॉलो कंडक्टिंग पाइप है। तो बच्चों यहां पर हम एक ड्रॉ कर लेते हैं, एक हॉलो कंडक्टिंग पाइप को हमने ऐसे ड्रॉ कर दिया। इसकी जो रेडियस है बच्चों वो 15 सेंटीमीटर है। इसकी रेडियस कितनी है सर, 15 सेंटीमीटर है, ठीक है। आगे बोला जा रहा है कि बच्चों इसमें जो करंट है वो 2 एम्पियर की है। बच्चों ध्यान देना, इसमें जो करंट चल रही है वो अलोंग दी सरफेस चल रही है और अलोंग दी सरफेस 2 एम्पियर की करंट इसमें चल रही है। बच्चों आगे हमें बोला गया है कि इसकी वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड है वो जीरो है। कह रहे हैं कि यहां से डिस्टेंस x पर जो मैग्नेटिक फील्ड जीरो है। बच्चों याद करो तो कह रहे हैं x क्या होगा। यार एक बात बताओ, मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू कहां पर जीरो होती थी? कल मैंने इसका ग्राफ भी आपसे बनवाया था, मैंने आपको कल ये बताया था कि अगर मैग्नेटिक फील्ड का आर के साथ बच्चों ग्राफ प्लॉट करें तो मैग्नेटिक फील्ड जब तक आप सरफेस तक नहीं पहुंच जाते हो वो जीरो रहती है, और इसके बाद बच्चों फिर ऐसे डिक्रीज होती थी। तो मैग्नेटिक फील्ड बच्चों अंदर अंदर सभी जगह क्या होगी, जीरो होगी। बताओ होगी कि नहीं होगी? तो हमसे ये पूछ रहे हैं कि इनमें से कितनी डिस्टेंस पर मैग्नेटिक फील्ड जीरो होगी। तो यार सीधी सी बात है, जब तक हम सरफेस से अंदर अंदर होंगे वहां पर मैग्नेटिक फील्ड सभी जगह जीरो होगी। सरफेस बच्चों कितनी दूर है, 15 सेंटीमीटर पे, तो 15 सेंटीमीटर से पहले तक सभी जगह मैग्नेटिक फील्ड कितनी है, जीरो। तो यानी कि आप कह सकते हो कि 15 सेंटीमीटर से पहले पहले जीरो है, तो 10 सेंटीमीटर पे जीरो होगी कि नहीं होगी? हाँ सर होगी। बाकी सारे पॉइंट बेटा आउटसाइड पॉइंट है, तो वहां पर मैग्नेटिक फील्ड जीरो होगी ऐसा हम नहीं कह सकते। सही है ना बच्चों? तो ये बहुत छोटे छोटे पॉइंट्स हैं, इनको गलत मत करना, ठीक है। एक बेटा ये वाला क्वेश्चन देखो, इसमें क्या बोला गया है कि बच्चों यहां पर दो कंसेंट्रिक कॉइल्स आपको दी गई हैं जिनके प्लेन आपस में परपेंडिकुलर हैं, दोनों में बच्चों इक्वल करंट फ्लो हो रही है और सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड आई है, मतलब सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड बी है। यार मुझे एक बात बताओ, किसी एक सर्कुलर कॉइल के सेंटर पे मैग्नेटिक फील्ड क्या होती है बच्चों? Mu mu naught I upon two R, ठीक है। यार ध्यान से सुनना मेरी बात, अगर मैं आपसे बोलूं कि सर एक कॉइल ये है और यहां पर सर देखें तो दूसरी कॉइल मान लो बच्चों ऐसे आपको दे रखी है, ठीक है, ऐसे दे रखी है। अब यार मुझे एक बात बताओ, जितनी करंट बच्चों इसमें है उतनी ही करंट इसमें है, तो अगर इस वाले की वजह से मैग्नेटिक फील्ड बच्चों हम देखें, ठीक है, और इस वाले की वजह से मैग्नेटिक फील्ड देखें, तो मान लो बच्चों एक की मैग्नेटिक फील्ड आ गई mu naught I upon two R, ठीक है, या थोड़ी देर के लिए इसको बी नॉट मान लो कि किसी एक की वजह से मैग्नेटिक फील्ड कितनी है बी नॉट, बेटा दूसरे की वजह से भी मैग्नेटिक फील्ड कितनी है बी नॉट, और जब दोनों कॉइल परपेंडिकुलर हैं तो उनकी रिस्पेक्टिव मैग्नेटिक फील्ड भी परपेंडिकुलर होंगी। बताओ बच्चों, तो आप यहां पर क्या कह सकते हो कि sir B naught B naught का जो रिजल्टेंट आएगा वो सर कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा बच्चों बी नॉट रूट टू। इसी की वैल्यू तुम्हें यहां पर क्वेश्चन में बी दे रखी है, कह रहे हैं पहले मैग्नेटिक फील्ड बी थी, यानी कि बच्चों बी की वैल्यू यहां पर क्या है बी नॉट रूट टू है। क्या बात समझ में आ गई भाई? दो कॉइल बच्चों हमारे पास दे रखी है, अगर एक कॉइल की मैग्नेटिक फील्ड बी नॉट है तो दूसरी कॉइल की मैग्नेटिक फील्ड भी बी नॉट होगी, और दोनों कॉइल एक दूसरे के परपेंडिकुलर है तो उनकी मैग्नेटिक फील्ड्स भी आपस में परपेंडिकुलर होंगी, तो बी नॉट बी नॉट का रिजल्टेंट आ जाएगा बेटा बी नॉट रूट टू, यानी कि नेट मैग्नेटिक फील्ड हो गई बेटा बी नॉट रूट टू। सही है। अच्छा आगे इन्होंने बोला कि अगर किसी एक कॉइल की जो करंट है वो जीरो हो जाए, बेटा किसी भी एक कॉइल की करंट अगर जीरो हो गई, किसी भी एक कॉइल की करंट जीरो हो गई, तो अब सिर्फ एक ही कॉइल की मैग्नेटिक फील्ड रह जाएगी। यानी कि इस समय अगर हम देखें तो जो रिजल्टेंट मैग्नेटिक फील्ड होगी वो सिर्फ बी नॉट रह जाएगी। भाई पहले दो बी नॉट थे और दोनों का रिजल्टेंट निकाल लेते, अब एक में तुमने करंट जीरो कर दी तो सिर्फ एक ही बी नॉट रह गया। और बच्चों बी नॉट की वैल्यू यहां से निकालोगे तो बी बाय रूट टू आ जाएगा। कितना आ जाएगा sir? B by root two. यानी कि यहां पर देखें तो बेटा थर्ड आंसर इसका करेक्ट होगा। बच्चों यहां पर थर्ड आंसर इसका करेक्ट होगा, बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, गलत मत करना, थर्ड आंसर इसका करेक्ट होगा। सही है बच्चों। अच्छा अब जरा बच्चों यहां पर आ जाओ, एक और बढ़िया क्वेश्चन, ठीक है बच्चों। यहां पर अगर आप देखो तो हमसे क्या बोला है कि स्ट्रेट वायर है जिसकी लेंथ कितनी है सर, एल है, है ना, स्ट्रेट वायर है जिसकी लेंथ कितनी है, एल। तो मतलब बच्चों यहां पर देखो, यहां पर बच्चों अगर आप देखो तो बच्चों आपको बोला गया है कि स्ट्रेट वायर है जिसकी लेंथ एल है और आपको एंड के सामने एल डिस्टेंस पर बताना है कि मैग्नेटिक फील्ड क्या होगी, ठीक है। देखो तो बच्चों यहां पर एल लेंथ का एक वायर है और यहां पर अगर आप देखो तो एल डिस्टेंस पर एक पॉइंट पी है जहां पर हमें मैग्नेटिक फील्ड फाइंड करनी है। तो कैसे फाइंड करेंगे सर, इसका सीधा सीधा मैंने आपको तरीका बता रखा है। क्या था बच्चों, आप ये बताओ अगर ये एल है ये एल है तो ये एंगल सर 45 होगा कि नहीं होगा? हाँ सर होगा। तो पॉइंट पी पर बच्चों मैग्नेटिक फील्ड क्या आएगी, याद करो mu naught I divided by four pi R into sine theta. कल मैंने ये फॉर्मूला आपको बताया था बच्चों।
तो बताओ ये 45 डिग्री का एंगल बना रहा है तो क्या होगा बेटा, mu naught I divided by 4 pi, बच्चों परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितनी है एल, और यहां पर हो जाएगा साइन 45, और साइन 45 बच्चों कितना होता है वन बाय रूट टू, यानी कि ये आंसर आ जाएगा बेटा हमारे पास mu naught I divided by 4 pi L और साथ में आ गया वन बाई रूट टू। आप चाहो तो बेटा रूट टू से मल्टीप्लाई और रूट टू से डिवाइड कर दो, ठीक है, तो आपको बच्चों ये वाला ऑप्शन मिल जाएगा। ध्यान से देखो ये वाला ऑप्शन मिल जाएगा थर्ड वाला। अगर आप रूट टू से मल्टीप्लाई रूट टू से डिवाइड करोगे तो नीचे एट आ जाएगा और ऊपर रूट टू आ जाएगा, तो ये थर्ड ऑप्शन बच्चों आपको यहां पर मिल जाएगा। कर पाएंगे बच्चों बताइए, है ना, सिंपल क्वेश्चन है लेकिन प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी बच्चों, ठीक है। इधर आ जाओ बच्चों, एक क्वेश्चन आपको ये दिया गया है, ये भी उसी तरह का क्वेश्चन है बच्चों। आपको बोला गया एक सर्कुलर लूप है जिसका एरिया इतना है, करंट उसमें इतनी है, और ध्यान से देखना कह रहे हैं उसका जो प्लेन है वो मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर है। बच्चों ध्यान देना कि जो उसका प्लेन है वो मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर है। मतलब ये कि बच्चों अगर मान लो, मैं मान लूं कि यहां पर सर्कुलर लूप ऐसा है, सर्कुलर लूप मान लो बच्चों ऐसा है, तो जो सर्कुलर लूप है उसका प्लेन मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर है। तो मान लो बच्चों लूप ऐसा है, ठीक है, तो इसमें जो मैग्नेटिक फील्ड है वो कैसी है, मान लो ऐसी है। भाई देखो लूप का प्लेन ये हो गया तो मैग्नेटिक फील्ड मैंने ऐसा मान लिया उसके परपेंडिकुलर। भाई लूप का प्लेन बच्चों बोर्ड का प्लेन हो गया, तो मैग्नेटिक फील्ड को बोर्ड के परपेंडिकुलर कर दिया। तो लूप और मैग्नेटिक फील्ड अगर आप देखो तो बच्चों यहां पर एक दूसरे के परपेंडिकुलर है, सही है। अच्छा अब बच्चों हमसे यहां पर यह पूछा गया टॉर्क कितना होगा। यार एक बात बताओ, अगर लूप ऐसा है, ठीक है, तो थोड़ी देर के लिए बच्चों ये मान लो कि करंट ऐसे है इसमें, ठीक है, तो यार एक बात बताओ इसका म्यू कैसा होगा। तो बच्चों देखो करंट के सेंस में फिंगर्स को कर्ल करो, राइट हैंड की, राइट हैंड की फिंगर्स को करंट के सेंस में घुमाओ तो थंब आपको मैग्नेटिक मोमेंट की डायरेक्शन देगा। तो करंट के हिसाब से मैग्नेटिक मोमेंट बेटा बाहर की तरफ आ रहा है, यानी कि मैग्नेटिक मोमेंट भी बाहर की तरफ है और मैग्नेटिक फील्ड भी बाहर की तरफ है। तो इनके बीच में बेटा एंगल कितना हो गया, जीरो डिग्री। और जब एंगल जीरो हो गया तो टॉर्क क्या होता है बेटा, म्यू बी साइन थीटा, यानी कि ये हो जाएगा बेटा म्यू बी साइन जीरो, यानी कि ये आ जाएगा सर जीरो। क्या बात सबको समझ में आ गई सर? सीधा सीधा हमें मिल जाएगा जीरो। क्यों? क्योंकि सर अगर मैग्नेटिक मोमेंट और मैग्नेटिक फील्ड सेम डायरेक्शन में है तो आपको वहां पर कितना टॉर्क मिलेगा, जीरो। बात समझ में आ गई? तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है बच्चों, ये दिमाग में होना चाहिए।
एक बच्चों बढ़िया क्वेश्चन है, ठीक है, ऐसा क्वेश्चन भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। क्या है बच्चों, यहां पर आपको एक कैपेसिटर दे रखा है, ठीक है, और ये बोल रहे हैं जो कैपेसिटर है उसकी पहले कैपेसिटेंस क्या थी, सी थी, यानी कि सी की वैल्यू बच्चों क्या है, A epsilon naught by D. ये पहले वाली कैपेसिटेंस है जब एयर था। फिर हमने क्या किया बच्चों, यहां पर मेटल भर दिया, ध्यान से सुनना, यहां पर हमने क्या किया, डी बाय टू थिकनेस में मेटल फिल कर दिया। ये जो बच्चों डी बाय टू थिकनेस दिख रही है, इसमें हमने मेटल भर दिया। तो ये कह रहे हैं कि डी बाय टू थिकनेस में मेटल भर दिया तो न्यू कैपेसिटेंस क्या होगी। बच्चों एक बात समझो, जितने रीजन में मेटल होगा उतने रीजन में अगर आप देखें तो इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगी। बताओ ऐसा है या नहीं है? जहां पर बच्चों मेटल है उस रीजन में इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है, और जहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड ही नहीं है वहां पर कोई एनर्जी भी स्टोर नहीं हो सकती। मतलब कि उस मेटल में स्टोर्ड एनर्जी क्या हो गई, जीरो हो गई। मतलब कि अगर फील्ड जीरो है तो बेटा एनर्जी भी वहां पर स्टोर्ड नहीं होगी, यानी उतना रीजन की कैपेसिटी जीरो हो जाएगी, उतने रीजन की कैपेसिटी जीरो हो जाएगी। बात समझ में आ गई? यानी कि जितने रीजन में मेटल की प्लेट है, जितने रीजन में बच्चों मेटल की प्लेट है उतने रीजन की कैपेसिटी कुछ भी नहीं होगी, वो अलग पार्ट कैपेसिटेंस में काउंट नहीं होगा। तो सोचो अगर d बाई टू थिकनेस की मेटल प्लेट है तो तुम d बाई टू यहां से हटा दो, तो d में से d बाई टू गया, कितना बचा, d बाई टू, यानी कि एयर कितने में है, d बाई टू में है, बस उसी की कैपेसिटी निकाल लो। तो बाद वाली कैपेसिटेंस बच्चों क्या हो जाएगी, A epsilon naught by D, और कौन सा d लेना है, जिसमें एयर है, यानी कि बच्चों d बाई टू, क्योंकि जितने स्पेस में बच्चों मेटल की प्लेट है उतने स्पेस में इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है, वहां पर कैपेसिटेंस नहीं होगी, वहां पर एनर्जी स्टोर नहीं होगी। तो इस वाले पार्ट में कोई एनर्जी नहीं होगी, आप इसको हटा दो। बचा कितना, d बाई टू, उसके हिसाब से निकाल लो। तो बेटा क्या आ जाएगा, A epsilon naught by D into two. तो मतलब अगर आप ध्यान से देखो बच्चों तो जो कैपेसिटी है, जो कैपेसिटेंस है वो कितनी हो गई सर, टू सी, क्योंकि ये चीज सी है तो ये कितना हो जाएगा, टू सी। क्या सभी को क्लियर है ये वाला पॉइंट? तो बेटा इसका जो जाएगा वो सेकंड ऑप्शन जाएगा। आपसे कह रहा कि न्यू कैपेसिटेंस क्या हो जाएगी, तो बच्चों न्यू कैपेसिटेंस यहां पर टू सी हो जाएगी। क्लियर है? तो आपने यहां पर क्या किया कि सर मेटल प्लेट वाला तो अपने किसी काम का है नहीं, बची हुई डी बाई टू में ही एनर्जी स्टोर होगी, तो उसके हिसाब से हमने कैपेसिटेंस फाइंड कर ली। सही है बच्चों, क्लियर है सभी को? कर लेंगे। अब बच्चों एक क्वेश्चन और देखो, ठीक है, एक क्वेश्चन बच्चों और देखो, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है बच्चों। यहां पर अगर आप देखें, ठीक है, थक गए होगे ना आप लोग पढ़ते पढ़ते, क्यों भाई?
क्या हालत खराब हो चुकी है, थक गए हैं? दिमाग सबका चल रहा है या नहीं चल रहा है? दिमाग बराबर काम कर रहा है या नहीं कर रहा है? बच्चों यहां पर जो क्वेश्चन आपको दिया गया है इसमें पता है क्या बोल रहे हैं? इसमें बोल रहे हैं कि भाई ये हमारे पास एक कैपेसिटर है और यहां पर बच्चों एक बैटरी है, और इस बैटरी में बच्चों डाइलेक्ट्रिक हम धीरे धीरे इंसर्ट कर रहे हैं। एक्चुअल में हम कर क्या रहे हैं, पहले डाइलेक्ट्रिक इंसर्ट करेंगे फिर वही डाइलेक्ट्रिक इससे बाहर भी निकल आएगा। यानी कि इनिशियली अगर आप देखो तो ये जो डाइलेक्ट्रिक है बच्चों पहले इसमें अंदर जाएगा, फिर बाद में ये इससे बाहर भी निकलेगा। अच्छा बच्चों एक बात बताओ, जब डाइलेक्ट्रिक अंदर जा रहा होगा तो कैपेसिटेंस इंक्रीज कर रही होगी, क्योंकि डाइलेक्ट्रिक फिल करने से कैपेसिटेंस बढ़ती है। तो जब ये डाइलेक्ट्रिक अंदर जा रहा होगा तो कैपेसिटेंस बढ़ रही होगी, और जब ये डाइलेक्ट्रिक बाहर निकल रहा होगा तो कैपेसिटेंस कम हो रही होगी। क्या ये बात समझ में आती? हाँ सर। अब यार मुझे एक बात बताओ, जब बच्चों कैपेसिटेंस बढ़ रही होगी, पहले वो वाला सिचुएशन आपको समझाते हैं, फिर वो सिचुएशन देखेंगे जब कैपेसिटेंस कम हो रही होगी। ठीक है, देखो बच्चों अगर कैपेसिटेंस बढ़ रही है तो सर चार्ज भी बढ़ेगा, और जब चार्ज बढ़ेगा तो जैसे मान लो इस पर प्लस है, इस पे माइनस है, अगर कैपेसिटेंस बढ़ रही है तो बच्चों Q is equal to C V, अगर कैपेसिटेंस बढ़ रही है तो चार्ज भी बढ़ेगा और ज्यादा चार्ज, और चार्ज बढ़ाने के लिए क्या होगा बेटा, चार्ज का फ्लो ऐसा चल रहा होगा, मतलब ऐसा चलेगा चार्ज का फ्लो, ताकि पॉजिटिव पे और ज्यादा पॉजिटिव चार्ज जाए। तो आप क्या बोल सकते हो बच्चों कि इनिशियली अगर हम देखें तो जब कैपेसिटर अंदर जा रहा होगा, कैपेसिटेंस बढ़ रही होगी, चार्ज बढ़ रहा होगा, तो चार्ज यहां से चल के यहां पर जाएगा। तो इनिशियली बच्चों अगर आप देखो तो करंट हमसे पूछा है कैसे फ्लो करेगी, तो बी से ए में फ्लो करेगी। इनिशियली बच्चों करंट बी से ए में फ्लो करेगी, तो ए से बी वाला तो गलत है, इनिशियली बी से ए में जाएगी। लेकिन जब उसके बाद बच्चों ये डाइलेक्ट्रिक बाहर निकलना होगा तो डाइलेक्ट्रिक के बाहर निकलने से कैपेसिटेंस डिक्रीज करेगी, और बच्चों अगर कैपेसिटेंस डिक्रीज कर रही है तो इसका मतलब चार्ज का अमाउंट डिक्रीज होगा। अब चार्ज का अमाउंट कैसे डिक्रीज होगा, जितना बेटा इस पर चार्ज था वो धीरे धीरे निकलना शुरू होगा और चार्ज का अमाउंट यहां पर डिक्रीज होगा। मतलब इस पहले प्लेट पे चार्ज बढ़ा, अब उसी प्लेट से चार्ज कम होगा, तो यहां से चार्ज निकल के उल्टा जाएगा, मतलब कि ए से बी में, है ना, बात समझ में आ गई। तो बेटा सेकंड ऑप्शन इसका सही होगा कि जब डाइलेक्ट्रिक अंदर जा रहा था कैपेसिटेंस बढ़ रही थी, चार्ज बढ़ रहा था, तो चार्ज ऐसे गया। फिर जब डाइलेक्ट्रिक बाहर निकल रहा है फिर से कैपेसिटेंस कम होने लगी, चार्ज डिक्रीज करना, उल्टा फ्लो होगा। तो इस तरीके से बच्चों यहां पर आप लोगे। क्या बात समझ में आ गई?
बच्चा कह रहा है सर बारह घंटे की डेली स्टडी का टारगेट हमने बनाया है। बहुत बढ़िया है बेटा, बहुत अच्छी बात है, है ना। यही एक महीना है बच्चों, आप समझो यही एक महीना है, लगभग एक महीने से भी कम समय है, यही बचा हुआ समय है, ठीक है। इसमें तुम खूब मेहनत कर लो, ये मत देखो कि आराम करना है, सोना है, ठीक है, खाना पीना भी खाना है, ये करना है, वो करना है, ये सारी चीजें थोड़ी देर के लिए दिमाग से निकाल दीजिए। नहीं, बात समझ में आ रही है? सारी चीजें दिमाग से निकाल दो, सिर्फ पढ़ना है, पढ़ना है, पढ़ना है, ठीक है। टाइम मिल रहा है, ठीक है, तो ये जो टाइम है बच्चों का ढंग से हमने यूज कर लिया ना, इस एक महीने में जितनी तुम मेहनत करोगे, जितना पेन लोगे, वो तुम्हें रिजल्ट में दिखाई देगा, वो रिजल्ट में तुम्हें रिफ्लेक्ट होगा। बात समझ में आ रही है? जब रिजल्ट बहुत अच्छा जाएगा ना तो तुम, तुम्हें फिर ये जो है ना एक महीने का संघर्ष है ना, तुम्हें ये अच्छा लगने लगेगा कि यार अच्छा हुआ उधर मेहनत कर ली थी, देखो उसका रिजल्ट यहां पर दिखाई दे रहा है, ठीक है ना बच्चों। बहुत बढ़िया बेटा, सही है। तो बच्चों ऐसे भी क्वेश्चंस आएंगे तो आपको यहां पर देखना होगा। एक क्वेश्चन बच्चों ये वाला देखो, ठीक है, बस दो क्वेश्चन और कराएंगे फिर उसके बाद सेशन कंप्लीट, ठीक है। केवल दो क्वेश्चन और बच्चों कराएंगे तो पूरी एनर्जी के साथ बिल्कुल लगे रहिए। देखो बच्चे खुद बता रहे हैं सर, कोई कह रहा है दस घंटे पढ़ रहे हैं, कोई कह रहा है पंद्रह घंटे पढ़ रहे हैं, कोई बीस घंटे। सही है ना बच्चों, पढ़ो खूब मन लगा के, क्योंकि इस एक महीने में जो तुम काम करोगे वही तुम्हारा रिजल्ट बन जाएगा। और मैं आपको बता रहा हूं बच्चों, ये चीज मैंने कई बार देखी है, कई बच्चे साल भर तो बहुत अच्छा पढ़ते हैं, लास्ट में गायब हो जाते हैं <coughs> और उनका रिजल्ट मैंने खराब होते हुए भी देखा है। और कई ऐसे बच्चे जो साल भर उतना एक्टिव नहीं रहे, लेकिन लास्ट के दो तीन महीने वो इतना ढंग से पढ़ाई कर लेते हैं कि बस जो पढ़ी गई चीजें थी उनको याद थी और वही सामने आ गए एग्जाम में। तो कई बार चीजें बहुत उलट जाती हैं। तो इस लास्ट की एक महीने की तैयारी बेटा बहुत मैटर करती है। इस समय जो एक्टिव हो गया ना, वो एकदम अलग खेल खेल जाएगा, ठीक है। चलो बच्चों यहां पर देखो, माना कि ये आसान नहीं है, आसान बिल्कुल नहीं है यार। लगातार छह से सात घंटे की थ्योरी की क्लास लेना, फिर तीन से चार घंटे का मतलब आप समझो ना प्रैक्टिस क्लास लेना, इतना आसान नहीं है। फिर उसके बाद तुम वापस से प्रैक्टिस करोगे, आसान नहीं है। आसान होता तो फिर हर कोई कर ले जाता ना, ठीक है। चलो भाई बच्चों यहां पर देखो, मैं एक चीज आपको बताता हूं, ध्यान से सुनिएगा। कभी भी आपको कोई भी मेटल बॉडी दी गई हो, जब तुम मेटल बॉडी को बच्चों चार्ज देते हो तो आपको पता है वो चार्ज कहां पर डिस्ट्रीब्यूट होता है सर, सरफेस पर डिस्ट्रीब्यूट होता है। अब ध्यान से सुनना बच्चों, मेटल बॉडी को जो हम चार्ज देते हैं वो उसकी सरफेस पर डिस्ट्रीब्यूट होता है। बिल्कुल सर, सरफेस पर डिस्ट्रीब्यूट होता है ना। तो मान लो बच्चों इस तरह की कोई सरफेस है, इसको हमने चार्ज दिया। अब चार्ज बच्चों पता है कैसे डिस्ट्रीब्यूट होता है, ध्यान से सुनना। अभी आपने पोटेंशियल का बेटा एक फॉर्मूला लिखा था, ठीक है, <coughs> वो था sigma into R divided by epsilon naught, लिखा था कि नहीं? हाँ सर। और आपको पता है कि मेटल के हर एक पॉइंट पर पोटेंशियल क्या होगा सर, सेम होगा। तो अगर मैं पोटेंशियल को हर पॉइंट पर सेम कर दूं, यानी सिग्मा इंटू आर भी हर एक पॉइंट पर सेम हो गया।
हर एक पॉइंट पर पोटेंशियल सेम है, इसका मतलब हर एक पॉइंट पर सिग्मा इंटू आर सेम है। यानी बेटा जो सिग्मा है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो गया आर के, यानी कि जहां पर रेडियस ऑफ कर्वेचर ज्यादा होगी वहां का सिग्मा कम होगा। अब एक चीज सुनना, एक सरफेस बच्चों मान लो ऐसे है, एक सरफेस ऐसे है, एक सरफेस ऐसे है, ठीक बच्चों जो सरफेस जितना ज्यादा कर्व्ड होती है उसको अगर कंप्लीट करके सर्कल बनाओगे तो छोटा सर्कल बनेगा, जो सरफेस फ्लैट होती है उससे बड़ा सर्कल बनेगा, जो सरफेस ज्यादा फ्लैट है उससे और बड़ा सर्कल बनेगा। तो जो सरफेस जितना ज्यादा कर्व होगी उसकी रेडियस उतनी कम होगी, मतलब इधर से इधर जाओगे तो रेडियस बढ़ेगी। जो सरफेस जितना ज्यादा फ्लैट होगी बच्चों उसकी रेडियस भी उतनी ज्यादा होगी। क्या ये बात समझ में आ रही है? बताइए भाई। बच्चों इधर से इधर जाओगे तो जितनी ज्यादा फ्लैटनेस होगी, सरफेस जितना ज्यादा फ्लैट होगी उसकी रेडियस बच्चों उतनी ज्यादा होगी, और जितनी ज्यादा रेडियस होगी सिग्मा उतना कम होगा। यानी कि रेडियस बढ़ाओगे तो सिग्मा कम होता चला जाएगा, यानी फ्लैट सरफेस पर सिग्मा कम होगा, कर्व्ड सरफेस पर सिग्मा ज्यादा होगा। तो बच्चों यहां पर अगर आप देखो तो चार्ज दोगे ना तो डेंसिटी यहां पर कम दिखाई देगी, फ्लैट सरफेस पर डेंसिटी कम होगी, जो ज्यादा कर्व्ड सरफेस है वहां डेंसिटी बच्चों बहुत ज्यादा होगी, बहुत ज्यादा। अब क्या तुम इसका आंसर नहीं दे सकते बच्चों? यहां पर देखो सरफेस कैसी है, सरफेस बच्चों ऐसी है, वन पर ऐसी है, थ्री पर ऐसी है, ठीक है, और टू पर देखो तो बच्चों ऐसी है। तो बताओ यहां पर रेडियस सबसे ज्यादा किसकी है, उससे कम किसकी है, उससे कम किसकी है? मैंने आपको क्या बताया, जो फ्लैट सरफेस होगा उस पे सिग्मा कम होगा, जो कर्व्ड सरफेस होगी उस पर सिग्मा ज्यादा होगा, जो जितनी ज्यादा पॉइंटेड सरफेस होगी उस पर सिग्मा उतना ज्यादा होगा। तो बच्चों ध्यान से देखो, तो जो सेकंड वाली सरफेस है वो सबसे ज्यादा कर्व्ड है, उसके बाद फर्स्ट वाली सरफेस जो उससे कम कर्व्ड है, और फिर थर्ड वाली तो बेटा सबसे ज्यादा फ्लैट है। तो आप क्या बोलोगे कि सर सबसे ज्यादा चार्ज डेंसिटी हमें मिलेगी टू पर, उससे कम चार्ज डेंसिटी मिलेगी वन पर, और सबसे कम चार्ज डेंसिटी मिलेगी थ्री पर। <coughs> ठीक है, तो बच्चों यहां पर आप क्या कहोगे, टू पे जो सिग्मा है वो सबसे ज्यादा है, फिर वन हो गया, फिर थ्री हो गया। यानी कि बच्चों यहां पर अगर आप देखो तो फोर्थ ऑप्शन बच्चों इसका सही होगा। एक सेकंड, एक सेकंड, हाँ ठीक है, ठीक है। तो बच्चों देखो टू पर क्या है, सबसे ज्यादा सिग्मा है, उससे कम वन पर है, और सबसे कम थ्री पर है, क्योंकि थ्री वाली सरफेस आप देख रहे हो कितनी ज्यादा फ्लैट है बच्चों, थ्री वाली कितनी ज्यादा फ्लैट है। क्यों? क्योंकि अगर आप रेडियस को कंपेयर करोगे तो बच्चों यहां पर अगर आप देखो टू की रेडियस सबसे कम है, फिर वन की रेडियस, फिर थ्री की रेडियस है, यानी कि टू का सिग्मा सबसे ज्यादा, फिर वन का, और फिर बच्चों यहां पर थ्री का। तो टू वन थ्री यानी कि फोर्थ ऑप्शन बच्चों यहां पर करेक्ट होगा। तो ये चीज आप ध्यान रखिएगा, <clears throat> इस पर अगर कोई क्वेश्चन आता है तो आपका गलत नहीं होना चाहिए।
ठीक है बच्चों, अब एक लास्ट क्वेश्चन और है आपके सामने, फटाफट इसको कर दो। बच्चों यहां पर हमसे बोला जा रहा है कि भाई इलेक्ट्रिक फील्ड बच्चों इस तरीके से दे रखी है, बच्चों इलेक्ट्रिक फील्ड हमें यहां पर दे रखी है, ठीक है। अब मैं चाहता हूं यार फटाफट आंसर आए सभी बच्चों के, है ना, पूरी एनर्जी से बच्चों इसका आंसर दो। तो बच्चों ए और बी दो पॉइंट है, अगर ए पर देखोगे तो लाइंस पास पास है, बी पर देखोगे तो लाइंस दूर दूर है। तो बेटा ए और बी ये दो पॉइंट्स आपको दे रखे हैं, आपको बच्चों ये बताना है कि कहां पर पोटेंशियल ज्यादा है कम है, कहां पर फील्ड ज्यादा है और कम है, ठीक है। तो इनमें से बताना बेटा कौन सा आंसर सही होगा, ठीक है, बताओ भाई, फटाफट बताओ बच्चों, फटाफट बताओ भाई, ठीक है बच्चों। यार देखो एक बात समझो, हम लोग जानते हैं कि जहां पर लाइंस पास पास होती हैं, याद करो बच्चों, जहां पर लाइंस पास पास होती हैं वहां पर फील्ड का मैग्नीट्यूड ज्यादा होता है, बताओ होता है कि नहीं? जहां पर लाइंस पास पास होती है वहां पर फील्ड का मैग्नीट्यूड ज्यादा होता है। तो बच्चों मुझे एक बात बताओ, ए पर लाइंस पास पास हैं यानी कि ए पर फील्ड का मैग्नीट्यूड बी के फील्ड से ज्यादा है, सही है, एक तो ये बात हो गई। दूसरा बच्चों याद करो, मैंने आपको बताया था जब तुम फील्ड की डायरेक्शन में जाओगे तो पोटेंशियल डिक्रीज करेगा, जब तुम फील्ड की डायरेक्शन में जाओगे तो पोटेंशियल डिक्रीज करेगा, ठीक है। तो बच्चों यार एक बात बताओ, अगर मैं फील्ड की डायरेक्शन में जा रहा हूं, सोचो जब मैं ए से बी पर जाऊंगा तो मुझे फील्ड की डायरेक्शन में चलना पड़ेगा, जब मैं ए से बी जाऊंगा तो मुझे फील्ड की डायरेक्शन में चलना पड़ेगा। तो फील्ड की डायरेक्शन में चलने पर बच्चों पोटेंशियल डिक्रीज होता है, तो बी का पोटेंशियल जो होगा वो ए के पोटेंशियल से कम होगा, ठीक है बच्चों, ए के पोटेंशियल से कम होगा। तो यार एक बात बताओ कौन सा आंसर सही है? बी पर फील्ड भी कम है और बी पर पोटेंशियल भी कम है। तो बच्चों यहां पर बताओ आंसर कौन सा सही होगा? बी पर फील्ड भी कम है, बी पर पोटेंशियल भी कम है, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन बच्चों इसका सही होगा। देखो बी पर फील्ड भी कम है और बी पर पोटेंशियल भी कम है, तो बच्चों इसका फर्स्ट ऑप्शन यहां पर सही होगा। क्या सभी को क्लियर हो गया बच्चों बताओ, क्या सभी को क्लियर है बच्चों? एक लास्ट क्वेश्चन, ठीक है, एक लास्ट क्वेश्चन और, है ना, बच्चे कहेंगे सर लास्ट कर करके कितने करा दिए हैं, एक लास्ट क्वेश्चन और देख लो बस। बच्चों यहां पर आपको, वैसे तो मैंने कल कराया था इस तरह का क्वेश्चन, बट फिर भी आप देख लो बच्चों, पोटेंशियल आपको यहां पर दे रखा है थ्री एक्स स्क्वायर और आपसे पूछा गया है इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू टू कॉमा जीरो कॉमा वन पर क्या होगी। मैं चाहता हूं इसका आंसर आपसे एक बार आ जाए, आप लोग बच्चों फटाफट सॉल्व करके इसका आंसर बता दो मुझे, ठीक है। अब ये मैं सॉल्व ना करूं, आपका आंसर आना चाहिए इस पर, आपका आंसर आना चाहिए। फटाफट बताओ बच्चों, <clears throat> फटाफट बताओ बच्चों, पोटेंशियल की वैल्यू पूछी गई है, पोटेंशियल की वैल्यू पूछी गई है, सर पोटेंशियल पूछा, पोटेंशियल दे रखा है, फील्ड पूछिए। यार मुझे एक बात बताओ बच्चों, फील्ड क्या होती है? Minus dv by dx. अगर तुम्हें एक्स डायरेक्शन में फील्ड चाहिए तो minus dv by dx कर दो, एक्स डायरेक्शन में फील्ड आ जाएगी। करो बच्चों फटाफट आंसर बताओ इसका क्या आ रहा है, फटाफट आंसर बताइए क्या आ रहा है। कुछ का वन आ रहा है, कुछ का टू आ रहा है, <coughs> कुछ का फोर, अच्छा फोर आ रहा है, ठीक है। बच्चों एक बात बताओ यार, अगर मैं पोटेंशियल का ये रख दूं यहां पर तो minus d by d x, और बच्चों पोटेंशियल कितना है, थ्री एक्स स्क्वायर है। जरा इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं तो बच्चों थ्री और एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा टू एक्स, यानी कि ये हो गया बेटा माइनस सिक्स एक्स। क्या आ गया, माइनस सिक्स एक्स। अब बच्चों बताओ यहां पर x की वैल्यू कितनी है, x की वैल्यू है बच्चों टू, तो x की जगह जब तुम टू रखोगे तो ये माइनस सिक्स इंटू टू यानी कि माइनस ट्वेल्व वोल्ट पर मीटर आ जाएगा। तो बेटा माइनस ट्वेल्व तो यहां पर फोर्थ ऑप्शन में दिखाई दे रहा है। बताओ बच्चों है या नहीं ऐसा, है ना? फोर्थ ऑप्शन में बच्चों ये चीज दिखाई दे रही है। अरे बोलो भैया। अब बच्चों एक लास्ट क्वेश्चन, <laughs> ठीक है, एक लास्ट क्वेश्चन, बिल्कुल लास्ट है, है ना, पक्का, ठीक। बच्चे कह रहे हैं सर चीटिंग है ये, बार बार लास्ट लास्ट कह के बस जोश दिला देते हो, है ना। बच्चों इंपॉर्टेंट है इसलिए कह रहे हैं, देख लो बच्चों यहां पर कह रहे हैं कि अगर गॉस लॉ हम मैग्नेटिज्म में लगाएंगे तो इसकी वैल्यू क्या आएगी। गॉस लॉ अगर मैग्नेटिज्म में लगाएंगे तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, ध्यान से सुनना मेरी बात। जैसे मान लो बच्चों हमने कोई भी एक क्लोज्ड सरफेस ले ली, क्या हमने ले लिया सर, क्लोज्ड सरफेस हमने ले ली। अब बच्चों तुम्हें पता है कि मैग्नेटिक फील्ड लाइन एक क्लोज्ड लूप फॉर्म करती है, मैग्नेटिक फील्ड लाइन हमेशा क्लोज लूप फॉर्म करती है। बस यही चीज बेटा यहां पर काम आएगी। जैसे मान लो तुमने कोई भी एक मैग्नेटिक फील्ड लाइन ऐसे ड्रॉ कर दी, ये बच्चों क्या है, एक मैग्नेटिक फील्ड लाइन है, सही है। अब बच्चों एक बात बताओ, यहां से जरा ध्यान से देखना बेटा, इस पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड क्या कर रही है, एंटर कर रही है, मतलब यहां पर मैग्नेटिक फील्ड बेटा एंटर कर रही है, क्योंकि उसे क्लोज्ड लूप बनाना है तो जो मैग्नेटिक फील्ड बेटा एंटर करेगी, क्या वो मैग्नेटिक फील्ड यहां से एग्जिट नहीं करेगी? बताओ, जो मैग्नेटिक फील्ड बेटा यहां से एंटर करेगी वही मैग्नेटिक फील्ड तो यहां से एग्जिट करेगी। तो अगर तुमसे यह पूछा जाए कि फ्लक्स कितना होगा तो वो जीरो आएगा, क्योंकि जितनी फील्ड बेटा एंटर करेगी उतनी ही फील्ड यहां से एग्जिट भी तो करेगी। बताओ भाई, क्या ये बात समझ में आ रही है? कोई भी फील्ड लाइन बच्चों अगर एंटर कर रही है तो वो फील्ड लाइन एग्जिट भी तो कर रही है, यानी कि अगर उसने एंटर किया है तो एग्जिट भी कर रही है। तो मान लो पांच लाइन एंटर की तो पांच एग्जिट कर गई, नेट फ्लक्स कितना हो गया, जीरो। यानी कि बेटा हमेशा इसकी वैल्यू क्या आएगी, जीरो। अगर ये क्वेश्चन पूछा जाए गलत मत करना, बात समझ में आ गई। तो इंटीग्रल बी डॉट डीएस, अगर तुमसे बच्चों पूछा जाए कि फ्लक्स कितना होगा, फ्लक्स कितना होगा, सही है, बच्चे कहना सर हमारा पागल बना दिया गया, बताओ एक एक question last question last question करके कराते चले जा रहे हैं। नहीं बेटा ये सच में लास्ट है, परेशान ना हो, सही है। कुछ को बड़ी हंसी आ रही है, मजा आ रहा है, कहना सर सही है, ऐसे ही होना चाहिए। तो बच्चों मुझे एक बात बताओ, <clears throat> है ना, कहना सर ऐसे जब हम छोटे थे तो हमारी मम्मी ऐसे खाना खिला देती थी हमें, है ना, ऐसे जब छोटे थे तो पागल बना दिया जाता था कि लो बेटा इतना और खा लो फिर तुम्हें खेलने भेज देंगे, है ना। तो एक एक करके एक एक करके ऐसे ही खिला खिला के अपना पूरा काम निकलवा लेते थे वो लोग, है ना। तो वही काम आप कर रहे हो। तो बच्चों बात समझ में आ गई कि कोई भी मैग्नेटिक फील्ड लाइन है क्लोज लूप फॉर्म करती है, तो अगर वो एंटर कर रही है तो बेटा एग्जिट भी होगी, एंटर कर रही तो एग्जिट भी होगी, तो नेट फ्लक्स आपको यहां पर क्या मिलेगा, जीरो। ठीक है बच्चों, तो सेशन यहीं तक रखते हैं। ठीक है, तो बच्चों काफी क्वेश्चंस की आपने प्रैक्टिस की है, ये क्वेश्चंस की पीडीएफ आपको मिल जाएगी और बच्चों आप इनको अच्छी तरीके से सॉल्व कर लीजिएगा वापस से। इस सेशन के दौरान कई ऐसे क्वेश्चंस बच्चों रहे होंगे जो आपसे हो सकता है पहली बार में उतना जल्दी आंसर ना आया हो, ठीक है, तो वो क्वेश्चन स्पेशली आप वापस से जरूर देखिएगा। जिन क्वेश्चंस का आंसर एक बार में आपसे नहीं आया या गलत हो गए, उन क्वेश्चंस को बच्चों अच्छे से देख लीजिएगा। ठीक है, बात समझ में आ गई। और आपको ये सेशन मतलब कैसा लगा, है ना, तो ये सब चीजें आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। ठीक है, आपको कुछ और लगता है कि सर इस तरह की चीज आ जाए तो वो भी आप बता सकते हैं। बाकी आपको पता है ना बच्चों, संडे को टेस्ट होने वाला है, ठीक है, तो टेस्ट की तैयारी भी, मतलब जो जो चैप्टर्स आपको करवाए जा रहे हैं, ठीक है, संडे संडे आपका टेस्ट भी रहेगा। तो आपको देखो थ्योरी सेशन जो कल अपना हुआ था, थ्योरी प्लस क्वेश्चन, वो पूरा करना है। आज क्वेश्चन प्रैक्टिस केवल डेडिकेटेड सेशन इसी के लिए था, क्वेश्चन प्रैक्टिस। तो ये दोनों सेशन मिला के अगर बच्चों अच्छे से पढ़ लोगे तो मेरे हिसाब से इस समय के लिए इससे अच्छा और कुछ नहीं हो सकता। आप ढंग से बस इसको एक बार रिवाइज कर लीजिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट क्लास में। और इसके बाद आपको पता है आज फिर से पांच बजे से क्लास होगी, है ना, डेली अलग-अलग सब्जेक्ट की क्लासेस होंगी, उनका स्केड्यूल आपको मिल रहा है, तो आप पूरा बच्चों मेहनत से पूरा सीरियसली सारी चीजों को कवर करिए, ठीक है। थैंक यू सो मच, ध्यान रखिए अपना, ओके बाय बाय।